मैं जब से शरण तेरे आया मेरे राब सूरज की गर्मी से जलते हुए तन को मिल जाए तरुबर की छाया मिल जाए तन को ये प्रार्थ ना दिल की बेकार नहीं होगी ये प्रार्थ ना दिल की बेकार नहीं होगी पूरा है भरोसा मेरी हार नहीं होगी पूरा है भरोसा मेरी हार नहीं होगी शिव बाबा जब तु मेरी साथ है शिव बाबा सर पे तेरा हाथ है शिव बाबा जब तु मेरी साथ है शिव बाबा सर पे तेरा हाथ है शिव बाबा जब तु मेरी बाबा जब तु मेरी है विश्वास मेरे मन का तेरे साथ करंग लाया विश्वास मेरे मन का तेरे साथ करंग लाया भक्तों का रक्षक बन भगवान खुद आया इचत जमाने में शर्मसार नहीं होगी पूरा है भरोसा मेरी हार नहीं होगी शिव बाबा जब तु मेरे साथ है शिव बाबा सर पे तेरा हाथ है शिव बाबा जब तु मेरे साथ है शिव बाबा सर पे तेरा हाथ है शिव बाबा जब तु मेरे साथ है शिव बाबा जब तु मेरे साथ है शिव बाबा जब तु मेरे साथ है मैं हार जाओ ये कभी हो नहीं सकता मैं हार जाओ ये कभी हो नहीं सकता बेटा अगर दुख में पिता सो नहीं सकता बेटे की हार तुम्हें स्वीकार नहीं होगी पूरा है भरोसा मेरी हार नहीं होगी शिव बाबा जब तु मेरे साथ है शिव बाबा सर पे तेरा हाथ है शिव बाबा जब तु मेरे साथ है शिव बाबा सर पे तेरा हाथ है शिव बाबा जब तुम हो कौन कहां से आये अपने आप को जानो राज योग के द्वारा अपना पर्मपिता पहचानो किसी राज पथ पर चल कर कूँ पालो अपना पसरा अपना दून लगे आप तुन हो आत्मा तन से प्यारे पर्मात्मा को प्यारे दिप्यकुणों को धारण करके योगी बनो दुलारे जोती बिंदु ही तोड़ेगा ये माया मोह का खेरा होगा दूर अन्तर मन में जोती जगालों होगा दूर अन्तरा आतू ये आप ओम शांती ओम शांती जो शावति बाबा तुमारे शेक्षाए सदा है संग हमारे बाबा तुमारे शेक्षाए सदा है संग हमारे चलते रहेंगे जीवन भर तेरी श्रीमत के सहारे बाबा तुमारे शेक्षाए सदा है संग हमारे, बाबा तुमारे शेक्षाएं, सदा है संग हमारे ना दुख देना, ना दुख लेना, तुने हमें सिखाया है शुब चिन तक बन रहना सबका, तुने पाठ पढ़ाया है अपकारी पर कर उपकार, यही है शबगताई तुम्हारे अपकारी पर कर उपकार, यही है शबगताई तुम्हारे बाबा तुमारे शेक्षाएं, सदा है संग हमारे बाबा तुमारे शेक्षाएं, सदा है संग हमारे निंदक को भी स्नेह देना कहती तेरी वानी है कांटों को जो भूल बनाए तेरी वो दिद कहानी है तू रचता है उन गुणों का जो सबसे है न्यारे तू रचता है इन गुणों का जो सबसे है न्यारे बाबा तुमारे शेक्षाएं, सदा है संग हमारे बाबा तुमारे शेक्षाएं, सदा है संग हमारे सब के गुणों को तुमें उठाना गिरते हुए को गले लगाना सब को ग्यान की राह दिखाना गिरते हुए को गले लगाना सब को ग्यान की राह दिखाना बज़ते रहेंगे इन कानों में तेरे ग्यान नगारे बज़ते रहेंगे इन कानों में तेरे ग्यान नगारे बाबा तुमारे शेक्षा हैं सदा है संग हमारे बाबा तुमारी शेख्षाय सदा है संग हमारे चलते रहेंगे जीवन भर तेरी श्रीमत के सहारे चलते रहेंगे जीवन भर तेरी श्रीमत के सहारे बाबा तुमारे शेक्षाए सदा है संग हमारे बाबा अर्षा भॉक्षा यदै प्रिशी बाबा विंभी अर्फा भी बाबा ला जात Aum Shanti Aum Shanti Aum Shanti Ajpere Baba हमें घर ले जाने की तैयारी करा रहे है बब ने समझाया है इस सारी बढ़ाई का सारी है अब वापिस घर जाना है सतो प्रधान होकर जाना है क्योंकि आत्मा सतो प्रधान आई थी अब सतो प्रधान होकर जाना है तो उसके लिए अभ्यास चाहिए अशरीरी पन का और उस अभ्यास के लिए बार बार एकांत में जाने की जरूरत है क्योंकि वाणी से परे की अवस्था को प्राप्त करना है जहां आवाजों के बिना वला पर्मानंद है उस अवस्था को प्राप्त करके सतो प्रधान बनके घर जाने के लिए आज बाबा ने एकांत की शिक्षा दिये क्योंकि बाबा ने कहा मैं तो पुनर जनम में आता नहीं हो इसलिए एवर प्योर रहता हूं पर तुम बच्चे पुनर जनम में आते रहते हो तो आतमा तम प्रधान हो जाती है इसलिए फिर सतो प्रधान के लिए बाबा जैसा अशरीरी बनने का अभ्यास हमको जरूर करना उसके लिए बाबा ने फिर एक सावधाने दी कि बच्चे बाबा से प्रतिग्या करते रहते हैं बहुत बार की हुई प्रतिग्या भूल जाते हैं आज बावने का याद रखो, जो प्रतिग्या करते भूलो मत, अब भूल बनो, अब भूलें और करना बंद करो, उफान तो बताएंगे, इतना महारथी बनेंगे, महारथीयों को बावा केते माया भी महारथी के रूप से ही आकर मिलेगी, फिर भी बावा ने बहुत अच्छी युक्ति बता दी, तुफान आएंगे, करम इंद्रियों से नहीं करना, तो आते आते चले जाएंगे, क्योंकि इंद्रियों से हुआ तो संस्कार बन जाएगा, डिलीट करने में बहुत जोर लगेगा, इसलिए तुफानों से घबराना नहीं है, इंद्रियों से ना करने का ध्यान देना, फिर आज बावा ने यात किया, लीवर घड़ी, सिलेंडर घड़ी, उसका आर्थ भी समझाया, कि ये क्या होती है, क्योंकि उस टाइम, घड़ी इंवेंट हुए अभी थोड़े ही समय हुआ था, सिलेंडर घड़ी पहले इंवेंट हुई थी, शायद 1700 के आसपस, जो सिलेंडर घड़ी थी, वो एक सिलेंडर से चलती थी, सिलेंडर घूमता था और सोयां घूमाता था, और वो सिलेंडर बीच बीच में मैल फंसने के कारण अटकता था, तो कभी टाइम आगे, कभी पीछे हो जाता था, फिर लीवर घड़ी इंवेंट हुई, उसमें एक लिवर लगता था और वो टक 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 सो यह को ठीक एकूरेट गुमाता था तो बाबा ने का ये ड्रामा लीवर घड़ी की तरह से चलता है और बच्चों को भी पूरुशार्त लीवर घड़ी की बुद्धी से करना है एक्यूरेट और बाबा को जब भी देखो तीन स्वरू भी कठे देखो एक में तीन इचर देखो तो बाप सत्गुरू भी दिखता रहे बाप देखो तो टीचर सत्गुरू भी फील होता रहे तेरे बाबा के ऐसे अनमोल महवा के हम सुनते हैं 23 एपरल के आज बाबा बूले मीठे बच्चे बाप जो शिक्षाएं देते हैं उन्हें अमल में लाओ उम्हें प्रतिग्या कर अपने वच्चन से फेरना नहीं है आज्या का उलंगन करना नहीं है इसलिए प्रतिग्या जो की हुई हो अब तक बाबस से रिवाइज कर लें और चेक कर लें कितना निभाया है और दड़ता धारन कर लें मीठे बच्चे बाप जो शिक्षाएं देते हैं उन्हें अमल में लाओ तुम्हें प्रतिग्या कर अपने वच्चन से फेरना नहीं है आज्या का उलंगन नहीं करना है प्रश्न तुम्हारी पढ़ाई का सार क्या है तुम्हें कौन सा अभ्यास अवश्य करना दो प्रश्न एक में पढ़ाई का सार पढ़ाई का सार पान प्रस्थ में जाना ये है पढ़ाई का सार तुम्हारी पढ़ाई है वान प्रस्थ में जाने की इस पढ़ाई का सार है वानी से परे जाना बाप ही सबको ले जाते हैं तुम बच्चों को धर जाने के पहले क्या करना हर जाने से पहले जैसे आये थे वैसा बनना है सतो प्रधान बनना है इसके लिए अब दूसरे प्रश्न का उत्तर कौन सा अभ्यास करना है अभी पहले सुना इसके लिए एक कांत में जाकर देही अभी माने रहने का अभ्यास करो आज शरीरी बनने का अभ्यास ही आत्मा को सतो प्रधान बनाएगा खुद्धी में अंडरलाइन कर लें आज की दिन चर्या में एड कर लें कि कौन कौन सा टाइम मैंने अपने को एक कांत देना है इसमें सिरफ मैं अपने साथ अशरीरी अकेली आत्मा अपने शुद्ध स्वरूप को निहारती रहूं अपने दिन चर्या का टाइम अभी मन बुद्धी की टीवर घड़ी में सेट कर लें अपने को आत्मा समझ बाबा को याद करने से क्या फाइदा होगा तुम तमो प्रधान से सतो प्रधान बन जाएंगे और फिर ऐसे विश्व के मालिक बन जाएंगे कल्प कल्प तुम ऐसे ही तमो प्रधान से सतो प्रधान बनते हो इसी विदी से आत्मा समझ बाब को याद करने की विदी से हर कल्प तुम पावन बने हो फिर 84 जनमों में तमों प्रधान बनते हो फिर बाप शिक्षा देते जब तमों प्रधान बन गए अपने को आत्मा समझ बाप को याद करो भगती मारग में भी तुम याद करते थे पर अन्तु क्या फरक था याद अब भी करते है याद भगती में भी करते थे तब तुम मोटी बुद्धी से याद करते थे उस समय मोटी बुद्धी का ग्यान था अभी महीन बुद्धी का ग्यान है आत्मा आत्मा की बात गीता में भी पड़ते थे पर आत्मा समझना नहीं आया था प्रेक्टिकल में बाप को याद करना है ये हैं महीन बुद्धी ये भी समझाना है आत्मा भी स्टार मिसल बाप भी स्टार मिसल सिर्फ अंतर क्या है? सिर्फ वे पुनर जनम नहीं लेते हैं तुम लेते हो इसलिए तुमको तमो प्रधान बनना पड़ता है ये भी हिदी का विधान है ड्रामा की नूंद है कि पुनर जनम भी लेना पड़े आत्मा को तमो प्रधान भी बनना पड़े ड्रामा की नूंद है फिर उसके आगे भी है सतो प्रधान बनने के लिए मेनत करनी पड़े यह भी ड्रामा में नोंद है माया बीच में आएगी इसलिए मेनत शबद बूला माया घड़ी घड़ी क्या करेगी घड़ी घड़ी भुला देती है अब अब क्या करना हमें माया का रोल भी पता चल गया, अपना रोल भी पता चल गया, मेनत से अब क्या करना है, अब भूल बनना है, भूल नहीं करनी है, आया सामने खड़ी है, बार-बार भूलाएगी पर मेनत क्या करनी है, भूल नहीं करनी है, अब भूल बनना है, अगर भूलें करते रहेंगे, तो तुम और भी तमो प्रधान बन जाएंग डारेक्शन मिलता है बाबा का डारेक्शन है अपने को आत्मा समझ बाब को याद करो तो सतो प्रधान के लिए क्या होगा बैटरी चार्ज होगे आत्मा बैटरी है बैटरी को चार्ज करो तो तुम सतो प्रधान विश्व के मालिक बन जाएंगे तीचर तो सबको पढ़ाते स्टूडेंट नमबर वार पास होते हैं पढ़ाते एक जैसा हैं पास नमबर वार होते हैं नंबर वार फिर कमाई करते हैं, तुम भी नंबर वार पास होते हो, और क्या नंबर वार मिलता है फिर? मर्तबा, पर्द भी नंबर वार मिलता है, अब उसमें भी केटेगरी यह पोजीशन मिलेगी, जैसी पढ़ाई, वैसी, कहां विश्व केव मालिक, और कहां प्रजा, दास, दासियां, तो यह अपनी केटेगरी सेलेक्ट करके बुद्धी की अंगली रख दो, मैं किस केटेगरी की आत्मा हूँ, जी राजा हूँ, उससे नीचे का सोचना ही नहीं है, जो स्टूडेंट अच्छे सपूत, आग्याकारी, वफादार, फर्मान बर्दार होते हैं, अच्छे सपूत, आग्याकारी, वफादार, फर्मान बर्दार होंगे, वो जरूर टीचर की मत पर चलेंगे, टाइटल दे लो अपने को सारे जितना रेजिस्टर अच्छा होगा उतनी माक्स जस्ती मिलेगी इसलिए बाप भी बच्चों को बार बार समझाते हैं अटेंशन क्या मिल रहा होगा बार बार क्या समझाते हैं बच्चे क्या ना करो अटेंशन मिल रहा है क्या ना करो गफलत ना करो कोस्ट पोन्मेंट लापर वाई अलबे लापन कर लेंगे हो जाएगा यह गफलत यह बहुत तो कर लिया है बहुतों से तो हम अच्छे है थोड़ा बहुत कुछ है कर लेंगे बाबा के थे नहीं ये गफलत नहीं करो ऐसे मत समझो कल्प पहले भी फेल हुए थे ये थाउट नहीं करना कभी बहुतों को दिल में आता होगा कि हम सर्विस नहीं करते हैं तो जरूर फेलोंगे पाप तो सावधानी देते रहते हैं तुम सत्युगी सतो प्रधान से कल युगी तमो प्रधान बने हो फिर वर्ल्ड की हिस्ट्री जगरफी रिपीट होगी सत्युगी सतो प्रधान रिपीट होगा सतो प्रधान बनने के लिए बाप बहुत सहज रास्ता बताते हैं सहज रास्ता है मुझे याद करो तो क्या हो जाए समो प्रधान हो गए सतो प्रधान का सहज रास्ता मुझे याद करो तो जो विकर्म हुए है मैल चड़ी है वो भस्म हो जाए तो विकर्म विनाशोंगे, तुम चड़ते चड़ते सतो प्रदान बन जाएंगे, चड़ेंगे धीरे धीरे, अटाक नहीं चड़ सकते, चड़ेंगे धीरे धीरे इसलिए भूलो मत अटेंशन लगातार का रखना, परंतु आगया फिर, परंतु आबा केते भूलो मत परंतु माया भुला देती है, ना फर्मान बरदार बना देती है, पाप जो डारेक्शन देते हैं, उमानते हैं, प्रतिग्या करते हैं, फिर, फिर काना माया भुला देती है, बाबा ने डारेक्शन दिया, बच्चों ने हांजी बोला, प्रामिस किया, फिर सबको अनुब हुए, प्रतिग्या की, फिर उस पर चलते नहीं, चलने टाइम, वो यादे हैं, सुमृतियां डाइल्यूट होने लगती हैं, और प्रायर्टिज आने लगती हैं, बावा ने एक अव्यक्त मुर्ली में का था, बच्चे जब भी प्रतिग्या करो ना, प्रतिग्या के साथ एक शबद एड़ करो, वो एड़ करेंगे तो प्रतिग्या निभेगी, याद है किसी को अव्यक्त मुर्ली का मावाक्या, प्रतिग्या के साथ याद करो परिक्षा, कि जैसे ही आप प्रतिग्या करेंगे, उस पर चैलेंज आएगा, उसके अगेंस्ट आपोजीशन फोर्स आएगा, समस्य आएगी, मुसीबत आएगी, साथ में ही सोच लो प्रतिज्या के, कि जब परिक्षा आएगी, तब कैसे अटल रहेंगे, और जो प्रतिज्या करो, उसको लिख के सामने लगाओ, बार बार रिवा करो, योंकि भगवान के आगे किया गया वचन जूठा न पड़े, निभा सके, बाप जो डारेक्षन देते हैं, वे मानते हैं, प्रतिज्या करते हैं, फिर उस पर चलते नहीं हैं, तो बाप कहेंगे, आग्या का उलंगन कर अपने वचन से फिरने वाले हैं, बाप से प्रत तिज्ञा कर फिर अमल किया जाता है बेहद का बाप जैसी शिक्षाएं देते हैं ऐसी शिक्षाएं और कोई देंगे नहीं चेंज भी ज़रूर होना है चित्र कितना अच्छा है इतने अच्छे अच्छे चित्र बने होना जरूर है ब्रह्मा वंशी फिर विश्नो वंशी बनेंगे हमारे विश्नो वंश के चित्र है ये है नई ईश्वरिय भाशा इनको भी समझना पड़ता है ये रूहानी नौलेज कोई देते नहीं हैं दुनिया में, कोई संस्था निकलिये, जिनों ने रुहानी संस्था नाम रखा है, परन्तु रुहानी संस्था तुम्हारे बिगर कोई होना सके, इमिटेशन बहुत हो जाती है ये है नई बात रुहानी ग्यान है रुहानियत की नई बात है बाकी सब जगे जिस्मानी बात है तुम बिलकुल थोड़े हो और कोई ये बाते समझ न सके सारा ज्ञाड अब खड़ा है क्या मिसिंग है तिष्टी रुपी ज्ञाड सारा खड़ा है मिसिंग क्या है बाकी थूर नहीं है देवत्व नहीं है देवताई घराने का कहीं नाम बचा नहीं है कहीं गुण लक्षन बचे नहीं है बाकी थूर नहीं है फिर नेक्स्ट स्टेप क्या होगा थूर खड़ा हो जाता है बाकि टाल टालियां रहेंगी नहीं प्रिष्टी का और विस्तार इतने धरम जाती भाषाएं पापुलेशन तो सब मर्ज हो के थूर देवताई घराना इमर्ज हो जाएगा बाकि टाल टालियां नहीं रहेंगे सब खतम हो जाएंगे तो बेहद का बाप ही बेहद की समझानी देते है अब सारी दुनिया पर रावन राचे है यह लंका है वे लंका तो समुद्र के पार है तो एक छोटा आइलेंड है लंका पर पूरी स्रिष्टी भी आइलेंड है उसके भी तीन तरफ पानी है पूरे गलोब में भी तीन ऐसा पानी है अब सारी दुनिया पर रावन राजे है यह लंका है वे लंका तो समुद्र के पार है बेहद की दुनिया भी समुद्र पर है पानी ज़्यादा है तीने सा सुकी जमीने की सा चारों तरफ पानी है बेहद की बाते हैं बाप बेहद की बाते समझते हैं एक ही बाप समझाने वाला है कि पढ़ाई है जब नौकरी मिले पढ़ाई की रिजल्ट निकले तब तक मनुश्या करते हैं जो पढ़ने वाले होते हैं, जब तक रिजल्ट आए, जॉब लगे, कोई केरियर बने पढ़ते रहते हैं, उसमें ही बुद्धी चलती है, तो स्टूडेंट का काम है, हम सारे स्टूडेंट हैं, हमारा काम है, पढ़ाई में अटेंशन देना, सारे अटेंटिव हो के सुन रह अपने आसपस वालों को देख लिए, उठते, बैठते, चलते, फिरते, याद करना, ये है हमारी पढ़ाई का रियल अटेंशन, स्टूडेंट की बुद्धी में ये पढ़ाई रहती है, इम्तिहान के दिनों में बहुत मेनत करते हैं, कहां ना पास ना हो जाएं, खास सवेरे पगीचे में जाकर पढ़ते हैं, क्योंकि धर के शोर के वाइब्रेशन्स गंदे होते हैं, बापने समझाया है, आज मूल अभ्यास बाबा समझा रहे हैं, ते ही अभी मानी होने का अभ्यास डालो, फिर भूलेंगे नहीं, अभ्यास एक बार पक्का हो गया, तो जितना हम सोल कॉइंशस होते हैं, ना तो शिक्षाएं रिटेन होती हैं, रिवाइज होती हैं, धारन हो जाती हैं, सोल कॉइंशस मिस हुआ तो शिक्षाएं बुद्धी से मिस होने लगती हैं, फिर दैहिक बाते बुद्धी पर हावी होने लगती हैं, तो बापने समझाया है, देही अभी माने होने का अभ्यास डालो, फिर भूलेंगे नई, एकांत के स्थान तो बहुत हैं, शुरू शुरू में, ख्लास पूरा कर, तुम सब पहाडों पर चले जाते थे, पहाडी पर जाके एकांत एकांत बैठके अभ्यास करते थे, अब दिन प्रति दिन नौलेज डीप होती जाती है, स्टूडेंट को एम अब्जेक्ट याद रहता है, एक है स्टूडेंट का काम पढ़ाई पर अटेंशन देना, दूसरा एम अब्जेक्ट बुद्धी से पिसरे नहीं, ये है पान प्रस्थ अवस्था में जाने की पढ़ाई, पानी से परे चले जाना, सिवाए एक के और कोई ये पढ़ा न सके, सादू संतादी सब भगती सिखलाते हैं, पानी से परे जाने का रास्ता एक बाप ही बतलाते हैं, एक बाप ही सब को वापिस ले जाते हैं, दिखलाते भी वही हैं, और ले जाते भी वही हैं, अब तुम्हारी है बेहद की वान प्रस्थ अवस्था हद की वान प्रस्थ होता बुड़े हो गए शरीर से सब कारोबारे पर भूल जाओ वानी से परे जाओ तुम्हारी है बेहद की वान प्रस्थ अवस्था जिसको कोई भी नहीं जानते बाप केते बच्चे तुम सब वान प्रस्थियो सारी दुनिया की वान प्रस्थ अवस्था है सारी दुनिया की वान प्रस्थ अवस्था मतलब जाने का टाइम आया हुआ है कोई पढ़े वना पढ़े वापिस सब को जाना जो भी आत्माएं मूल वतन में जाएंगी जाने के बाद क्या होगा समझो कोई पढ़ाई पढ़के गए कामन होके गए कोई वैसे ही गए ज्यान समझाई नहीं गए तो सारे उपर जाके क्या होगा बाब अलग लगत रहें के ग्रुप गई है, बाबा केते बहां जाके भी अपने अपने सेक्शन में चले जाएंगे, जो जिसकी समृतियों और जैसी स्थितियों में था, जिसको फॉलो करने वाला था उस आत्मा के पीछे पीछे जाएंगे, आत्माओं का जाड भी वंडर्फुल बना हुआ है, वहां भी सेक्शन है, ये सारा ड्रामा का चक्र बिलकुल एक्यूरेट है, जर्रा भी फरक नहीं पड़ सकता, इसलिए इसकी गलतियां कभी नहीं निकालने हैं, एक्यूरेट है, लीवर और सेलेंडर घड़ी होती है ना, लीवर घड़ी बिलकुल एक्यूरेट रहती है, इसमें भी किन का बुधधी योग लीवर रहता है, बुधी का योग एक्यूरेट रहता है, राइट अंडरस्टेंडिंग से, जैसा बावा ने समझाया, वैसा समझ लेते हैं, वैसा अभ्यास करते हैं, वैसा वेवार करते या वो है लीवर बुद्धी किन का फिर सिलेंडर रहता है कोई का बिलकुल लगता ही नहीं है घड़ी जैसे की चलती नहीं है सिलेंडर घड़ी नाम सिलेंडर से पड़ा उसमें सिलेंडर होता था तुमको बिलकुल लीवर घड़ी बनना तो राजाई में जाएंगे एक्यूरेट बाबा जैसा समझाता है वैसा समझना मानना, अभ्यास करना, पालन करना लीवर घड़ी बनना तो राजाई में जाएंगे सिलेंडर सिलेंडर घड़ी बनेंगे तो राजा में चले जाएंगे पुरुशार्थ लीवर बनने का करना है राजाई पद पाने वालों के लिए ही कहा जाता है राजाई वालों के लिए ही कहा है कि ये ज्यान फोटो में कोई कोई में भी कोई तो राजपद पाने वाले हैं उनको accurate समझाता है बाकी percentage वही फिर वीजे माला में पिरोई जाते accurate समझने वले बच्चे समझते हैं मेनत बरोबर है बले सहज राजी योग है समझने में पर करने में तो मेनत पूरी चाही कहते हैं बाबा हम घड़ी घड़ी भूल जाते है बाबा समझाते है घड़ी घड़ी भूलने की जो शिकायत है न उसका आंसर सुन लो बाबा समझाते है बच्चे जितना पहलवान बनेंगे तो माया भी जवरदस्त लड़ेगी पूरी चाहत का जितना जोर लगाएंगे फिर क्या करना चाहिए नहीं लगाना चाहिए क्योंकि अगर ढिले ढाले हैं तो माया थोड़ी थोड़ी आएगी और जोर लगाएंगे पूरी चाहत का तो माया भी जोर से आएगी तो क्या करना है आई बले जोर से तो हम और जोरदार बनेंगे तो माया भी जबरदस्त लड़ेगी मल युद होती है ना उसमें बड़ी संभाल रखते है पहलवानों को पहलवान जानते है अब पहलवान से पहलवान लड़ेगा ना कोई सींकी या बच्चू थोड़ी लड़ने चल पड़ेगा ओके गो तू जा तेरे से क्या लड़ना पैसे ही जितने हम बनेंगे बहादुर उतने बड़े फेपर आएंगे पर अंतु ये जरूरी है राजा बनने के लिए माया से युद करना भी जितना भी यही है विकर्म विनाज का प्रोसेस पैलवानों को पैलवान जनते हैं यहां भी ऐसे महावीर बच्चे भी हैं उनमें भी नमबर वार हैं अच्छे अच्छे महारतियों को माया भी अच्छी तरह तूफान में लाती है बाबने समझाया है अब आंसर सुनो आए तूफान तो क्या करो बाबा ने समझाया है माया कितना भी हैरान करे तूफान लाए तुम खबरदार रहना कोई बात में हारना नहीं मनसा में तूफान भल आएं वो जल्दी ब्रेक नहीं लगेगी परंतु करम इंद्रियों से नहीं करना है अभी की अव्यक्त मुर्लिया तो कहती है मनसा में भी ना आए ऐसा पुरुशार्थ करो तुफान आते हैं गिराने के लिए माया की लड़ाई ना हो तो पहलुआन कैसे कहेंगे बिना लड़े थोड़े पहलुआन का टाइटल मिलता पहले लड़े और जीते तो उसको योधा गएंगे ना उसको ही महावीर चक्र देंगे ना लड़े बिना थोड़े मिल जाएगा माया के तुफानों की परवा नहीं करनी चाहिए धरेंगे तो हार जाएंगे परवा नहीं करेंगे तो स्ट्रॉंग रहेंगे जीत जाएंगे परंतु चलते चलते करमिंद्रियों के वश हो जट गिर जाते खिरने का कारण बनता है, जो तुफानाया उसको करमिंद्रियों से कर लिया ये बाब तो रोज समझाते है करमिंद्रियों से विकरम नहीं करنا बेकाइदे काम करना छोडेंगे नहीं बार बार तुफानाया वश हो गए, तो पाई पैसे का पदपाएंगे अंदर खुद भी समझते हैं हम नापास हो जाएंगे जाना तो सब को है बाप कहते हैं मेरे को याद करते हो तो याद किया बल जमा किया वै याद विनाश को नहीं पाती है याद किये उए की पावर बनती है अंदर संसकार भी बनता है थोड़ा भी याद करने से स्वरग में आ जाएंगे आत्मा में रेजिस्टर होता है संसकार बाबा कई बार कहते हैं न एक बार भी दिल से कहा मेरा बाबा सत्य युग में आ जाएगा दिल से तो अंदर आत्मा में चेंजी जाते है उससे योग्य बनती है रिसेप्टिव हूती है थोड़ा याद करने से अत्वा बहुत याद करने से क्या क्या पद मिलेंगे ये भी तुम समझ सकते हो कोई भी छिप नहीं सकते तुम याद करने वाले जादा याद करने वाले लक्षन प्रगट हो जाते है अगर हम अभी हार्ट फेल हो जाएं तो किस पद को पाएंगे हार्ट फेल माना हिराज बस अपने से और नहीं होता बाबा से भी पूछ सकते है आगे चल कर आप पई समझते जाएंगे कि हमारी स्थिती अनुसार कौन सा पद हमारे लिए होगा बिनाश सामने खड़ा है तुफान, बरसात, नेचुरल केलेमिटीज पूछ कर नहीं आती है अचानक अचानक आती है रावन तो बैठा ही है यह बहुत बड़ा इम्तिहान है जो पास होते हैं वो उँच पद पाते हैं राजाएं जरूर समझदार चाहिए काना लीवर घड़ी जैसी है कि उरेट बुद्धी चाहिए राजपद पाने लिए जो रैत को यानि प्रजा को संभाल भी सके ना जिसे लौकिक दुनिया में समझो कोई पढ़ाई में न लाइको पर रिश्वत दे के बड़ी डिगरी ले ले वे पढ़ा लिखा है नहीं डॉक्टर की डिगरी ले ले वे और पेशेंट देखने बैठ गया तो क्या करेगा क्या हाल होगा बिचारे पेशेंट्स का ऐसी बवन ने का अब राजा बनना है तो प्रजा को संभालना भी तो आना चाहिए ना इसलिए समझदार चाहिए जो जाके वहां राज करे आई सी एस इम्तियान में थोड़े पास होते है पाप तुमको पढ़ा कर स्वर्ग का मालिक सतो प्रधान बनाते हैं तुम जानते हो सतो प्रधान से फिर तमो प्रधान बने हैं अब समो प्रधान बन गए अब बाप की याद से क्या बनना हैं शब्द पक्के करने चाहिए बाबा के बोले हुए बाप की याद से वही बनना है जो थे सतो प्रधान पतित पावन बाप को याद करना है बाप कहते हैं मन अना भव मन मुझ में लगाने वाले बनो ये है वही गीता का एपिसोट डबल सिरताज बनने की ही गीता है बनाएंगे तो बाप ना तुम्हारी बुद्धी में सारी नौलेज है जो अच्छे बुद्धीवान है उनका लक्षन ऐसे पता चले बुद्धी अच्छी है भाशन से नहीं पता चलेगा बोलेंगे तो सारे अच्छा बाबा ने अच्छा सुनाया अच्छा याद करो अच्छा बोल दो लेकिन बुद्धी अच्छी है तो धारणा अच्छी होती है सच में अच्छी है, क्रेमिंग वाली नहीं, समझ वाली, अच्छा, अच्छा, मीठे मीठे, सिकी लदे, बच्चों प्रती, मात, पिता, बाप, दादा का, याद, प्यार, और गुड मॉर्निंग, रूहानी बाप की, रूहानी बच्चों को, नमस्ते, हम रूहानी बच्चों की, रूहानी बाप, दादा को, याद, प्यार, गुड मॉर्निंग, और नमस्ते, बाबा, नमस्ते, रात्री क्लास, पाँच एक शिक्स्टी नाइन का ये रात्री क्लास है, पाँच जन्वरी, बच्चे यहां क्लास में बैठे हैं, और जानते हैं, हमारा टीचर कौन है, अभी यही याद है, कि हमारा टीचर कौन है, स्टूडेंट को सारा समय यह याद रहती है, कौन पढ़ा रहा, यहां भूल जाते हैं, बढ़ाने वाले को भी, टीचर जानते हैं, बच्चे मुझे घड़ी घड़ी भूल जाते हैं, ऐसा रूहानी बाप, तो कब मिलाई नहीं है, संगम युग पर ही मिलता है, सत्यूग और कलीूग में तो कौन से बाप मिलते हैं, जिस मानी बाप मिलता है, यह याद दिलाते हैं कि बच्चों को पका हो जाए, कि यह संगम युग है, जिसमें हम बच्चे ऐसे पुरुशोतम बनने वाले हैं, तो बाप को याद करने से तीनों याद आने चाहिए, तीनों बोलो, बाप, टीचर, सत्गुरू, टीचर को याद करो तो भी तीनों याद, गुरू को याद करो तो भी तीनों याद आने चाहिए, क्योंकि बाबा तीनों रूपों से सुप्रीम है और वो तीनों प्रकार की एनर्जी हमें देते हैं बाप के रूप में प्यार की एनर्जी है पालना तीचर के रूप में ग्यान की एनर्जी है सद बुद्धी लीवर घड़ी बुला ना और सत्व गुरू के रूप में शक्ति, ये तीनों ओर जाएं इकठी मिलती है मुख्य बात है पवित्र बनने की, पवित्र को सतो प्रधान कहा जाता है वे रहते ही हैं सत्य युग में जो सतो प्रधान है अभी चक्र लगा कर आए हैं, संगम युग है कल्प कल्प बाप भी आते हैं, पढ़ाते हैं बाप के पास तुम रहते हो ना उपर ये भी जानते हो, ये सच्चा सत्गुरू है और बरोबर मुक्ती, जीवन, मुक्ती, धाम का रास्ता बताते हैं ड्रामा प्लैन अनुसार हम पुरुशार्थ कर बाप को फॉलो करते हैं सत्व प्रदान बनने का पुरुशार्थ, घर जाने का पुरुशार्थ, बीच में क्या है? फॉलो फा दर, बाबा के कदम पर कदम रखते हैं यहां शिक्षा पाकर फिर follow करते हैं, तो कि बाबा का जीवन practical guide है हमारे लिए, ज्यान ये बताता है do's or don'ts, right or wrong, पर इस परिस्थिती में अब ज्यान को कैसे apply करूं, वो ब्रह्मा बाबा की जीवन कहानी बताती है, तो follow father, जैसे ये सीखते हैं, वैसे तुम बच्चे भी पुरुशार्थ करों, देवता बनना है, तो शुद्ध करम करना है, गंदगी कोई भी ना रहे, और बहुत खास बात है, अब फिर आई खास बात वो कौनसी होगी, बहुत खास बात है, जगंदगी कोई ना रहे, पर उसके लिए बहुत खास बात है, बाप को याद करने की, समझते हैं, बाप को भूल जाते हैं, अगर बाप को भूल गए तो साथ में क्या भूल जाएगा? शिक्षा को भी भूल जाते है और याद की यात्रा को भी भूल जाते है बाब को भूलने से ज्यान भी भूल जाता है मैं स्टूडेंट हूं ये भी भूल जाता है याद तो तीनों पढ़नी चाहिए बाबा का बच्चा हूं परम शिक्षक का स्टूडेंट हूं और सत्गुरू का follower हूँ बाप को याद करे तो टीचर सत्गुरू जरूर याद पड़ेंगे शिप बाबा को याद करते है तो साथ साथ अब व्यवार की और बात सुनू फॉलो फादर भी करना तो व्यवार में दैवी गुण जरूर चाहिए उससे ही पता चलेगा इतना याद किया है बाप की याद में है करामत करामत जितनी बाप बच्चों को सिखलाते हैं उतना और कोई सिखला न सके समो प्रधान से हम इसी जनम में सतो प्रधान बनते हैं समो प्रधान बनने में कितना टाइम लगता है कितना टाइम पूरा कल्प सत्यूग से कल्यूग अंत तक और सतो प्रधान बनते हैं इसी एक जनम में इसमें जो जितनी मेनत करेंगे सारी दुनिया तो मेनत नहीं करती है दूसरे धर्म वाले मेनत नहीं करेंगे बच्चों ने सक्षतकार किया है धर्म स्थापक आते हैं पार्ट बजाया हुआ है फलानी फलानी ड्रेस में तमो प्रधान में वे आते हैं उपर से आएंगे सतो प्रधान नीचे तमो प्रधान समझ भी कहती है जैसे हम सतो प्रधान बनते हैं और सभी और सभी बनेंगे की नहीं बनेंगे नहीं बनेंगे घर कैसे जाएंगे घर जाएंगे की नहीं हम भी घर जाएंगे बाकी सब भी जाएंगे ना तो हम सतो प्रधान बनेंगे बाकी सब भी तरीका कोई भी यो बनेंगे और सभी भी बनेंगे सतो प्रधान पवित्रता का दान बाप से लेंगे सभी बुलाते हैं हमको यहां से लिबरेट कर घर ले चलो कल की मुरली में भी बाबा ने का बाप सब धर्मों का सर्वेंट सब की सेवा अलग अलग रूप से बाबा द्वाराई होती है बाबा केते यह तो ड्रामा प्लैन अनुसार सभी को घर जाना ही है अनेक बार घर जाते हैं कोई तो पूरे पांच हजार वरश घर में नहीं रहते वो कौन है हम सारे थोड़ा सा रहते है क्योंकि हम यहां पूरा संगम यूग बुद्धी से बहुत घर में रह लेते है तो फाइनल जाने के बाद जादा नहीं रहना पड़ता कोई पूरे पांच हजार वरश रहते हैं घर में फिर नीच थोड़ा सा आए कुछ वरश गए बापिस अंत में आएंगे तो कहेंगे 4,999 वरश आन्तिदाम में रहे हम कहेंगे 4,999 वरश इस रिष्टी पर रहे आगे मंस भी होंगे कुछ ये तो बच्चों को निष्चे है कि हमने 83, 84 जनम लिए हैं बेस्ट एक्टर हैं हम लोग सबसे ज्यादा एक्टिंग किया है जो बहुत होश्यार होंगे वैं जरूर पहले आए होंगे अच्छा, मेठे मेठे रुहानी बच्चों प्रति याद प्यार और गुड नाइट धारणा सतो प्रधान बनने के लिए याद की यात्रा से अपने बैटरी चार्ज करने है अभुल बनना अपना रेजिस्टर अच्छा रखना दिव्यगुणों का टेरेक्टर का कोई भी गफलत नहीं करनी है दूसरा कोई भी बेकाइदे कर्म नहीं करना है माया के टूफानों की परवा नहीं करनी डर्ना नहीं करम इंद्रिये जीत बनना लीवर घडी समान एक्यूरेट पुरुशार्थ करना बर्दा परदाता को सामने लाएं उनकी सर्व शक्तियों की किर्णे में सुस करें बाबा का वर्दान मिलता है सेवा द्वरा खुशी शक्ति और सर्व की आशीरवाद प्राप्त करने वाली सेवा द्वरा खुशी शक्ति और सर्व की आशीरवाद प्राप्त करने वाली उन्य आत्मा भव सेवा का प्रत्यक्ष फल खुशी और शक्ति मिलती है सेवा करते आत्माओं को बाब के वर्से का अधिकारी बना देना ये पुन्य का काम है जो पुन्य करता है उसको अशीरवाद जरूर मिलती है सभी आत्माओं के दिल में जो खुशी के संकल्प पैदा होते है भावा मिल गया उनको विरासत मिल रही है ऐसे खुशी के संकल्प जो उनके अंदर पैदा होते है वे शुब संकल्प अशीरवाद बन जाते है और भविश्य भी जमा हो जाता है इसलिए सदा अपने को सेवाधारी समझ सेवा का अविनाशी फल खुशी और शक्ती सदा लेते रहो स्लोगन मंसा वाचा की शक्ती से विघन का पर्दा हटा दो तो अंदर कल्यान का द्रिश्य दिखाई देगा मंसा वाचा की शक्ती से हटाना मतलब विघन कॉंशिस नहीं होना विघन के अगर प्रभाव में नहीं आएंगे तो उसके पीछे छिपा कल्यान दिखाई देता रहेगा आज का अव्यक्ति शारा संसकार मिलन की थीम पर तैस्वा किसी के स्वभाव अत्वा संसकारों को देख किनारा करना ये भी घृणा अठथाट क्रोध का ही आइश है किनारा भी सुक्षम रूप में क्रोध का आइश है इसका रोयल शब्द है अपनी अवस्था को खराब करें इस से तो किनारा करना अच्छा बलाने को देखते मिलते अवस्था राब होती है थाट नेगटिव होता है तो किनारा कर लेते लेकिन न्यारा बनना और चीज है किनारा करना और चीज है प्यारे बन न्यारे बनते हो वे राइट है लेकिन सुक्ष्म घिना भाव ये ऐसा है ये तो बदलना ही नहीं है ऐसे सदा के लिए उसको सुक्ष्म में श्रापित करते हो खुद सेफ रहो लेकिन दूसरों को फाइनल सर्टिफिकेट नहीं दो सेफ रहना माना प्यारे होके न्यारे रहना यानि उसके लिए दिल में प्यार बना रहना अंदर से ये ना निकले इसने तो बदल नहीं नहीं है इसलिए हमने इनसे मिलना बोलना नहीं है कि सुक्ष मश्राप नहीं देना प्यारे होकर न्यारे बन जाना है आज की मुर्ली अनुसार बार बार एकांद अशरीरी ओम शान्ति ओम शान्ति शाम का संगठित योग सबी भाई भैनों के लिए 6-8 यां कॉन्फेंस ओल में रहेगा राज योगा थोट लैब की ट्रेनिंग में आए हुए सबी भाई भैनों से निवेदन है कि आज शाम को साड़े-पांच बजे तक मन महीनिवन के गलोबल ओडिटोरियम में पहुँचे साड़े-पांच बजे रजिस्ट्रेशन होगा और फिर 6 बजे से ट्रेनिंग का उदगाटन होगा ओम शान्ति अभी दो मिनट बाबा की याद में बैठे तेरी शिक्षाय और प्यार साथी बन साथ निभाते हैं मधु बनके वो दिन रा बाबा तेरी याद दिलाते हैं तेरी शिक्षाय और प्यार साथी बन साथ निभाते हैं बैठों कमरे में जाके मिलता तू वतन से आके होते हैं निहाल ये नेना बाबा तुझे सामने पाके तेरे मीखे मीखे पे तेरे मीखे मीखे पे कौनों में आज भी आते हैं तेरी शिक्षाय और प्यार साथ बन साथ निभाते हैं चलते फिरते यहों लागे तू संग हो जैसे हमारे बगिया में कभी कुटिया में करे तेरे अनुभव न्यारे मधुबन के खणखण में तेरा ही नजारा पाते हैं तेरी शिक्षाय और प्यार साथ बन साथ निभाते हैं कर दो कर दो प्यात्व कर दो चलते फिरते उठते बैठते चैरा चेरफुल रहें ये बात पक्की याद करो क्योंकि जानते हो कि गुसा जल्दी नहीं छूटता है इसलिए ये अपने को पक्का कराओ हमें अपने चैरा चेरफुल रखना है चेरफुल चैरा होंगा तो गुसा आएंगा भी अंदर पर अपने को फॉर्ट पकर लेंगे ये भिन भिन सहज विधियां उन विधियों को अपनाते जाओ हम यग्य में रहे तो ऐसी छोट-छोटी विधियां सहथ सहथ जिससे हमारे अंदर ये अभ्यास पर जाएं ऐसे पुर्शारती अपने में ऐसी ऐसी विधि बनाते रहें जिससे हमारी याद की यात्रा जिससे हमारा सदा हस् जिससे हमारे ये काम प्रोध लोग क्योंके द्रिष्टी की आकर्शन विर्टी में वो भावनाएं अंदर ये अंदर थो रहें किसको पता चलता है खुद समझ सकते हैं अगर अटेंशन है तो नहीं तो वह बाहर करती है जिसका फिर दूसेरी पीसे एक्शन में आता है ओम शान हो सब से बड़ी स्रदावी पिकर हुआ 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 ह जब भी देखू सामने तुमको मेरे बाबा दिली ये मेरा खुशियों से भर जाता है तेरी नीची रूहानी मुस्कानों से बाबा तन्मन मेरा दिली मुस्कुराता है हर आहत में बाबा एहसास तिरा पल पल रखते हो मुझे पे नजल एक तीरा संग हो बाबा में तो जीवन है मेरा तदा बेपिकर हर आहत में बाबा में तो जीवन है सुरज चांद तारों से पार में उड़ जाओं अपने त्यारे त्यारे वो मेठे वतन मिलन मना कर तुमसे बाबा में भर जाओं इन्ही लगन में हो जाओं यूं सदा मगन तेरे रंग दिरंगे खिरनों के छठ चाया ले महसूस होता मन को है निरंचर एक तीरा संग हो बाबा मेरे तो जीवन है मेरा सदा बेपिखर तीरा संग हो बाबा मेरे तो जीवन है मेरा सदा बेपिखर तेरी आजों में दुबा है दिल मेरा तेरी आजों में दुबा है दिल मेरा तेरे प्यार से हुआ ऐसा सदा एक तीरा संग हो बाबा मेरे तो जीवन है मेरा सदा बेपिखर जैसे सूरज की गरमी से जलते हुए तन को मिल जाए तरुवर की छाया सूरज की गरमी से जलते हुए तन को मिल जाए तरुवर की छाया ऐसा ही सुख मेरे मन को मिला है मैं जब से शरण तेरे आया मेरे राम सूरज की गरमी से जलते हुए तन को मिल जाए तरुवर की छाया भटका हुआ मेरा मन था कोई मिलना रहा था सहारा भटका हुआ मेरा मन था कोई मिलना रहा था सहारा लहरों से लड़ती हुई नाव को जैसे मिलना रहा हो किनारा उस लड़ खडाती हुई नाव को जो किसी ने किनारा दिखाया ऐसा ही सुख मेरे मन को मिला है मैं जब से शरण तेरे आया मेरे राम सूरज की गर्मी से जलते हुए तन को मिल जाए तरुवर की छाया शीत बने आग चन्दन के जैसी राघा ओ क्रुपा हो जो तेरी पुजियाले पूनम की हो जाए राते जो थी अमावस अंधेरी युग युग से प्यासे मरू भू मेने जैसे सावन का संदेश पाया ऐसा ही सुख मेरे मन को मीला है मैं जब से शरण तेरे आया मेरे राघ सुरज की गर्मी से जोते हुए तन को बिल जाए तरवर के छाया जिस राह के मंजिर तेरा मिलन हो उस पर कदम मैं बढ़ाओं फूलो में खारो में पत जड़ बहारो में मैं ना कभी डग मगाओं फूलो में खारो में पत जड़ बहारो में मैं ना कभी डग मगाओं पानी के प्यासे को तकदीर ने जैसे जी भर के अमृत पीलाया ऐसा ही सुख मेरे मन को मिला है मैं जब से शरण तेरे आया मेरे राम सूरज की गर्मी से जलते हुए तन को बिल जाए तरवर की छाया ऐसा ही सुख मेरे मन को मिला है मैं जब से शरण तेरे आया मेरे राम सूरज की गर्मी से जलते हुए तन को मिल जाए तरवर की छाया ऐ मालिक तेरे बंदे हम ऐसे हो हमारे तरव नेकी पर चले और बदी से तले ताकि हसते हुए निकले दम ऐ मालिक तेरे बंदे हम ऐसे हो हमारे करम नेकी पर चले और बदी से तले ताकि हसते हुए निकले दम ऐ मालिक तेरे बंदे हम बड़ा कमजोर है आदमी अगिला को है इसमें खमी पर तु जो है खड़ा है दयालो बड़ा तेरी किरपा से धरती थमी दिया तूने हमें जब जनम तू ही झेलेगा हम सब के गम नेकी पर चले और बदी से तले ताकि हसते हुए निकले दम ऐ मालिक तेरे बंदे हम जब जल्मों का हो सामना तब तू ही हमें धामना वो बुराई करे हम भलाई भरे नहीं बदले के हो कामना बड़कु के प्यार का हर करम और मिटे बैर का ये भरम नेकी पर चले और बदी से तले ताकि हसते हुए निकले दम ऐ मालिक तेरे बंदे हम सजादो घर को गुशन सा मेरे सरकार आए हैं मेरे सरकार आए हैं मेरे सरकार आए हैं लगे कुटिया भी दुलहन सी मेरे सरकार आए हैं सजादो घर को गुशन सा मेरे सरकार आए हैं elijkόल झातार आए हैं सा ड़्डशन एक गूच मेरे सुचरी झात करता को बातार आए हैं ये खर आए हैं अन्यλλά व हैं दूशन learn पखारो इनके चरणों को बहा कर प्रेम की गंगा पखारो इनके चरणों को बहा कर प्रेम की गंगा पखारो इनके चरणों को बहा कर प्रेम की गंगा पखारो इनके चरणों को बहा कर प्रेम की गंगा बिचा दो अपनी पल को को बिचा दो अपनी पल को मेरे सरकार आए है सजादों घर को बुर्शन सा मेरे सरकार आए है कर दो बंगा कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो तेरी आहत से है वाकिफ नहीं चहेरे की है दर्कार तेरी आहत से है वाकिफ नहीं चहेरे की है दर्कार बिना देखे ही कह देंगे लो आ गए है मेरे सरकार लो आ गए है मेरे सरकार दुआओं का हुआ है असर मेरे सरकार आए है सजादों घर को गुर्शन सा मेरे सरकार आए है मेरे सरकार आए है मेरे सरकार आए है लगे कुटिया भी दुलहन सी मेरे सरकार आए है सजादों घर को गुर्शन सा मेरे सरकार आए है मेरे सरकार आए है मेरे सरकार आए है दुनिया से मैं हो रा तो आया तेरे बार दुनिया से मैं हो रा तो आया तेरे बार मैं हारा तो आया तेरे द्वार यहां है सब कुछ पाया तुम्हें पाके मेरे सरकार दुनिया से मैं हारा तो आया तेरे द्वार यहां है सब कुछ पाया तुम्हें पाके मेरे सरकार इसके सिवा मिरता है चैन कहीना यही बीद जाए मेरे दिन और रेना देव लोक से सुन्दर आबू का ये संसार यहां है सब कुछ पाया तुम्हें पाके मेरे सरकार दुनिया से मैं हारा तो आया तेरे द्वार यहां है सब कुछ पाया तुम्हें पाके मेरे सरकार यहां है सब कुछ पाया तुम्हें पाके मेरे सरकार तेरे पना हमें देह की दुनिया को भूला हर सुख से बढ़तर तेरे प्रेम का जूला तेरे पना हमें देह की दुनिया को भूला हर सुख से बढ़तर तेरे प्रेम का जूला तुमसे ही जुड़े हैं मेरी आदों के तार तुमसे ही जुडे हैं मेरी आदों के तार यहां है सब कुछ पाया तुम्हें पाके मेरे सरकार दुनिया से मैं हारा तु आया तेरे द्वार यहां है सब कुछ पाया तुम्हें पाके मेरे सरकार यहां है सब कुछ पाया तुम्हें पाके मेरे सरदाय तुम्हें जो न मिल गएतों में यो ही भटकता राहों से तुफानों का अंतना होता तुम्हें जो न मिल गएतों में यो ही भटकता राहों से तुफानों का अंतना होता तुम्हें पर मेरे बाबा जीवन ये बनिहार तुम पर मेरे बाबा जीवन ये बरिहार यहां है सब कुछ पाया तुम्हें पाके मेरे सरकार दुनिया से मैं हारा तु आया तेरे ध्वार यहां है सब कुछ पाया तुम्हें पाके मेरे सरकार यहां है सब कुछ पाया तुम्हें पाके मेरे सरदार सब तीठों में आबू तीठ है महान आकर यहां मिलते बच्चों से भगवान सब तीठों में आबू तीठ है महान आकर यहां मिलते बच्चों से भगवान यही से पूरा करते जग परिवर्तन का कार्य यहां है सब कुछ पाया तुम्हें पाके मेरे सरकार दुनिया से मैं हारा तो आया तेरे बार यहां है सब कुछ पाया तुम्हें पाके मेरे सरकार पाया तो आया तुम्हें नहीं पाया तुम्हें नहीं है ये प्रार्थना दिल की बेकार नहीं होगी ये प्रार्थना दिल की बेकार नहीं होगी पूरा है भरोसा मेरी हार नहीं होगी शिव बाबा जब तु मेरी साथ है शिव बाबा जब तु मेरी साथ है शिव बाबा सर पे तेरा हाथ दे शिव बाबा जब तु मेरी साथ है विश्वास मेरी मन का तेरे साथ करंग लाया विश्वास मेरी मन का तेरे साथ करंग लाया भक्तों का रक्षक बन भगवान खुद आया इच्चत जमाने में शर्मसार नहीं होगी पूरा है भरोसा मेरी हार नहीं होगी शिव बाबा जब तु मेरे साथ है शिव बाबा सर पे तेरा हाथ है शिव बाबा जब तु मेरे साथ है शिव बाबा सर पे तेरा हाथ है शिव बाबा जब तु मेरे साथ है शिव बाबा जब तु मेरे आप तु मेरे साथ है शिव बाबा जब तु मेरे साथ है शिव बाबा जब तु मेरे साथ है ये कभी हो नहीं सकता मैं हार जाओ ये कभी हो नहीं सकता बेटा अगर दुख में पिता सो नहीं सकता बेटे की हार तु में स्वीकार नहीं होगी पूरा है भरोसा मेरी हार नहीं होगी शिव बाबा जब तु मेरे साथ है शिव बाबा सर में तेरा हाथ है शिव बाबा जब तु मेरे साथ है शिव बाबा सर पे तेरा हाथ है शिव बाबा जब तु मेरे साथ है जो हार जाते हैं उनको जिताते हो जो हार जाते हैं उनको जिताते हो हर मुश्किलों में तुम मेरा साथ निभाते हो नईया कभी मेरी मजधार नहीं होगी पूरा है भरोसा मेरी हार नहीं होगी शिव बाबा जब तु मेरे साथ है शिव बाबा सर पे तेरा हाथ है शिव बाबा जब तु मेरे साथ है शिव बाबा सर पे तेरा हाथ है सर पे तेरा हाथ है मुझे तुने दाता बहुत कुछ दिया है तेरा शुकरिया है मुझे तुने दाता बहुत कुछ दिया है तेरा शुकरिया है मुझे तुने भगवन बहुत कुछ दिया है तेरा शुकरिया है तेरा शुकरिया है न मिलती अगर दी हुई दात तेरी जमाने में क्या थी ओकात मेरी न मिलती अगर दी हुई दात तेरी जमाने में क्या थी ओकात मेरी मुझे तुने जीने के काबिर किया है तेरा शुकरिया है तेरा शुकरिया है मुझे तुने जीने के काबिर किया है तेरा शुकरिया है तेरा शुकरिया है किया कुछ नहीं है शर्मसार हूँ मैं तेरी रहमतों का तलबगार हूँ मैं तेरी रहमतों का तलबगार हूँ मैं दिया कुछ नहीं बस लिया ही लिया है तेरा शुकरिया है तेरा शुकरिया है दिया कुछ नहीं बस लिया ही लिया है तेरा शुकरिया है तेरा शुक्रिया है तेरी रह्मतों का इशारा न होता तो दुनिया में मेरा गुजारा न होता तेरी रह्मतों का इशारा न होता तो दुनिया में मेरा गुजारा न होता उसे क्या कमी जो तेरा हो गया है तेरा शुक्रिया है उसे क्या कमी जो तेरा हो गया है मुझे तुने दाता बहुत कुछ दिया है तेरा शुक्रिया है तेरा शुक्रिया है नवस्कार, सुप्रभाद, स्वागत आप सभी का सबरंग कारिक्रम में वित्रों सुबह उठते ही हम परंपिता परमात्मा को याद करते हैं और अपने दिवस के खोपसूरत अच्छे होने की कामना करते हैं लेकिन इश्वर हम सब को आशिश देने के साथ साथ एक बात अवश्य कहते हैं कि बच्चे अच्छे कर्म करना क्योंकि तुम्हारे अच्छे कर्म ही तुम्हारे भविश्य को सुन्दर बनाने वाले हैं तुम्हारे अच्छे कर्म ही तुम्हे सुख प्रदान करने वाले हैं क्योंकि कहा भी जाता है हम सुनते आए हैं जैसी करने वैसी भरने जैसा बोगे वैसा ही काटोगे ये यूँ ही नहीं कहा जाता इश्वर हमें प्रकाश देते हैं इश्वर हमें शक्ति देते हैं आशीश देते हैं ताकि हम अच्छे से अच्छा कर्म करें लेकिन कर्मक्षेत्र पर ध्यान हम सबको ही देना है इस बात का कि हमारे कर्म अच्छे हो ताकि हमारा वर्तमान और हमा कि की ओर नाकाम होता जाता है उस पर दुखों का कहर टोटने लगता है तो वो हताश हो जाता है कलत निर्णे लेने लगता है अपने जीवन में किस्मत को बार-बार कोसने लगता है पर तो जीवन की सत्यता ये है कि दुख हमारे धैरे की परीक्षा लेने आते है और सुख हमारे एहेंकार की और इन दोनों परिक्षाओं में जो व्यक्ति उत्तीन होता है वही जीवन में सफल होता है तो सुख और दुख के इस खेल के नियम को यथार्थ समझें और जीवन में आगे बढ़ें आम शांति मित्रों जीवन में कभी भी ये सोच कर आप शक्तिहीन या कमजोर ना हों कि आप अकेले हैं बलकि आप ये सोच कर कि भले मैं अकेला हूँ लेकिन अकेला ही काफे हों इस सोच के साथ डटे रहें तो निश्चितरूव से परिणाम आपके अनुकूल होता चलेगा कई बार हम अपने आपको शक्तिहीन विचारों से बहुत ज़्यादा गहेड लेते हैं और यह सोचने लगते हैं कि मुझसे नहीं होगा, मैं असफल हो जाओंगा कहीं यह ना हो जाए, वो ना हो जाए और वैसा ही होता है जैसे आप विचारों के बीजबो देते हैं तो क्यों ना, शक्तिहीन विचारों को एक तरफ रखते हुए अपने आपको हम शक्तिशाली विचारों से भरें भले ही परिस्थितियां हमारी अनुकूल ना भी हो भले ही हम अकेले ही क्यों ना हो लेकिन अकेला ही मैं कर सकता हूँ क्योंकि भगवान मेरे साथ हैं इस विचार के साथ यदि आप आगे बढ़ते हैं तो निश्यत रूप से सफलता आपके कदम चुमती है तो सफलता आपके इड़्द गिर्द घुमे आपके कदम चुमे नहीं सुन्दर शुब कामनाओ के साथ आई चलते हैं अगले सेग्मेंट की ओर ओम शांते फ्रेंट्स दोस्तों हमारे शरीर में यह जो मस्कुलो स्केल्टर सिस्टम है इक तरह का फ्रेमवर्क है पूरे इंसान का जो 206 हडियों से बना हुआ और उसमें हड़ी के बीच में जॉएंट्स हैं दो हडियों के जॉएंट्स हैं जॉएंट्स को चलाने के लिए म वियुक्त das नगेशियां हैं लिएम जॉएंट्स हैं तन्दंस हैं डीड बाड़े में मुस्ल्स बोन्स जॉएंट्स तो होते हैं तॉए वह श्क्ती जो आत्म के अंधर शक्ती हैं जो आच्शक्तिया है उससे बहुत कहरा इसक्टन है तो हम दीखेंगे हमारे औरम्श आच और लेफ्ट हमिस्फियर है, उसके साथ हमारा लोर ब्रेन है, उसे 12 करनियल नव्स, राइट साथ और लेफ्ट साथ दोनों तरब जाती हैं, और हमारे चेहरे और सेंसेशन हैं, उसका फंक्शन है, तो लगए 45 नव्स हैं ऐसी, जो इसके दोरा हमारा पूरा मस्क्लो स्केल्ट सिस्टम को बच्चे से हेल्दी बना सकते हैं, होमशाथ वित्रों किसी ने बहुत ही प्यारी सी बात कही है, कि बीता हुआ कल तुम्हारे दिमाग में है, और आने वाला जो कल है, वो तुम्हारे हाथ में है आप विचार करें इस गहरी सी बात पे बीते हुए कल की बातें दिमाग में ही न गोमती रहें कि ऐसा क्यों वैसा क्यों आदी आदी इत्यादी यदि वही दिमाग में गोमती रहेंगी तो जो आने वाला कल है जो आपके हाथ में है वो भी फिसलता चला जाएगा क्योंकि समय आप बीते हुए कल की बातों को सोच सोच कर नस्ट कर रहे हैं मित्रों बहुत ही गहरी सी बात है और अपने जीवन में लाने वाली बात है कि हम जो हो गया उसे फुल स्टॉप लगाते हुए जो आने वाला कल है उस पर विचार करें और आज को स्रेस्ट से स्रेस्ट बनाए अपने कर्म जितने अच्छे होते चलेंगे आज वर्तमान जितना अच्छा होता चलेगा कल उतना ही अच्छा अवश्य होगा आए वर्तमान को सुंदर बनाने के संकल्प के साथ चलते हैं अगले सेग्मेंट की ओर देलाइट सिर्फ एक फिल्म नहीं यह एक आध्यात्मिक अनुभव है जो आपको आत्म अन्वेशन की ओर ले जाता है प्रजापिता ब्रमा कुमारीज ईश्वरिय विश्व विद्याले के संस्थापक के जीवन पर आधारित देलाइट आपको परम प्रकाश से जोड़ेगी और आने वाली स्वर्णिंग यूग की दुनिया की तस्वीर दिखाएगी इस फिल्म को गोवा के 54 बे इंटरनाशनल फिल्म फेस्टिवल में भी चैन किया गया था तरासल पुरे ही भारत भर में यह फिल्म दर्शकों को दिखाया जा रहा है जिसके रिव्यूज की श्रिंखला आपको दिखाई जा रही है श्रिंखलाव में इस मोवी में हर वो चीज था जो कुछ समय पहले जब मैं माउंटा को गया था तो वो सारी पिचरे आज यहां मोवी को देखे के क्लियर हो गया और इसमें जो बाबा के दोरा बहनोंने जो संतेश दिया इस मोवी के दोरा वो भॉह बहूंत ही साराणी इस इसमें से हर एक चीज को अगर जो इंसान यहां पर आये हैं देखने के लिए अगर उसमें का छोटा सा भी चीज को फॉलो करता है तो हर एक इंसान का जो लाइफ है वो बहुत ही स्ट्रॉंग हो जाएगा उनका जीने का तरीका चेंज हो सकता है यहां पर इस मोई को देखके बहुत ही इंस्पिरेशन मिलता है और मैं कहना चाहूंगा कि यह जो दलाइट तो मुई है इसको हर किसी को एक पर जरूर देखा जी और मेरी ऐसी मानिता है यह फिल्म समाज में उस रोष्णी को प्रजूलित करेगा जिस उदेश को लेकर बाबाजी में इस संस्थान के अथा छुट्रे हुए एक महा पुरुष ने कहा कि मन इतना शांत हो गया है कि अब ज़वाब देने की बजाय चुप रहने को मन करता है। सचमच अध्यात्म इतना सुकून और शांती से हमारी मन को भर देता है पर मात्मा का प्यार और जो सानिध्य है वो इतना ज़्यादा मन को त्रिप्त कर देता है कि फिर हम वानी से अपने आपको उपराम करने लगते हैं या फिर मौन रहना हैं अपने आप में सर्वसमस्याओं का समाधान हमें लगने लगता है और ये मौन की शक्ते ना केवल हमारे लेकिन अनेकों की समस्याओं का भी उपचार करने लगते हैं ऐसा अनुभूती हम करते हैं और सच मुझ परमात्मा के प्यार में ही सब कुछ समाया हुआ है आध्यात्म में सब कुछ समाया हुआ है सर्व समस्याओं का निदान समाया हुआ है और कैसे ये निदान हमें प्राप्त होता है कैसे हम अपनी जीवन की भी समस्याओं का औरों के भी जीवन की समस्याओं का निदान करने में सक्षम हो पाते हैं आद्धे आत्म के माध्यम से यही सुंदर कला प्रजापिता ब्रह्मा कुमारी इश्वरिव शिद्याले में सिखाई जाती है आईए देखें उनकी इन ही सुंदर सेवाओं को पीस नियोस हाइलाइट्स में दूरदर्शी एवं विशिष्ट भूमिकाओं में सक्रिय जनों को सम्मानित किया गया इसके अंतरगर आध्यात्म एवं शैक्षन एक उतकृष्टता के समागम के रूप में प्रिंसिपल कॉंक्लेव भारत भूशन सम्मान कार्यक्रम रखा गया प्रिंसिपल कॉंक्लेव में शिक्षक शेत्र के ऐसे असाधारन नित्रित्व करताओं को सम्मानित किया गया जिन्होंने युवा प्रतिभाव को प्रेरिद करने और विश्व स्तर पर उतकृष्टता की संस्कृती को विक्सित करने के लिए खुद को समर्पित किया है कार्यक्रम में IDYM के संस्थापक रवी शंकर जी, CEO मिस्दीनुल जी और सेवाकेंद्र संचालिका भी के डॉक्टर अरुना दीदी जी ने इस कार्यक्रम का उद्देश्य भारती अजन समुदाय में बहुत धिक और आध्धात में कात्म निर्भरता का बीजारोपन करना बत लेकिन दूद से ज़्यादा महेंगा दही होता है, दही से ज़्यादा महेंगा मक्खन और मक्खन से ज़्यादा महेंगा घी होता है देखने में इन चारों के ही रंग एक जैसे ही होते हैं लेकिन कीमत अलग-अलग हो जाती है भावारतिये है मित्रों की जीवन में जितने भी सताय जाएं जितने भी दुख और परिशानियों का हम सामना करें इनका सामना करते हुए यदि हम अपना रंग नहीं बदलते यदि हम परिशान नहीं होते तो हमारी जीवन की कीमत बढ़ती चली जाती है हम अपने रंग को ना बदले अर्थात, अपनी मनों इस्थिती को बिलकुल भी उलजन की इस्थिती में ना आने दें, बलकि एक श्रेष्ट मानसिक अवस्था की ओर बढ़ते चलें सच मुच यह बहुत प्रेष्ट सी बात है मित्रों कि जीवन की तमाम परिस्थितियों में भी अपने आपको एक रस रखना, श्रेष्ट इस्थिती में रखना, ताकि जीवन औरों के लिए भी प्रेष्णा दाई बन जाए तो आप ऐसे ही सभी को प्रेरित करते रहें और आपकी जीवन का मुल्य दिनों दिन बढ़ता चले इने मंगल कामनाओं के साथ नमस्कार, ओम शैंती जीवन के सब्रम, सब्रम, सब्रम भगवान मेरी नया, उस पार लगा देना भगवान मेरी नया, उस पार लगा देना अब तक तो निभाया है, आगे भी निभा देना भगवान मेरी नया, उस पार लगा देना अब तक तो निभाया है, आगे भी निभा देना भगवान मेरी नया, उस पार लगा देना अब तक तो निभाया है, आगे भी निभा देना भगवान मेरी नया, उस पार लगा देना अब तक तो निभाया है, आगे भी निभा देना आगे भी ना हम दीन दुखी निरबल, नित नाम रहे प्रतिपल, हो जे हो यह सोच दरस दो के, प्रभु आज नहीं दो कर, जो बाग लगाया है भूलों से सजा देना, भगवान मेरी नईया, उस पार लगा देना अब तक तो निभाया है, आगे भी निभा देना भगवान मेरी नईया, उस पार लगा देना अब तक तो निभाया है, आगे ही निभा देना अब तक तो निभाया देना तुम शान्ति सुधा कर हो, तुम ग्यान दिवा कर हो, होजे हो मम हंस चुगे मोती, तुम मान सरोवर हो दो बूत सुधारस किये, हमको भी पिला देना भगवान मेरी नईया, उस पार लगा देना अब तक तो निभाया है, आगे भी निभा देना भगवान मेरी नईया, उस पार लगा देना अब तक तो निभाया है, आगे भी निभा देना मेरी निभाया है, आगे भी निभावान मेरी निभावान मेरी निभां अब तो, अब तो, तो, आगे झाचे रोकोंगे भला कब तक, दर्शन को मुझे तुम से हो जे हो चरणों से लिपट जाओ, व्रुक्षों से लता जैसे अब द्वार खड़ी तेरे, मुझे राह दिखा देना भगवान मेरी नईया, उस पार लगा देना अब तक तो निभाया है, आगे ही निभा देना भगवान मेरी नईया, उस पार लगा देना अब तक तो निभाया है, आगे ही निभा देना अब तक तो तो निभाँ आगे ही निभाए देना अब तक तो निभाँ देना अब देना मजधार पड़ी नईया दगमग डोले भव में होजे हो आओ त्रिशला नंदन हम जान धरे मन मेरे अब तन वर कर विन दिये मुझे अपना बना लेना भगवान मेरी नईया उस पार लगा देना अब तक तो निभाया है आगे ही निभा देना भगवान मेरी नईया उस पार लगा देना अब तक तो निभाया है आगे ही निभा देना भगवान मेरी नईया उस पार लगा देना अब तक तो निभाया है आगे भी निभा देना भगवान मेरी नईया उस पार लगा देना अब तक तो निभाया है आगे ही निभा देना भगवान मेरी नईया उस पार लगा देना अब तक तो निभाया है आगे ही निभा देना हमान मेरी नईया उस घर अभवा क्या वा देना आगान मेरी नईया जो। प्रभु को ढूंड़ा था कहा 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 हो मधुबन में पाया नया जहाँ सब रूहोंने पाई है मन्स यहाँ शिव बाबा से मेरा मिलन हो गया आनंद के सागर में मैं खो गया शिव बाबा से मेरा मिलन हो गया मेरे बाबा मेरे बाबा सांसों की खौनी हो महरबान मुझ पर खुदा हो गया शिव बाबा से मेरा मिलन हो गया आनंद के सागर में मैं खो गया सार पहेलियों का हल हो गया खुशियों का मुझ को पता मिल गया तेरे प्यार की छईयां से मेरे मन को त्रिप्ती मेरी है उकसे मिलन बनाने से नदियां बहती है नेनों से मेरे बाबा मेरे बाबा प्राण प्यारी मेरे बाबा तु मिला तो रोम रोम है खिल गया शिव बाबा से मेरा मिलन हो गया था पोड़ी अब हीरा मैं बन गया विपारों के जाल से मैं छूड गया रुहान ग्यान का ही असर हो गया मेरे बाबा मेरे बाबा सांसों के खौनी हो ये जीवन तेरे ही नाम हो गया शिव बाबा से मेरा मिलन हो गया आनंग के सागर में मैं हो गया साग पहेलियों का हल हो गया खुशियों का मुझे को पता मिल गया हम पंजान थे गयान से मुरली से सुबह होई है तेरे प्रेम के सागर से दिल की का गर भर गई है मेरे बाबा मेरे बाबा प्राण प्यारी मेरे बाबा तू मिला थो मेरा प्रेम और बढ़ गया शिव बाबा से मेरा मिलन हो गया जन्मो जन्मो का पिता मुझे को मिल गया आनंद के सागर में मैं खो गया जन्द की था मुझे को मकसद मिल गया मेरे बाबा मेरे बाबा साथा की था मी हो मेरा आखरी प्यार तू बन गया शिव बाबा से मेरा मिलन हो गया आनंद के सागर में मैं खो गया शिव बाबा से मेरा मिलन हो गया तेरी हाँ मैं मैं नाजी तेरी नावे भी राजी तेरी ही राव में चलू तेरी हाँ मैं मैं नाजी तेरी नावे भी राजी तेरी ही राव में चलू हो प्रभु को ढूंधा था कहा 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 हां मधुबन में पाया नया जहा नया जहा नया जहा सब रूहों ने पाई है मन्जिल यहा शिव बाबा से मेरा मिलन हो गया आनंद के सागर में मैं खो गया शिव बाबा से मेरा मिलन हो गया मेरे बाबा मेरे बाबा सांसों के स्वामी हो महरवान मुझ पर खुदा हो गया शिव बाबा से मेरा मिलन हो गया आनंद के सागर में मैं खो गया सारी पहेलियों का हल हो गया खुशियों का मुझको पता मिल गया मेरे बाबा मेरे बाबा मेरे बाबा शिव बाबा से मेरा मिलन हो गया आनंद के सागर में में खो गया मेरे बाबा मेरे बाबा मेरे बाबा मेरे बाबा मेरे बाबा शिव बाबा से मेरा मिलन हो गया शिव बाबा से मेरा मिलन हो गया जब संसार प्रचंड तूफान का रूप धारण कर ले तब सर्वोत्तम आश्रैस्थल इश्वर की गोद है जैसे बच्चा मा की गोद में सुरक्षत महसूस करता है ऐसे ही परमात्मा मा की गोद एक सुरक्षत स्थान है आजब सभी स्थान की तुम्हामारे थे प्रभूजी तुम्हामारे हों तुम हमारे ही रहोगे ओ मेरे प्रियतम तुम हमारे थे प्रभुजी तुम हमारे हो तुम हमारे ही रहोगे ओ मेरे प्रियतम हम तुम्हारे थे प्रभुजी हम तुम्हारे है हम तुम्हारे ही रहेंगे ओ मेरे प्रियतम हम तुम्हारे थे प्रभुजी हम तुम्हारे है हम तुम्हारे ही रहेंगे ओ मेरे प्रियतम हम तुम्हारे ही रहे है नंद दुलारे कोई नमीत हमारो किसके द्वारे जाए पुकारो और न कोई सहारो अब तो आके बाह पकड़ो ओ मेरे पुकारो तुम हमारे थे प्रभूजी तुम हमारे हो तुम हमारे ही रहोगी ओ मेरे प्रियादम हम तुम्हारे थे प्रभूजी हम तुम्हारे हैं हम तुम्हारे ही रहेगी ओ मेरे प्रियादम तुम्हारे थे रहे प्रियादम तेरे कारण सब जग छोड़ा तुम संगनाता जोड़ा एक बार प्रभू बस ये कह दो तु मेरा मैं तेरा साची प्रीत की रीत निभादो ओ मेरे प्रियादम तुम्हारे थे प्रभूजी तुम्हारे हो तुम्हारे ही रहोगी ओ मेरे प्रियादम हम तुम्हारे थे प्रभूजी हम तुम्हारे है हम तुम्हारे ही रहेगी ओ मेरे प्रियादम हम तुम्हारे ही तुम्हारे प्रियादम ती सुनली जो ओ ब्रजराज दुलारे आखरियास यही जीवन की पूरण करना प्यारे एक बार ही जैसे लगा लो ओ मेरे प्रियतम तुम्हारे थे प्रभूजी तुम्हारे हो तुम्हारे ही रहोगी ओ मेरे प्रियतम हम तुम्हारे थे प्रभूजी हम तुम्हारे है हम तुम्हारे ही रहेंगी ओ मेरे प्रियतम तुम्हारे थे प्रभूजी तुम्हारे हो तुम्हारे ही रहोगी ओ मेरे प्रियतम तुम्हारे ही रहोगी ओ मेरे प्रियतम सुभा सवेरे ले कर तेरा नाम प्रभू करते है हम शुरू आज का काम प्रभू सुभा सवेरे ले कर तेरा नाम प्रभू करते है हम शुरू आज का काम प्रभू करते है हम शुरू आज का काम प्रभू शुद्ध भाव से तेरा ध्यान लगाए हम विद्या का वर्दान तुम ही से पाए हम शुद्ध भाव से तेरा ध्यान लगाए हम विद्या का वर्दान तुम ही से पाए हम हाँ विद्या का वर्दान तुम ही से पाए हम तुम ही से है आगास तुम ही अंजाम प्रभू करते हैं हम शुरु आज का काम प्रभू सुभा सवेरे ले कर तेरा नाम प्रभू करते हैं हम शुरू आज का काम प्रभू गुर्मों का सतकारत भी ना भूले हम इतना बने महान गगन को छूले हम हाँ इतना बने महान गगन को छूले हम हाँ इतना बने महान गगन को छूले हम तुम ही से हैं हर सुभा तुम ही से शाम ब्रभू करते हैं हम शुरू आज का काम प्रभू सुभा सबेरे ले कर तेरा नाम प्रभू करते हैं हम शुरू आज का काम प्रभू करते हैं हम शुरू आज का काम प्रभू करते हैं हम शुरू आज का काम प्रभू करते हैं हम शुरू करते हैं हम शुरू आरे तोड़े राई दर्मस्य आटानामदर्मस्य यदात्मानाम स्रजाम्याहं परित्रानाय साधूनाम विनाशायच दुष्कृताम विनाशायच खर्म संस्था अपनार थाया संभवामी युगे-जुगे-जुगे-जुगे-जुगे-जुगे-जुगे-जुगे-जुगे-जुगे-जुगे-जुगे-जुगे-जुगे-जुगे-जुगे-जुगे-जुगे-जुगे-जुगे-जुगे-जुगे-जुगे-जुगे-जुगे-जुगे-जुगे-जुगे अत्मा रचाईता हैं, दाता विधाता हैं, उन्हें किसी प्रकार का त्याग नहीं करना पड़ता, क्यूंकि वे कर्म और कर्म भल से परे हैं, बर्तमान में निर्मान होकर, निस्वार्थ भाव से वे हमारी सेवा कर रहे हैं, यदि हमें यह याद रहे, तो हमारे कर्म श्रिष्ठ हो जाएंगे, और फिर हमारे लिए कर्म भल का त्याग करते हुए, उच्च कोटी के कर्मों में लग जाना, और आगे बढ़ना सहज हो जाएगा, ओम शान्ति कर्मक्षेत्र, मानों जीवन का एक अभिभाज अंग है, परमात्म, गीताग्यान दाता, इस कर्मक्षेत्र में कर्म और फल के चकर में कभी नहीं आती, ना करोति, ना लिपना, मैं करता भी नहीं हूँ, उसमें लिपायमान भी नहीं होता, ये भगवान की वारी है, फिर भी ग्यानका सागर सरवग्य गीता ग्यानदाता परमात्माने इतनी गहराई से इतनी बारीकी से इतनी सुक्ष्मता से कर्म और कर्म अफल की बातें और कैसा कर्म करना चाहिए कैसा नहीं करना चाहिए बर्तमान भूत भविशत के लिए जो मार्गदर्शन दिया है, सच में अवर्ननी है, इतना ओंचा, इतना श्रेष्ट मार्गदर्शन भगवान ही दे सकता है। इसलिए तो मनुष्यात्माओं को गल्तिया कहा होती है और गल्तियों को सुधारने के लिए क्या करना चाहिए। निराश होके हताश होके फीक है न अभी कुछ करने का रहा ही नहीं है मैं सन्यास लेने की सूछते हैं लेकिन भगवान केता है यहां पर इतनी स्पष्टता से कि साधना तो हर किसी को करना है अपको सन्यासी बनना है यह ग्रहस्ति रहकर कर्म फलत्याग करते हुए कमल फूल के समान जीना है दोनों तरफ करम तो करम ही है करना ही है लेकिन कर्म करते हुए हमारे मन के भाव कैसे होनी चाहिए ये भगवान बहुत अच्छी तरह से समझाते हैं कई बार हम बहुत हलके से ले लेते हैं भगवान की बातों को तब हम परेशानी में आ जाते ऐसी एक घटना है एक राजा के दरबार में एक विदूशक रा करता था विदूशक माना आप सभी को पता है हसापे रहते हैं हसी हसी में उसने एक दिन कह दिया कि राज्य की जो मंत्री है उनका दो दिन में बुत्य हो जाए हसी हसी में कह दिया वो तो कोई जोतिशी नहीं था फिर भी इसने कह दिया वो इतिफाक कहे दो दिन के बाद गोड़े से गिरके मंत्री की बृत्य हो गई यह देखकर राजा ह्यान रहे गया राजा ने सूचा कि शायद विदुश्यक है वह विश्य जानता है शिलिए विदुश्यक को कैद किया गया और राज़दरबार में पेश किया गया और राजा इतना नाराज था, तेरे को जब पता था ये दो दिन के बाद मरने वाला है, तो तुने इसे मरने कैसे दिया, ये विदूशिक तो हैराम था, क्योंकि यूँ ही कह दिया था इसने, कोई जिम्मेवारी की बात नहीं थी, हसने हसाने के लिए, प्राण संकत में कि तु ये बता, तेरे मृत्य कब होगी, दूसरों के तो बता रहा, तेरे मृत्य कब होगी बता, तब सोच में पड़िया है विदूशक, तुर भी जवाब तो देना था, तो देखिए, कर्म से हताश निराश ना होते हुए, अपनी जो विदूशिक्ता है, उसी को जारी रखते हुए, उसने कहा, महाराज, आपके मृत्य के दो दीन पहले मेरे मृत्य हो जाएगा, जो राजा ने सोचा था, इसको मृतिदन दूगा, उसे न, एकदम से, मालो किसी ने थप्ण मार दिया, अगर इसको आज मैं मार दूँगा, यह मृतिदन दे दूगा, तो दो द इसके कारण उसको छूटते हैं ऐसे एक घटना हम कहानियों में पढ़ते हैं सुनते हैं यह नहीं कि यह सच है या नहीं है ऐसी बात नहीं है लेकिन इससे एक सीख हमें जरूर मिलते हैं कभी भी जिन्दगी की रास्ते में कुछ उल्जन आये तो हताश निराश नकी होना चाह कि और यह तो सभी को पता है जो ताला बनाता है वो जरूर बनाता है इसलिए जो हम कर्म करते हैं यहां पर अभी हम जो सुन ने än रहे है कर्म फल त्याग ठेस्ट आग जो हैं त्याग में तीन वैराईटी बताओंगा दूसरे शलोक में इस अध्याई में भगवार्वार न यहां भी कर्म फलत्याग की या त्याग की तीन स्टेप्स में भगवान हमें समझा रहे हैं। वैसे भी हमने सुना था एक नियत कर्म एक उर्काम्य कर्म और एक है नईमेतिक कर्म। वैसे हमने सुना था महात्याग, सर्वस्वत्याग और सर्वामशत्याग की भी बाते सुने थे यहां जो शास्त्रों के अनुसार जो कहा गया है नियत कर्म माना जो जिस घराने में जनम लिया है उसके कुछ फिक्स नियत कर्म होते है जैसे कि कोई क्रुशिक है, उसका नियत कर्म होता है क्रुशी देखना, पेड़ पौदे संभालना, अना जुडाना, उसके साथ जुड़े हुए अशुधन को संभालना, घर चलाना, इस सब नियत कर्म है. अगर मोह वश्य होके हम नियत कर्म को छोड़ देते हैं, तो इसे तामसी को त्याग का जाता है। त्योव तामस कर्म फलत्याग कहला है। अभी शुरू तामस कर्म फलत्याग से बुड़े है। जो नियत कर्म है, आज केल हम देख रहे हैं, मोह के कारण, बहुत सारे लोग अपने नियत कर्म से मोह फेर रहे हैं। है ना, बच्चे बड़े हो गए, विदेशों में पैसे कमा रहे हैं। बच्चों को खेती बाड़ी करना, हाथ मैला करना अच्छा नहीं लगता। बेटी बहुए, स्पा में जाती है, हाथ नरम नरम रखना चाहती है, काम नहीं कर सकती है। तो बच्चों के मोह में आकर बहुत सारे लोग केती बाड़ी को छोड़ते हैं। शेहरों में जाके बस रहे हैं। यसे क्या हो गया है? हम जो देख रहे हैं, शेहर बरते जा रहे हैं। अन्ड की कमी हो रही है, अन्ड बाहर से मंगाना पड़ रहा है, जो बहुत कीमती भी हो रहा है। उसलिए भगवान कहते हैं, मोह के कारा है। नियत कर्म का त्याग मत, सन्यास मत, अगर ऐसे करोगे, तो ये तामस त्याग कह रहे हैं। तो दुनिया में जो हम त्याग देख रहे हैं, हम सुनते हैं कि पहले जमाना था कि बड़ों की बात बच्चे सुनते थे, आज जमाना है बच्चों की बात बड़े सुन रहे हैं, क्योंकि बहुत गहरी मोग का ये जो जाल है, इसमें फसे रहे हैं, जिसके कारण भले वो त्य त्याग कर भी रहे हैं लेकिन त्याग का कोई भी फल नहीं मिल रहा है क्योंकि वह तामसित त्याग हुए हम अपने आपको चेक करें जैसे कि हम कई बार सोचते हैं हमें कहीं जाना है इसलिए हम अमृत वेले ब्रामे में उपते हैं जो नींद का त्याग हमने किया इसको सत्वी को त्याग करेंगे ट्रेन पकड़ने की फ्लाइट पकड़ने की ज़रूरत थी इसलिए हमने त्याग किया यहां स्वार खा गया अमृत्वेले का आनंद लेने के लिए नहीं, परमात्मा से बात करने के लिए नहीं हमने टिकेट लिया हुआ है अगर नहीं जगेंगे तो पैसा खराब हो जाएगा इससे देखे छोटी छोटी बातों में त्याग तो हम कर रहे हैं लेकिन जब सवेरे उठकर भगवान को याद करने की बात आती है तब हम कहते हैं नहीं हमसे यह नहीं सकता लेकिन आज किल के बच्चों को हम देख रहे हैं रात भर ड्यूटी करेंगे जाग के कितने भी उनके लिए हैंगोवर होता हो लेकिन करेंगे अपने लिए पर्मात्मा को याद करने के लिए थोड़ा जागो कहेंगे नहीं हमसे नहीं हो सकता है एक ही दिन तो मिला है आज हमें अच्छी तरह से सोने हैं मतलब हर चीज हम लाभनाष्ट के हिसाब से मोह मम्ता के आधार से स्वार्थ की आधार से जो करते जाने है इससे फाइदा कुछ नहीं हो रहा है और मनुश्यात्मा दुखी होते जाए और दूसरा जो त्याग भगवान ने पताया जो राजसी के त्याग है कर्म करने से दुख होगा ऐसे कर्म का ही त्याग कर देते हैं इसको राजसी त्याग केते हैं इसका कोई फल नहीं हो पर एक साब कोई तीवी की दारवाही के लिए हम पूजा पाट करने से मुख मोड देते हैं नहीं एक जरूरी न्यूस आ रहा है उक्रेयन का न्यूस है या कुछ है मुझे देखना है अगर तुम नहीं देखोगे तो वहां पर न दुनिया आश होने वाली तो नहीं है लेकिन हमने उसको इंपोर्टेंस इतना दिया अग्वार ने कहाना यग्यत अपरदान का त्याग मत करो कर्म करते रहो ऐसे अगर तामसिकता से करते हैं राजसिकता से करते हैं ऐसे करम का फल तो कभी नहीं में नहीं होता है कितने स्पष्टता सब्सक्राइब तो सोचे आजकल हम किस लिए त्याग कर रहे हैं फल की चासे ही तो त्याग कर रहे है इसलिए तो फल त्याग करते भी भी फल का अनुभव नहीं होता है खुशी के अनुभुती नहीं होती है और आगे चलकर जो तीसरा त्याग बताया गय मतलब कर्म का त्याग नहीं करो लेकिन भुगवान क्या कहते हैं नियत कर्म करते रहो और अच्छी भावना से करते रहो फल के इच्छा का त्याग कर दो इसे साथ्वी को त्याग कहते हैं त्याग की तीन परिभाशाएं हो गए नियत कर्म को छोड़ना ने चुलिए आज कि देखिए नियत कर्म करने की क्या विडम बनाएं भूड़े लिए हैं हम घर में जाड़ पोचा नहीं लगाना चाहत तो फोचे वाले को जारू वाले को रख देते और शरीर में एक्सर新聞 करें समझ जाए हम पीन करते हैं उसके लिए हम जीम जाते हैं योगा कलास क्रते हैं तानी क्या क्या करते हैं जो पहले जमाने में कुभी नहीं हुआ करता है, आज पूरा है, जब जीबरस से थोड़ा सा संभल के रहना चाहिए था, तब संभलते नहीं है, बाद में जब मोटा पा आ जाता है, तो पता नहीं, ये डाइट, वो डाइट, ऐसी, इसमें पैसे भी बरबाद, समय भी बरबा करे रहे हैं कि सहुलियत जो मिल रही है, उसका उपयोग ना लीजिए, जैसे कि कोई से पानी निकालना, आजकल कौन निकालता है, पंप लगा देता है, ठीक है, लेकिन, पेड़ पौदे को पानी दे सकते हैं, घर की सफाय कर सकते हैं, खुद अपने हाथों से, खुद काम क करने से जो खुशी मिलती है न, वो कामवालों से काम कराने से नहीं है, अटलिस रोज नहीं तो सहिव हफते में एक बार तो किया किजिए, अपने जो डूटी से, हमने ऐसे बहुतों को देखा है, बड़े-बड़े आओधे पे रहने माले, जब बीज बोने का सीजन आता है न, चुटिली के आजाते हैं, अपने खेतियों में काम करते हैं, कहते हैं अपने खेतियों में काम करने का मजा ही कुछ अलग है, इसलिए भगवान कहते हैं कर्म त्याग नहीं करो, कर्म फल का त्याग करो, वो भी राजिसिक और कामसिक्ता से नहीं सत्विक त्याग करो, ज सब समझ जाएं आजकल हम देख रहे हैं मानसिक सुख शान्ती पाने के लिए कोई तो सन्यास ले रहे हैं कोई तो इधर उधर मठ आश्रूम में अपने आपको जॉइन पुरा रहे हैं लेकिन शान्ती तो अधूरी ही रहती है उसे घटना याद आती है स्वामी विकानन जी से एक विक्ति पूछता है शान्ती कैसे बिलेगी मुष्णी मैंने बहुत कुछ किया एक या वो किया तुझा पार्थ किया मुझे शान्ती नहीं आए विकानन जी कहते है सबसे अच्छा विधान है अंदर की शान्ती को अनुफ़कर निता वो है सेवा भाव जितना सेवा करते जाओगी खुद भी खुश रहोगी दूसरों को भी खुश करोगी सेवा वो चीज़ है जिसमें कोई फल किया कांक्षा करती है सेवा में कई प्रकार की सेवा यह है ज्यान देना भी एक सेवा है गुण देना एक सेवा है भुके को खाना खिलाना भी एक सेवा है अनपड को पढ़ाना भी सेवा है, बीमार के लिए इतना सा सहयोग दे देना भी सेवा है, आप बच्पन याद किजिए, बच्पन में हम लोग क्या करते थे, एक थोड़ी सी छोटी सी कोई चीज मिल गई, या आमला मिल गई, या कैरी मिल गई, तो हम कपड़े में लपेट के उसे काटके, या दांच से ही काटके, चार लोग मिल के खाते, तो कितना मज़ा आता था उसमें, अभी तो हम करीं सकते हैं, आमले कूल या कहने, कितना भी चाहें, लोग गई, ग्रामें ख़री सकते, लेकिन वो मज़ा नहीं है, जो मिल बाटके, खुशी-खुशी से काने ह कोई स्वार्थ नहीं है उसमें, इसलिए भगवान भी कहते हैं, जो सेवा भाव हमारे अंदर हो, सबका भला हो, सबका कल्यार हो, श्लोक तो बहुत कहते हैं, सर्वे भवन्त सुखिनाहा, सर्वे संतु निरामया, सर्वे बद्राण पश्शंतु, माकका शिंदुख भगव यह कहते हैं, सभी की भलाई हो, लेकिन मन क्या कहता है, श्लोक उचारते समय, सब की भलाई हो पहले मेरी हो, एक थोड़ा सा जो स्वार्थ जागता है, जिसके कारण हम बहुत सारे प्राप्तियों से वंचित रह जाता है, पर आपको पता है, हमारे जाने के बाद, हमने जो स वार्थ से कमाया, वो कोई याद नहीं करेगा, ऐसे लोगों को कोई याद में रखते हैं, लेकिन जिनोंने सेवा किया हो, बुलाई नहीं बुला जाता हो, तो स्थाई कौन सा है, सेवा भाव, और इसी सी दुआएं भी कमाते हैं, इसी से शांती भी प्राप्ति हो जाती है इसी के कारण अंदर उन्हीं खुशी भी प्राप्त हो जाती है, इसलिए भगवान कह रहे है, सन्यास उसे श्रेष्ट है कर्मफल अत्यागा, और कर्मफल अत्याग में भी सात्विक कर्मफल अत्यागे नहीं वो श्रेष्ट है, फिर से हम यहाँ यह स्पश्च करेंगे, भ प्रतिस्वरू पे परमधाम निमासी है, बच्चों के खाती राया हुआ है, सिलिए उसे देख कर कितनी निस्पृता से, निश्कल्म श्रीती से, निस्वार्च रीती से वो हमारी सेवा करना है, अगर यह याद रहो, तो हमारे कर्म श्रेष्ट भी हो जाएंगे, और कर्म फलत्याग करते हुए कदम आगे बढ़ाना और उच्च कोटी के कर्म में लग जाना यह आसारूट, इसके लिए एक बहुत सुप्रसी बात है, तलाब की पाने हम तलाब में ही वापस डाल रहे हैं, तो हमारे घमन के इस बात की दिया भगवान ने, उसी का दिया हुआ हम कि किया, यह कहां से आदिया, पिछले एपिसोर्स में हमने सुना भी था, त्याग की परिवाशा शुरू होती है, मैं, मैं, मैं के त्याग से, मैं पन का त्याग की, आपको लगेगा थोड़ा मुश्किल है, लेकिन फोड़ा सा अध्यात्मिक विधान से सोचेंगे, मैं और मे एवन के हर स्टेप में हमें अपने करम करते हुए, करम पर अटेंशन रखना, बहुत जरूरी है, चोटे पन से, बचपन से अगर यह सिखाया जाए, फल की इच्छा नहीं रखो, अच्छा पढ़ाई करो, आंक मिल जाएंगे, अंक के लिए पढ़ाई में करो, ऐसे जब प करते जाएंगे, विक्ति भद कमाएगा, लेकिन विक्तित्व आधा अधूरासा हो जाएगा, जो हम देख रहे हैं, अंदर से ताकतवाल नहीं, पूरी सहत तरह से खुपला होगा, आज की जनरेशन में हम यह खुपला पन बहुत ज्यादा देख रहे हैं, ताकि उनके लेकिन करतविकी और किसी की अटेंशन जाएने रहा है, इसलिए भदवान की यह कहना कि कर्मों फलत याग में भी सात्वी कता हो, तभी दुनिया में कुछ बदलाव हम देख सकते हैं, और यह आशा हम ज़रूर कर सकते हैं, हमारे सत्कर्मों के फलस्वरू भी दुनिया ज्यान सागर परमात्मा ने इस गीता ज्यान के माध्यम से हम आत्माओं को करम और करम फल का अवर्णनिय मार्ग दर्शन दिया है, करम शेत्र मानव जीवन का एक अविभाज्य अंग है, इसलिए करम का त्याग करना असंभव है, अपेतु हमें करम फल का त्याग करना है, भगवान हमें करम फल त्याग के तीन प्रकार समझा रहे हैं। यदि मोहो के कारण हमने नियत करम या करम फल का परित्याग किया, सन्यास किया, तो वर तामस करम फल त्याग कहलाएगा। दूसरा जो त्याग भगवान ने बताया वर राजसिक त्याग है। यह करम करने से हमें दुख होगा. ऐसा सोच कर करम का जो त्याग कर देते हैं, इसको राजसिक त्याग कहते हैं और इसका कोई फल नहीं मिलता. भगवान कहते हैं नियत करम करते रहो और अच्छी भावना से करते रहो भल की इच्छा का त्याग कर दो इसे सात्विक त्याग कहते हैं हम करम करते रहें क्योंकि सन्याज से स्रेष्ठ है करम फल त्याग और इसमें ही सात्विक त्याग स्रेष्ठ है इसलिए करम फल प्याग जब सात्विक होगा तभी इस दुनिया में कुछ सात्विक बदलाव देख सकते हैं और हम यह आशा कर सकते हैं कि हमारे सत कर्मों के फल स्वरूपी यह दुनिया भविश्य में स्वर्ग बन जाएगी ओम शान्ति मेरा आपकी कृपा से सब काम हो रहा है मेरा आपकी कृपा से सब काम हो रहा है मेरा आपकी कृपा से सब काम हो रहा है मेरा आपकी एक पासे सब काम हो रहा है करते हो तुम शिव बाबा मेरा नाम हो रहा है करते हो तुम शिव बाबा मेरा नाम हो रहा है मेरा आपकी एक पासे सब काम हो रहा है पतवार के बिना ही मेरी नाम चल रही है है पतवार के बिना ही मेरी नाम चल रही है हैरान है जमाना मन्जिर भी मिर रही है करता नहीं मैं कुछ भी सब काम हो रहा है करता नहीं मैं कुछ भी सब काम हो रहा है करते हो तुम शिव बाबा मेरा नाम हो रहा है मेरा आपकी कृपा से सब काम हो रहा है मगर सने नीध पसा तुम साथ हो जो मेरे किस चीज की कमी है किस और चीज की अब दरकार ही नहीं है किस और चीज की अब दरकार ही नहीं है तेरे साथ से गुलाम ब बुलपाम हो रहा है करते हो तुम शिव बाबा मेरा नाम हो रहा है करते हो तुम शिव बाबा मेरा नाम हो रहा है मेरा आपकी करपा से सब काम हो रहा है करते है मैं तो नहीं मैं तो नहीं हूँ काविन तेरा पार केसे पाव। तूटी हुई वाड़ी से गुण गान केसे गाव। तूटी हुई वाड़ी से गुण गान केसे गाव। तेरी प्रेरणा से ही सब ये कमाल हो रहा है। तेरी प्रेरणा से ही सब ये कमाल हो रहा है। करते हो तुम शिव बाबा मेरा नाम हो रहा है। करते हो तुम शिव बाबा मेरा नाम हो रहा है। मेरा आपकी क्रपासे सब काम हो रहा है। मेरा आपकी क्रपासे सब काम हो रहा है। समाधान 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 समस्या से उभरना अगर चाहे इंसान स्वयम के संग सर्व का वो दिल से करे सन्मान कहता है ये समाधान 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 समस्या से उभरना अगर चाहे इंसान स्वयम के संग सर्व का वो दिल से करे सन्मान कहता है ये समाधान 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 तनाव बन मुटाव की अगन से स्वयं तू संभले थैसी मेशा दूरिया दरारे मिटाए मन से जीवन बन जाएगा खुशियों की खान कहता है ये समाधान, समाधान, समाधान नमस्कार आदाव सश्यकाल मित्रों स्वागत है एक बार पुना आप सभी का समाधान कारिक्रम में पित्रों शास्त्रों में एक बहुत ही सुन्दर सी कथा आती है कि भगवान एक बार भोजन कर रहे थे भगवती उन्हें भोजन करा रही थी, परोस रही थी अचानक भगवान जी उठे बहुत ही व्यग्र हो गये और भागे दर्वाजे की ओर, बहुत तेजी से भागे भोजन छोड़ करके दर्वाजे से जब बाहर निकले वो उसके बाद थोड़ी देर के बाद फिर से उदास हो करके वापस लोट आया और बैट करके भोजन करने लगे भगवती जी ने पूछा उनसे कि आप इतनी व्यग्रता से उठकर की इतनी तेजी से क्यों भागे तो उन्होंने कहा कि हमारी राजधानी से एक फकीर गुजर रहा है वो मेरे ही भजन गा रहा है, गीद गा रहा है, एक तारा लेकर के गुन-गुना रहा है मेरा स्मरण करते वे जा रहा है लेकिन लोग उसे पागल समझ रहे हैं और उस पे पत्थर फेक रहे हैं पत्थर नहीं लग रहा था लेकिन एक पत्थर उसे लग गया जिससे कि उसके इसीर से खून के जो बूंध है वो गिरने लगे तो मैं बहुत व्यग्र हो गया और उसे बचाने के लिए मैं तेजी से भागा लगवती जी ने पूछा फिर आप उदासों के वापस क्यों आ गया तो उन्हों नहीं कहा कि अब तक तो वो मेरा स्मरण कर रहा था मेरे ही गीद गा रहा था लोगों की बातों पे ध्यान नहीं दे रहा था लेकिन जैसे ही मैं बाहर निकला उसे बचाने के लिए जब मैं जा रहा था तो मैंने देखा कि वो अपना एक तारा फेक के उसने भी पत्थर उठा लिया और लोगों के पीछे भागने लगा तब मुझे लगा कि अब इसने खुद ही ठान लिया है कि मैं ही नि ठोड़ जाती है कि हमें क्या करना चाहिए क्या नहीं करना चाहिए आस्था और विश्वास हमें कैसे बना के रखना चाहिए सच में बहुत सारी चीज़ें हैं जो मैं ब्रताजी से चाहूंगा कि आज के संदर प्रसंग के सांथ शुरबात करो आए पहले उनका भी नंदन क जरते हैं और सानधानकारिक्रम के शुरुबात करते हैं प्रताजी आपका बहुत-बहुत स्वागत अधिन अदन है ये जो एक प्रेरक्षि काथा है मन में मेरे तो बहुत सारे प्रश्ण उठे लोगों के भी मन में उठते होंगे एक प्रश्ण आता है कि हम कब तक वैसे इंतजार करें क्योंकि व्यक्ति इंतजार करता है कि हां इश्वर की मदद मिलेगी लेकिन यदि उधर से देर हो रही हो तो व्यक्ति खुद ही पत्थर उठा लेता है। प्रेम एक अलग चीज है और भगवान से शक्तियां लेना एक दूसरी चीज है। अगर उसके पास शक्तियां भी हो तो शक्तियों के वाइब्रेशन्स चार ओर फैलेंगे और उसके पास सद विवेक भी हो तो लोगों को वो पागल नजर ही नहीं आएगा। तो हमें अपनी भक्ति के साथ अपने प्रभू प्रेम के साथ श्रेश्ट विवेक और शक्तियों को भी सनलगन अवस्य कर लेना चाहिए। जहां केवल प्रेम प्रेम है। वह ऐसे होता है जदके आजकल का फ्रेम रावटका देता है। और परिनाम ऐसा खराब कर देता है कि कई लोग का तो जीवन ही भीगड़ जाता है। तो अकेला प्रेम नहीं स्रेश्ट विवेक की भी बहुत जरूरत है। जैसे मैंने तीसे चीज कही शक्तिसाली बनना। उसके वाइब्रेसंस ऐसे फेलेंगे। वो हमारे चार और ऐसा ओरा क्रियेट करेंगे। कि कोई पत्थर मानने का संकल भी नहीं करेगा। अगर मार भी दिया तो कोई हानी पहुचेगी नहीं तो हमें पत्थर उठाने की भी आवश्चकता नहीं पड़ेगी। तो कि भगवान हमें दिखाई तो नहीं देगा और उसकी आवाज भी नहीं आएगी कि ठहरो तुमें पत्थर उठाने की ज़रूट नहीं मैं आ रहा हूं यह तो नहीं होगा। तो मन उसका धेरिये टूट सकता है और वो इसको छोड़ भी सकता है कि भगवान तो मदद करते नहीं छोड़ो अपना ही उठाओ जरा कुछ अपना ही करो। इसलिए इसकी बहुत जरूरत है लेकिन जिनके पास स्रेष्ट विवेक है स्रेष्ट विवेक मैं यहां कहूंगा इस्वरिये ग्यान है। वो इस बात को बहुत अच्छी तरह जानते हैं कि उसमें विश्वास रखने से विश्वास ऐसा हो जिसमें एक परसेंट भी डाउट नहों लगातार उसकी मदद हमें मिलती रहेगी। बहुत चीजें तो ऐसी होगी ऐसी सिच्वेशन ही पर आप पैदा नहीं होगी। और होगी भी अवस्य तो सहज उनकी समाधान उसका निराकरन मिलता रहेगा। इसलिए यहां इन तीनों चीजों की बहुत आवज सकता है। प्रते जी प्रेम योग क्या संपूर्ण योग नहीं है यदि हम प्रेम में डूबे है इश्वर के तो क्या हमारे विवेक में एक कहें कि गहराई नहीं आएगी या जिस शक्ति की आप बात कर रहे हैं वो शक्ति हमें केवल प्रेम से प्राप्त नहीं होगी। देखिए, थोड़ी होगी, no doubt, प्रेम में भी बल है, और विवेक का पतन नहीं होगा, लेकिन विवेक में व्रद्धी बहुत धीमी गती से होगी, जिसको मनुथ बहुत कम समझ पाएगा, लेकिन अगर हमारा पूरा बुद्धियोग सर्व सक्तिवान से जोड़ जाय राजयो तो उससे जो विवेक बढ़ेगा, वो अलग ही चीज होगी, तो तीनों चीजों को हमें साथ-साथ लेकर चलना चाहिए, हमारे परमात्मा के संबंद में प्रेम तो प्रथम चीज है, लेकिन विवेक को बढ़ाना ये उसकी इंपोर्टेंट उपलब्धी है, और सक्ति-साल योग की स्थिति के द्वारा हम सक्तियां प्राप्ट करें, इसका एक अलग महत्व है, इससे हमारे विकरम विनास होंगे, मुख्य चीज है, और हम में ताकत आएगी माया विकारों से लड़ने की, परिस्थितियों से लड़ने की. प्रतेजी जैसे आपने कहा था, ये बहुत ही गहन सा विशय है, व्यक्ति एक सामानने व्यक्ति, चली ये तो इश्वर प्रेमी था, ये भी नहीं समझ पाया कि इश्वर शैदार है मेरी मदद करने के लिए, उसकी मदद को कैसे समझा जाए एक बात, और ये सामाननने व्य लेकिन मैं उसे ले नहीं पा रहा हूं, समझ नहीं पा रहा हूं और मैं स्वयम उतावला हो जाता हूं। रक्षा के लिए भी तयार होना चाहिए, सोमनात पर जब अटेक हुआ, तो हम लोग बच्पन से सुना करते थे, क्या सकते है, क्या नहीं है, क्योंकि हवा में जूलता था वीच वीच में, तो भगतों ने सोचा था कि भगवान की इतनी महिमा, इतनी उसकी सक्ती है, क्या सिवलिंग उपर आता है, तो वो अपने इस मूर्ती को अवस्य स्वय में वचा लेगा, हमें कुछ करने की जूरत नहीं, तो देखिए, उन्होंन उसकी सुरक्षा की जिमिलारी हमें दी है, अपना इस सिवलिंग हमारे आतों में सौंपा है, तो वीवेक उनको कुछ और करने के लिए बात दे करता, वो उसे कहीं चुपा भी सकते थे, ले जाकर, तो इसलिए इन दोनों चीजों की आवश्यक्ता होती, आत्मरक्षा करना अपनुसका परमकर्तव है, और यदि दोनों को जोड़ दें कि परमात्मा में विश्वास रखते हुए आत्मरक्षा करें, तो आत्मरक्षा संपोर्ण हो जाएगी है, जी जी भक्ती मार्ग में जितने भी भक्त दिखाएगा हैं ब्रता जी, वो ऐसे ही दीन ही अवस्था म या फिर ऐसे जिनको लोगों को लगता था कि यह तो समाज से कटे हुए हैं, जैसे बिलकुल ही विरक्त से स्थिती में, जिसको देखके व्यक्ती लगता था कि शायद ऐसा हम नहीं कर पाएंगे, तो क्या भक्ती हमें ऐसी स्थिती में ले जाती है, जहां हम बिलकुल संसार से अलग हो जाते हैं विरक्त हो जाते हैं या ऐसे ही रहते हैं जिससे लगता है कि नहीं इन्हें समाच से जैसे कुछ लेरा देना नहीं है यह वैलेंस की बहुत बड़ी कमी है और जैसे हमारे यहां है देखे लोग रस्त में रहते हैं अमना करिये विवार करते हैं योग साध व्योग के यह दिद्र आने से प्रच्छों जुधें क्योंकि करम भी मनुसके लिए परमावश्चक है और प्रभु प्रेम थे प्रयूँक्रों लगती उसको बिल्कुल ब्लेड उबेगा, उसको एकागरता होगी नहीं, वो योग अभ्यास नहीं कर पाएगा, और प्रभु प्रेम तो छोड़ो वो अपने से प्रेम नहीं कर पाएगा, इसलिए जैसा भक्ति में कुछ जगे दिखाया है, कि लोग शिरकर्ष्ण के प्यार में दी इस्तिती में रहने लगे, लेकिन एक ऐसा सीन सामने आया, जो उसमें भात भरा और वो शिरकर्ष्ण ने कैसे उसका संबन किया, तो अब उसकी जजेकार हुई, लेकिन ये सब के साथ तो नहीं होता है, इसलिए हमें उन्हें भक्ति में ज्ञान योग के मार्ग पे चलते तो बहुत सुन्दर संतुलन की ज़रत है, तो कि सारा संसार तो ऐसा नहीं हो सकता न, ये बिलकुल संभवी है, इसलिए हमें एक ऐसा मार्ग निकालना होता है, जिसमें संतुलन हो, हम प्रभु प्रेम में मगन भी रहें और अपने कारियों को सफल भी करें, बिलकुन, बिल हमारे लिए सोचने का विकार, ये तुमारे जीवन की सारी जिम्मेवारी मेरी हो जाती है, तो ऐसे में व्यक्ति किस रूप में इसे समझ पाए, क्योंकि उसे कर्म भी करना है, और साथ ही इश्वर पे आस्था रखा है, तो इसे कून रूप में कैसे समझा जाए, देखिए और उसके भरो से इंतजार करें कि ये ठीक हो जाएगी, दूसरा उसने ही हमें स्रेष्ट विवेक और शक्तियां भी दी हैं, ताकि इन दोनों के बल से हम उस समस्या को समात करें, अब इन दोनों को हम जोड़ दें, करना हमें ही चाहिए, च्योंकि प्रोब्लम हमने इसलिए खुद परियासरत हो जाएं, अपने सद विवेक का परियोग करें, कि हमें समस्या को कैसे हल करना, किसकी मदद चाहिए तो मदद लें, योग के बल से अपनी सक्तियों को बढ़ाएं ताकि समस्या हम पर हावी न हो जाए, ऐसे ने उठते बैठते खाते पीते समस्य हमारे अंतर मन में विष्रन करती रहें और हम परिशान रहने लगें, और साथ-साथ परमात्मा में विश्वास कि वो हमें मदद कर रहा है, और ये समस्या अवस्य समाप्त हो जाएगी, और इसमें उसका ही ये मावाख्व हम याद करें, एक कदम तुम बढ़ो, तो सो कदम मैं बढ़ोंगा, लेकिन एक कदम हमें अवस्य बढ़ना होगा, हम सोचें कि हम वहीं के महीं रह जाएं, निश्क्रिये रहें, और परमात्मा सब कुछ कर देगा, ये नहीं होगा, क्योंकि वो अपनी संतानों को ऐसा निश्क्रिये बनाना ही नहीं चाहता, वो तो उन्हें मैं जोक देता है, जाओ, सक्तिसाली बनो, बचवाग से कैसे तुम्हें निकलना है, और यही तरीका है, एक अच्छी लीडर निर्मान करने का, एक मापाप अपने बच्चों को सुक्स विदा में रखें, जीवन बर, एसी, गड़ों पर, महीं ए स्कूल में पढ़ाने लग यह, उसका जादा महत्तर है, बलकल, बलकल, मतलब यहीं बात हो गए, कि सोना आग में ही, निकरता है, इसलिए परमात्मा भी यदि विपत्यां बेजते हैं, तो हमें निकहारना चाहते हैं, हमें शक्तिशाली बनाना चाहते हैं, परते जी चलीए, इसी सुन्दर बात के आज के जो मेल साएं हैं मैं उनके और लिए चलता हूँ संतूश जी ने पहला मेल भेजाए ब्रता जी और ये कहते हैं कि दुनिया के महाविनाश के बाद सारी आत्माय धर्मराज से अपने विकर्मों का दंड भोगने के बाद परमधाम में निश्क्री अवस्था में रहती हैं तो मेरा सवाल ये है कि जब सारी आत्माय धर्मराज से दंड भोग लेती हैं तो क्या उनके बुरे कार्मिक अकाउंट सेटल हो जाते हैं या उन्हें फिर स्रिष्टी चक्र में आकर अपने कार्मिक अकाउंट को सेटल करना होता है देखिए उनके कार्मिक अकाउंट इस कल्प के पूरे समाप्त हो जाते हैं उसके ये दो ही करी के इंपोर्टेंट हैं या योगवल्च से अपने विकर्मों को नस्ट किया जाए या धर्मराज की सजाओं के द्वारा विकर्मों को नस्ट किया जाए अब देखिए विकर्म तो हमने नस्ट कर दिये पर सत कर्म तो हमारे साथ है न वो नस्ट न होते न उनको करना चाहिए अब हम परमदाम में पहुंच गए वहा हम अपनी silence इस्तिती में हैं, अपनी कर्माती तवस्ता में हैं, अपनी सभून अवस्ता में हैं लेकिन वो जो हमारे सतकर्म हैं उसके आधार पर हम पुने पुनर जनम लेंगे और सतकर्मों की प्राडब दबोगेंगे इसलिए हम सब को परमदाम से वापिस आना ही पड़ता है, क्योंकि कर्म को जीरो किया ही नहीं जा सकता नतलब ये भी कि बुरे कर्म सैटल हो गया, अच्छे कर्म को के जो पुन्यकफल है वो भोगने के अलमे नेची आना ही पड़ता है पर वो भोगना नहीं, वो उसका आनंव है, भोगना इसमें हम यूज नहीं कि लोग कहेंगगा क्यों अच्छे कर्मब करें भोगना पड़ेंगा, नहीं, अच्छे कर्मव का आनंद, उसका संपुर्ण सुक, लेने के लिए हमें पुन्यकफल में आना पड़ता है एक वर्ख है कि तुम कुछ भी न करो, अन्ली नपकाव, जो मिला खाओ, लेकिन जो मिला उसको खाने में भी तो कर्म करना पड़ता है ना, रहने धूने का भी कर्म करना पड़ता है, आपको मछ्छर काट ने लगए उसको भगाना भी आपको पड़ेगा, पुछ तो के लिए विश्दारा पर उपस्तित होना ही पड़ता है चलो उनका जनम सुख भोगने के लिए नहीं पर विश्व कल्यान के लिए अवस्य हुआ जैसे ऐसे कुछ महापुरूस हमारे देश में हुए हैं जिनने बहुत सुंदर साधना है की और तब भी मनुस्यों को उनसे बह को का निदान हुआ उनके द्वारा अब उन्होंने साधना करके अपने खर्माती तवस्था को पाया और वो उक्तिदाम में पहुँच गए लेकिन नौट फोरेवर उन्हें ये विश्व कल्यान का कारीए करने के लिए आना ही परतार मैं समयता है इसको वो भी पसंद करते ह कि कल्यान के लिए तो सभी तयार ही रहते हैं पाते जी आगी ये कहते हैं कि जिन आत्माओं ने अपने 84 जन्मों का चक्र पूरा कर लिया है लेकिन अभी वो परमधाम नहीं जा सकती क्योंकि वर्ल्ड रामा अभी चल रहा है तो वो आत्माओं बिना शरीर के कहां रहती है देखें ये कुछ के साथ होता है तो ये स्पेस में हमारे उपरा कास मंडल में ये विचरन करती रहती है थोड़े समय के लिए और जब सभी आत्माओं के जाने का समय आएगा यानि मुक्तिदाम का ये सब अंग्योज करेंगे गेट खुलेगा तो सभी आत्माओं जाएंग मेरा इसमें ये सवाल है कि क्या कल्यूग में जो मानवी अत्याचार हुए है जैसे हिटलर के द्वारा या जब भारत-पाकिस्तान का विभाजन हुआ उस समय जो बहुत सारी अत्याचार की बाते हुए तो क्या ये फिर से रिपीट होंगी अगले कल्ब में प्रसंतों बड इपीट होंगी वो प्रृतभार ही होंगी इसलिए उसके बारे में कुछ सोचने की ज़रुत नहीं पर सवस्ठ्री चक्र क्योंकि हो बहुत होता है और इसमें इसका जो नहीं वो एक क्रम है उसमें बारोस के क्रम चला रहा है चेन चली आ रही है एक चहन नहीं पाता है अब विस्विद्ध होगा, वही situation पुनें बनेंगी, अब यदि हमें विस्विद्ध को रोकना है, तो जब आएगा, तो विस्विद्ध की वह situation बनेंगी, जापान और जर्मन पुनें मिलेंगे, और हिटलर के हाथ में पावर होगी, और फिर वही काम करेगा, अगर हम चाहते हैं, यह repeat नहीं हो, तो वह situation हमें समाप्त करनी पड़ेगा, पर वह situation कौन समाप्त करेगा, वह तो होगी, इसलिए सब कुछ यह repeat होता रहता है, कैयों का एक प्रशन होता है बता जीन, होने तो नहीं किया है, कि हो बहु वाली जो बात है, यह बताने की आवश्यक्ता क्यों ह है, क्योंकि जादा तर हमारे साथ बुरी चीजें होई हैं, तो हमें लगता है कि यह बुरी चीजें फिर से होगी और हम दुखी हो जाते हैं, देखे बताने के पीछे तो लक्स यह है, वह knowledge है यह हमें यह पता होना चाहिए, हमारी philosophy में भी है, यह चक्र जहां से सुरू हु होगा, और वास्तों में इसकी कहीं बिगनिंग है और एंड है, तो साइकिल है, तो रिपीट होगा, जब पुने चलेगा रिपीट होगा, मालो एक फिल्म बना दी डाहिगंटे किसी ने, और उसमें बड़े वाइलेंट सीन आ गए हैं, अब जब वाइलेंट सीन तो इसलिए ये ग्यान देया जाता है, लेकिन हम इसको इस तरह न सोचें, कि फिर होगा इसको कैसे काटें, ये नहो, लेकिन जो कुछ हुआ उसमें कहीं ना कहीं कुछ सीख भी भरी हुई थी, उससे कुछ मनुष्यों ने सीख लिया, युएन का निर्मान हुआ, उससे देशो में एक समझोता कराने की प्रकिरिया प्रारम हुई, और देखे, यही कारण है कि थर्ड वलवार अब तग नहीं हुई, नहीं तो लोगों को विश्वास था, फर्स्ट के बाद सेकेंड हुई है, अब थर्ड भी जल्दी हो जाएगी, तो कहीं ना कहीं उससे कल्यान भी हु जब कम है तभी क्या इसकी समापती ना हो जाए तो अच्छा हो लोग ज़्यादा तकलीफ ना भोगें। तो बहुत लोगों के वर में टीवी तो थी लेगिन उन्हों ने उस पर पढदा डाला वादा, मुझे भी रखते थे अपने घर में एकाथ दिन में तीवी नहीं देखते क्या आप लोग, अभी यहां टीवी देख देखके लोग बार होगे, सब नहीं लग बंद करके रख प्रते जी एक इसी 5000 वर्ष और हू बहू पुन्राव रित की बात से जोड़ी ही बात इन्हों ने पूछी है कि सत्यूग वा त्रेता यूग में जो पुन्य आत्माय देवी देवता बनते हैं, तो क्या हर कल्प में वही आत्माय फिर से देवी देवता बनते हैं, या यदि वो पुरसार्थ करें, यदि वो अपने देवत्यों को जागरित करें, यदि वो पुन्य कर्मों की और अगसर हों, यदि वो प्योरिटी का पत अपनाएं, तो निस्चित रोप से वो देवता बन जाएगे, ये मार्क सब के लिए ही ओपिन है, आज की संदर चर्चा क यहां सभी प्रकार की सुक सुईधाय थी, सभी आनंदित थे, किसी प्रकार का व्यावधान नहीं था, व्यर्थ नहीं था, लड़ाई जगडे नहीं थे, और काश ऐसा जन्नत, ऐसा स्वर्ग फिर से इस धरा पे आ जाए, या फिर हमारा जब इंतकाल हो, अंत हो, तो हम उस स्वर्ग के दीदार करें, वहां का आनंद लें, ऐसी हमारी कामना रहती है, क्योंकि पर शाथ हम वहां जाएं, उससे बहतर ये नहीं है क्या, कि हम इस जहां को ही, इस धर्ती को ही, जहां हम रहते हैं, उसे स्वर्ग बना लें, और इसके लिए, शायद हमें अपने धर्म के मज़भ की दिवारों को तोड़ के थोड़ा बाहर आना होगा और सत्य ज्यान को समझना होगा आपस में मिलना होगा एक होना होगा जैसे हम कल भी चर्चा कर रहे थे कि मैं मैं यदी करते रहेंगे तो शैड़ी दिवारें नहीं तूटेंगी हमें हम कहना होगा, आपस में मिलना होगा, सत्य की ओर बढ़ना होगा, प्रकाश की ओर बढ़ना होगा, और साथ ही एक दूसरे को समझते हुए प्रेम की सरीता इस संसार में प्रवाहित करने होगी, तभी हमें संसार को स्वर्ग बना पाएंगे, वैसे भी कहा गया है कि एक अकेला चना भाहर नहीं फोड़ सकता, वैसे भी बहुत सारे लोग मिलके ही संसार को स्वर्ग बना सकते हैं कुवर्धन परवत को भी एक ने नहीं उठाया था सब ने मिलके उठाया था तो क्यों न हम सब भी मिलके इस संसार को जन्नत बनाने का ख्वाप तो देखते आये हैं अब इसे साकार करें आप सब इस पर गहराई से विचारावश्य कीजिएगा कल कुन आप से मुलागात होगे नमस्कार हर सास में हो सुमिरन तेरा यू बीत जाए जीवन मेरा हर सास में हो सुमिरन तेरा यू बीत जाए जीवन मेरा हर सास में हो सुमिरन तेरा यू बीत जाए जीवन मेरा तुझको याद करते बीते सांच सवेरा हर सास में हो सुमिरन तेरा यू बीत जाए जीवन मेरा हर सास में हो सुमिरन तेरा यू बीत जाए जीवन मेरा प्यार हो सतकार एद बार भी तुम हो रा हो सुख भी हो सारे और याद हो इशारा हो सुख भी हो सारे और याद हो इशारा हो हो आत्मा पर तेरा ही पहरा यू बीत जाए जीवन मेरा हर सास में हो सुमिरन तेरा यू बीत जाए जीवन मेरा जो भी तुझे याद करे उसका बेडा पार हो जीवन में उसके सुख शानती आनंद हो मन में तेरा ही रूप सुनहरा यू बीत जाए जीवन मेरा हर सास में हो सुमिरन तेरा यू बीत जाए जीवन मेरा मैंनों की खिड़की से तुमको पल पल मेरी हारूं मन में बिठालू तुझे गले से लगालू मन में बिठालू तुझे गले से लगालू जीवन में हो सदा साथ तेरा यू बीत जाए जीवन मेरा हर सास में हो सुमिरन तेरा यू बीत जाए जीवन मेरा दुछ को याद करते बीते सांज सवेरा हर सास में हो सुमिरन तेरा यू बीत जाए जीवन मेरा हर सास में हो सुमिरन तेरा यू बीत जाए जीवन मेरा हर सास में हो सुमिरन तेरा यू बीत जाए जीवन मेरा हर सास में हो सुमिरन तेरा यू बीत जाए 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 लगन तुम से लगा बैठे जो होगा देखा जाएगा लगन तुम से लगा बैठे जो होगा देखा जाएगा जो होगा देखा जाएगा तुम्हे अपना बना बैठे जो होगा देखा जाएगा लगन तुम से लगा बैठे जो होगा देखा जाएगा पमपमगो मगमगरे गरे गरे सारी दिसारी कभी दुनिया से डरते थे गे छुप छुप याद करते थे कभी दुनिया से डरते थे के छुप छुप याद करते थे लो अब परदा उठा बैठे जो होगा देखा जाएगा लगन तुम से लगा बैठे जो होगा देखा जाएगा तुम से ले खरते जो होगा दुनिया वाद करते थे जो होगा दुम कभी ये ख्याल था दुनिया हमें बदनाम कर देगी कभी ये ख्याल था दुनिया हमें बदनाम कर देगी शर्म अब बेच खा बैठे जो होगा देखा जाएगा लगन तुमसी लगा बैठे जो होगा देखा जाएगा पमपमगो मगमगरी गरे गरे सारे भी सारे बीवाने बन गए तेरे तो फिर दुनिया से क्या लेना तो फिर दुनिया से क्या लेना तेरी चरणों में आ बैठे जो होगा देखा जाएगा लगन तुमसी लगा बैठे जो होगा देखा जाएगा जो होगा देखा जाएगा तुम्हे अपना बना बैठे तुम्हे अपना बना बैठे जो होगा देखा जाएगा लगन तुमसी लगा बैठे जो होगा देखा जाएगा लगन तुमसी लगा बैठे जो होगा देखा जाएगा लगन तुमसी लगा बैठे जो होगा देखा जाएगा बस इतनी तमन्ना है बस इतनी तमन्ना है बाबा तुम्हे देखू शिव बाबा तुम्हे देखू बस इतनी तमन्ना है बस इतनी तमन्ना है बाबा तुम्हे देखू शिव बाबा तुम्हे देखू बाबा तुम्हे देखू शिव बाबा तुम्हे देखू ग्यान गुणों से सजाते हूँ वर्दानों से सजाते हूँ ग्यान गुणों से सजाते हूँ तेरे मुरली का जादू है तेरे मुरली का जादू है बाबा तुम्हे देखू शिव बाबा तुम्हे देखू शिव बाबा तुम्हे देखू खजानों से भर पुर्दिया शक्तियों से भर दिया खजानों से भर पुर्दिया शक्तियों से भर दिया शक्तियों से भर दिया परमानंद में जूम रहे बाबा तुम्हे देखू शिव बाबा तुम्हे देखू बाबा तुम्हे देखू शिव बाबा तुम्हे देखू मात पिता शिक्षक हो सद्गुरु सखा तुम हो मात पिता शिक्षक हो सद्गुरु सखा तुम हो सद्गुरु सखा तुम हो मन मीत सुहाने हो मन मीत सुहाने हो बाबा तुम्हे देखू शिव बाबा तुम्हे देखू बाबा तुम्हे देखू शिव बाबा तुम्हे देखू दिन हो या अंधेरा हो चाहे शाम सवेरा हो हो दिन हो या अंधेरा हो चाहे शाम सवेरा हो सो तो सपनों में सो तो सपनों में बाबा तुम्हे देखू शिव बाबा तुम्हे देखू बाबा तुम्हे देखू शिव बाबा तुम्हे देखू हर करम में याद करूँ सब तुमको अलपण करूँ हर करम में याद करूँ सब तुमको अलपण करूँ हर जग के नजारे में बाबा तुम्हें देखूं शिव बाबा तुम्हें देखूं शिव बाबा तुम्हें देखूं तुम्हें संग खेलो खाऊं तुम्हें संग रास रचूं तुम्हें संग खेलो खाऊं तुम्हें संग रास रचूं जिस और नजर फेरूं बाबा तुम्हें देखूं शिव बाबा तुम्हें देखूं बस इतनी तमन्ना है बाबा तुम्हें देखूं शिव बाबा तुम्हें देखूं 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 शिव बाबा तुम्हें यते समस्याएं आने पर आप खबरा जाते हैं तो इससे आपके दिमाग का संतुलन बिगड़ जाता है समस्या के समय घबरानी के बचाएं धैरिय और ईश्वरिय आस्था रुपी शस्त्र प्रयोग करेंगे तो समस्याएं भाग जाएंगे बाबा तेरी किरपा से सासे मेरी चलती है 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 बाबा तेरी किरपा से तू है तू मेरा जीवन छिडियों सा चहकता है तू है तू मेरा जीवन छिडियों सा चहकता है फूलों सा हसता है कलियों सा महकता है बस मौज बरसती है बाबा तिरी की रबा से सांसे है मेरे चलती है मामा तिरी की रबा से सांसे है मेरे चलती है विश्वास है जीवन भर तू मुझे को संभा लेगा विश्वास है जीवन भर तू मुझे को संभा लेगा डूबूंगा भावर में तो तू आंके बचा लेगा तू आंके बचा लेगा तेरे हाथ में कश्टी है तेरे हाथ में कश्टी है बाबा तेरी की रबो से सांसे मेरे चलती है मामा तेरी की रबो से सांसे मेरे चलती है तू आंके बचा लेगा तू आंके बाबा तू आंके बाबा ऐसे ही रहे हर दम ये ध्यान तेरा मुझ पर मैं मान रहा हूँ है एहसान तेरा मुझ पर तुझ से मेरी हस्ती है तुझ से मेरी हस्ती है बाबा तेरी की रबो से सांसे मेरे चलती है बाबा तेरी की रबो से सांसे मेरे चलती है हुआ हुआ है चाहत ने तेरी मुझे को दिवाना बनाया है दुनिया कहे कुछ भी पर दिल तुझे पर आया है दुनिया कहे कुछ भी पर दिल कुछ पर आया है तेरे नाम की मस्ती है बाबा तेरी की रबो से सासे मेरी चलती है बाबा तेरी की रबो से सासे मेरी चलती है सासे मेरी चलती है बाबा तेरी की रबो से सासे मेरी चलती है बाबा तेरी की रबो से सासे मेरी चलती है सांसे मेरी चलती है जब हम बात करते हैं प्रकृति की योड जाने की तो उसमें माइंड, बॉड़ी, सोल तीनों का सामन जस्य प्रकृति के साथ, अपने खुद की नेचर के साथ और इश्वर के साथ उसकी हम बात करेंगे कि तुवर्ज नेचर जाकर, प्रकृति के ओर जाकर हम कैसे अपने मन को और अपने तन को कम्पलीट क्योर दे सकते हैं, हीलिंग कर सकते हैं और एक बहुत ही भरपूर जंदगी, एक बहतरीन जंदगी जी सकते हैं प्लाई आज बात करते हैं कि जब हम प्रकृति के नजदीक जाते हैं, तुवर्ज नेचर की बात करते हैं हम कैसे अपने जीवन का समन जस्य उसके साथ पिठाते हैं हमारे सुबा उठने से लेके सोने तक, हमारा खान पान, हमारा रहन सहन, हमारा एटिट्यूट, जिंदगी के प्रती और हमारे जीवन शैली, ये सभी चीज़ों में जब हम प्रकृति को इससे जोड देंगे, तो हमारा जीवन बहुत ही, पहले से भी जादा, स्मूथ और हेल्दी चलेगा इसलिए जब हम हेल्थ की बात करते हैं, इट्स नॉट ओनली अबाउट फिजिकल हेल्थ, लेकिन हमारी मेंटल हेल्थ भी तो ये चेक करें, आज इस एक्षड कि नेचर के साथ मेरा सामन जस्य कितना है, प्रकृति के साथ मैं कितना ट्यूनिन हूँ, कितना जादा मेरा उसके साथ मेल मिलाप है क्या मेरी सोच इस प्रकृती जैसी विशाल है? क्या मेरी सोच और मेरा स्वभाव इस प्रकृती जैसा शीतल है? क्या मेरा खान-पान प्रकृतिक है? अगर हाँ तो जरूर निश्चित ही आपका जीवन बहुत ही खुबसूरत और स्मूध होगा और अगर जवाब आये ना, तो कोशिश करें हमारे साथ थोड़ा थोड़ा परिवर्तन करने की और अपने जीवन को बहतरीन बनाने की इसी के साथ आज विदा लेते हैं, Stay Happy, Stay Healthy मेरे जिन्दगी में क्या था, तेरे क्रपा से पहले, तेरे क्रपा से पहले में पुझाओ मादी रा था, तेरे क्रपा से पहले, तेरे क्रपा से पहले मैं था था अप एक जर्राण, और क्या थी मेरे हस्ति यू था पेड़े खा रहा था, तेरे क्रपा से पहले, तेरे क्रपा से पहले मेरे जिन्दकी में क्या था, तेरे क्रपा से पहले तेरे क्रपा से पहले मैं था इस तरह जहां में, जैसे खांगी सीप होते मेरे बर गई है कीमत, तुने भर दिये है वोते मुझे और मुझे का था, तेरे क्रपा से पहले मेरे जिन्दकी में क्या था, तेरे क्रपा से पहले तेरे क्रपा से पहले यूं तो है जहां में लाखो तेरे जैसा पान होगा तेरे जैसा बन्दा परवन घला ऐसा खान होगा मेरा पौन आसरा था, तेरे क्रपा से पहले मेरे जिन्दकी में क्या था, तेरे क्रपा से पहले तेरे क्रपा से पहले तु जो मेहरवा हुआ तो ये जहां मेहरवा है ये जमीन मेहरवा है आसमान मेहरवा है मैं खुदा तरलक जुदा था, तेरे क्रपा से पहले मेरे जिन्दकी में क्या था, तेरे क्रपा से पहले तेरे क्रपा से पहले तेरी रह्मते बड़ी है तू भी सत गुरु बड़ा है तेरी रह्मतों पुठा बड़ा था, तेरे क्रपा से पहले तेरे क्रपा से पहले मेरे जिन्दकी में क्या था, तेरे क्रपा से पहले तेरे क्रिपा से पहले पहले के कि अ? मुझे मिल गया मन का बीत मुझे मिल गया मन का में तय दुनिया क्या जाने क्या जाने भय क्या जाने क्या जाने भय क्या जाने मेरी लगी बाबा संद प्रीत ये दुनिया क्या जाने मुझे मिल गया मन का मीत ये दुनिया क्या जाने मुझे मिल गया मन का मीत ये दुनिया क्या जाने मुझे मिल गया जाने जब से प्रीत बाबा से लगाई बदल गया जीवन मेरे भाई जब से प्रीत बाबा से लगाई बदल गया जीवन मेरे भाई मेरी हार हो गई जीत ये दुनिया क्या जाने मुझे मिल गया मन का मीत ये दुनिया क्या जाने क्या जाने भई क्या जाने मेरी लगी बाबा संग प्रीत ये दुनिया क्या जाने मुझे मिल गया मन का मीत ये दुनिया क्या जाने प्रीत मने खुद प्रेम जताया कोटों में भगवान बनाया मैं हो गया प्रेम मगन ये दुनिया क्या जाने मुझे मिल गया मन का मीत ये दुनिया क्या जाने क्या जाने भई क्या जाने क्या जाने भई क्या जाने मेरी लगी बाबा संग प्रीत ये दुनिया क्या जाने मुझे मिल गया मन का मीत ये दुनिया क्या जाने मुझे मिल गया मन का मीत ये दुनिया जाने मुझे मिल गया जाने मुझे मिल गया जाने प्रेम की डुर बांधी बाबा से नाता तोड़ा मैने जग से प्रेम की डुर बांधी बाबा से नाता तोड़ा मैने जग से बन गाए किसके गीत ये दुनिया क्या जाने मुझे मिल गया मन का मीत ये दुनिया क्या जाने क्या जाने भई जाने मेरी लगी बाबा संद प्रीत ये दुनिया क्या जाने मेरी लगी बाबा सुन प्रीत ये दुनिया क्या जाने मुझे मिल गया मन का मीत ये दुनिया क्या जाने दिल ने पुकारा दिल से बाबा परमानंद में मन है जूमा दिल ने पुकारा दिल से बाबा परमानंद में मन है जूमा कैसा है ये संगीत ये दुनिया क्या जाने मुझे मिल गया मन का मीत ये दुनिया क्या जाने क्या जाने भय क्या जाने क्या जाने भय क्या जाने मेरी लगी बाबा संग प्रीत ये दुनिया क्या जाने मुझे मिल गया मन का मीत ये दुनिया क्या जाने मिल गया मन का मीत ये दुनिया क्या जाने क्या जाने ओ शान्ति ओ शान्ति ओ परमपिता तू इतना प्यारा अब तुझसे मिलन होगा तजह को पाकर इनने नों में प्रेम का मुँती होगा प्रेम का मुँती होगा परम पिता तू इतना प्यारा अब तुझसे मिलन होगा तच्छ का पाकर इनने नोने प्रेम का मौती होगा गिरते गिरते मुझे को समाला सब तेरी ही बदालत है प्रीत का रस ऐसा छाया ये अनुभव रुभानी है तेरे रंग में जो रंग चाये जीवन में आनन्द होगा तुझको पाकर इनने नोने प्रेम का मौती होगा प्रेम का मौती होगा नाम है तेरा पालन हारां अब तुझ से मिलन होगा तुझको पाकर इनने नोने प्रेम का मौती होगा प्रेम का मौती होगा ओढ़को प्रेम का मौती तुझको प्रेम का मौती तुझको प्रेम का मौती होगा नाम से मेरी रहबर मेरी सासे चलती है तेरी बाहों में मेरे भगवन जन्नत का सुख पाते है जन्नत का सुख पाते है सुबह शाम बस तेरी बादत हर एक कश्ट खतम होगा तेरी ग्यान को पाकर ही ही तो विश्व परिवर्तन होगा परम पिता तु इतना प्यारा अब तुझसे मिलन होगा तज का पाकर इन नैनों में प्रेम का मोती होगा प्रेम का मोती होगा लेनों में पनी तुछ को बस तुझसे मिलन होगा तुझसा कर चेन सुखों पां जाते हैं नहीं मांगते धन और दौलत बस तुझे ही मांगा है सब के मुख पर मेरे भगवन अब तेरा वरणन होगा तुझको पाकर इन नैनों में प्रेम का मोती होगा प्रेम का मोती होगा परम पिता तो इतना प्यारा अब तुझसे मिलन होगा तुझको पाकर इन नैनों में प्रेम का मोती होगा प्रेम का मोती होगा ओ शान्ति ओ शान्ति ओ, सच की राह दिखा कर दाता सब के पाप में दाते हो भान भुला कर इस दुनिया का मन्जिल तक ले जाते हो तेरे साथ से मेरे दिल बढ़ तूफा भी तो खवा होगा तुझ का पाकर इन नैनों में प्रेम का मौती होगा प्रेम का मौती होगा परम पिता तो इतना प्यारा अब तुझ से मिलन होगा तुझ का पाकर इन नैनों में प्रेम का मौती होगा प्रेम का मौती होगा ओम शांथी ओम का मौती का मौती होगा सत्यम्शिवं सुन्दरं मुझ आत्मा की पिता शिव परम पिता घीता ज्यान के दाता जीवन मुक्ति दाता शिव याद में रहू मैं खोया खोया शिव बिंदू बिंदू याद में सच्चा सुख है पाया पाया शिव सिंदू सिंदू हर मुश्किल से छुड़ाए शिव बरमात्मा मुझे गले से लगाए शिव बरमात्मा हर वादा निभाए शिव बरमात्मा हर वादा निभाए शिव बरमात्मा एक शिव ही मेरे प्यार एक शिव ही मेरे संसार एक शिव ही जगत के सार एक शिव ही जीने का अधार शिव ही देते दिव्य संसकार शिव ही करन करावन हार एक शिव ही करते उधार एक शिव ही ले जाए उसकार वरदानों से सवारे शिव वरदाता गुणों से श्रिंगारे शिव गुण दाता प्रेम वर्षा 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 शिव प्रेम दाता नई दुनिया बनाए शिव निर्माता ग्यान मुरली सुनाए शिव मुरली धर कोडी से रतन बनाए शिव रतनागर शिव स्वरूप सब से न्यारा न्यारा शिव बिंदू बिंदू नारी से लक्ष्मी बनाए शिव जादूगर नर से नारायन बनाए शिव सोदागर एक में और एक मेरे शिव मेरे दिल पर नाम है शिव प्राणों से भी प्यारे है शिव इन सासों के स्वामी है शिव इन आखों के तारे है शिव उंचे से भी उंचे है शिव कालों के भी काल है शिव देवों के भी देव है शिव दिल हर पल गाए शिव मेरे मेरे अंतिम सास भी गाए शिव मेरे मेरे एक बल एक धरोसा शिव मेरे मेरे मैं शिव का हूँ शिव है मेरे मेरे जीने का मकसद भताए शिव प्राण पिता अपने साथ ले जाए शिव प्राण पिता ओ शिव का प्रेम सबसे गहरा गहरा शिव बिंदू बिंदू ज्यान प्रकाश भलाए शिव ज्यान सूर्य अज्यान अंधेर मिटाए शिव ज्यान सूर्य शिव से ही मिला हर सुख शिव से ही मेरा सब कुछ शिव के आगे नहीं अब कुछ शिव के लिए मेरा सब कुछ शिव पे ही ये जीवन अर्पित शिव पे ही ये दिल मोहित शिव से ही जीवन हर्शित शिव ने दिया प्यार हलो किक अपनी बाहों में समाए मेरे शिव पीता हाथ मेरे थामे मेरे शिव पीता चाहत पूरी करते मेरे शिव पीता राहत दिल को देते मेरे शिव पीता रंग जीवन में भरते मेरे शिव पीता अधूरा था मैं मेरे प्रिय प्राण पीता तुमने ही पूरा किया मेरे प्राण पीता शिव याद में रहूं मैं खोया खोया शिव बिंदू बिंदू याद में सच्चा सुख है पाया पाया शिव सिंदू सिंदू मुझ आत्मा के पिता शिव परम पिता इता ज्यान के दाता जीवन मुप्ति दाता अथिए झाल झाल ओम शान्ति कर्म की गती अतिगुई है ये बात भगवान ने अर्जुन को च्रेमत भगवत गीता में समझाई और इसलिए भगवान ने अर्जुन को कहा है अर्जुन मैं तुम्हें कर्म अकर्म विकर्म का ग्यान देता हूँ ये कर्म की गुई गती को समझना आवश्यक है क्योंकि तभी मनुश्य वर्तमान में अपने कर्म को सवार सकता है और उसके मध्यम से अपने जन्मों को भी सवार सकता है परन्तु आज की दुनिया में मनुश्य सोचता है किसने देखा और इसलिए कैसा भी कर्म बीना सोचे समझे किये जा रहा है और फिर जब फल भोगने का समय आता है तो उस वक्त यही कहता है कि मेरे साथ ही ऐसा क्यों होता है मैंने तो किसी का बिगाड़ा नहीं मैंने किसी का बुरा किया नहीं फिर मेरे साथ ऐसा क्यों यह प्रश्न बार बार उसको सताता है लेकिन कर्म कभी न कभी कही न कही तो किया है कर्म और फल यह दोनों एक दूसरे के पूरक है तभी भगवान ने अर्जुन को यही गीता में कहा कि हे अर्जुन कर्म किये जा फल की चिंता मत कर क्योंकि फल इनसेपरेबल है फल को कर्म से अलग नहीं किया जा सकता है फल उस कर्म की परच्छाई है और इसलिए कोई व्यक्ति को अपनी परच्छाई से कभी अलग कर सकते है क्या ठीक इसी तरह मनुष्य ने कभी न कभी तो कोई कर्म किया है तब ही उसको फल भी प्राप्त होता है मुझे एक बहुत सुन्दर घटना याद आती है कि एक बार मेरा एक कारेक्रम था बॉम्बे में जहां मेरा जाना हुआ कारेक्रम दुपहर के समय में था तेन से पांच शाम के समय हमारा फ्री था तो एक परिवार वाले आकर मुझे से कहने लगे कि वेंजी अगर शाम को आपके पास टाइम हो तो हमारी कॉलनी में बहुत अच्छे लोग रहते हैं अगर आप पुड़ा सा समय दे करके कुछ अच्छी बाते सुना सकते हूँ मैंने कहा शाम को तो मैं फ्री हूँ वले आप कारेक्रम रख सकते हैं अब जहां मेरा कारेक्रम तीन से पांच था पांच बजे पूरा होने के बाद कुछ प्रश्न उत्तर हुए कुछ लोगों से मिलना करना हुआ तो उसमें साड़े पांच पौने छे हो गए और वो परिवार वालों ने अपने घर में साथ बजे से कारेक्रम रखा था ताकि सब लोग पहुँच जाएंगे और साथ से आठ बजे उनके पास में कारेक्रम खा अब जब पौने छे हो गया तो जो बहन मेरे साथ में थी वो कहने लगी बहन जी अब अगर आश्रम जाएंगे फिर उनके घर जाएंगे तो रास्ता लंबा है और ट्राफिक का समय शुरू हो गया है तो मैंने पूछा फिर क्या करना चाहिए तो कहा अगर आप माइन नहीं करते हैं यहां से हम सीधे चले जाते हैं टाइम पर पहुँच जाएंगे मैंने पूछा कितना टाइम लगेगा यहां से तो कहा बस अरली 10-15 मेट का रास्ता है तो मैंने का फिर तो बड़े जल्दी पहुँच जाएंगे अगर जल्दी पहुच भे गए तो वो माइन नहीं करते हैं बहुत अच्छा परिवार है ठीक है हम चले अब उनके घर में हम करीबन 6 सवाचे के पहले पहुच गए अब उन्होंने इतना जल्दी हम एक्सपेक्ट नहीं किया था कि यह इतना जल्दी आजाएंगा तो जैसे ही हम पहुचे तो हमने देखा कि सारा परिवार बैठके टीवी देख रहा था कोई सीरियल चल रही थी हमें देख करके वो बहन ने इशारा किया अपने बच्चों से कि टीवी बंद करो बच्चों ने इशारा किया हम बंद नहीं करेंगे खेर माता पिता ने का अच्छा वॉल्यूम स्लो करो उन्होंने वॉल्यूम स्लो किया अब वहीं बैठना था वहीं उनकी टीवी चल रही थी अब उनका वॉल्यूम तो स्लो करा यहां माता पिता हमसे बात करने लगे, कैसा रहा प्रोग्राम को चाहिए, आधी पूछने लगे, अब नैचरल है कि हम जब बात करेंगे तो बच्चों को डिस्टरप्त होगा, उनकी जो सीरियल चल रही थी उसमें, तो जो सबसे छोटा बच्चा था, बारा-तेरा साल कहोंग मैं समझती हों, वो आकर मुझे कहने लगा, दीदी, प्लीज डोंट माइन, लेकिन आप थोड़ा साइलेंस रहेंगे, तो अच्छा रहेगा, कमें हसी भी आ गई, लेकिन फिर उसने अपना जस्टिफिकेशन दिया, कि ऐसा है कि यह सीरियल बहुत अच्छी है, और आज उस कोई बात नहीं आप देखो, अब साइलेंस में बैठना था, तो क्या करें, तो मैंने सोचा ऐसी क्या खास बात है इसमें, जो उसने मुझे चुप कर दिया, मैं देखने लगी, अभी वो जो चल रहा था, उनका जो सेरियल चल रहा था, स्पेशल एपिसोड, एक दृष्य क कनेक्शन दूसरे दृष्य से नहीं था, कहानी क्या थी ये भी समझ में नहीं आ रही, लेकिन बीच बीच में उनका क्या सस्पेंस खुलता था, मालूम नहीं, बड़े खुश हो जाते थे, वहां बहुत अच्छा दिखाया, बहुत अच्छा दिखाया, लास्ट में भी एं क्या आच्छा था, तो वो बच्चे ने मुझे आ करके बताया, कि दीदी ऐसा है, आपने सारे एपिसोड नहीं देखे ने, इसलिए आपको कुछ समझ में नहीं आया, मैंने कहा लेकिन एक द्रिश्य का कनेक्शन दूसरे द्रिश्य से नहीं, कहानी गया चल रही थी, ये भी समझ में नहीं आ रही थी, तो उसने में जह कहा, भले एक द्रिश्य का कनेक्शन दूसरे द्रिश्य से नहीं था, लेकिन उस द्रिश्य का कनेक्शन कोई न कोई एप देखे हैं, तो हम उसको समझ पाते थे, कि ये सस्पेंस, इसलिए तो उसको सस्पेंस कहा, कि ये सस्पेंस या कनेक्शन किस एपिसोड के साथ है, इतना बोल करके वो बच्चा चला गए, लेकिन मुझे इतनी बड़ी बात समझा करके गया, कि मैं सोच में पढ़ गई, कि सच म ये स्रिष्टी नाटक के अंदर, जो 5000 साल का नाटक हमने देखा है, इस 5000 साल के नाटक में, हमारे भी कितने जन्म होगी, और एक एक जन्म में एक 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 एपिसोड होगा, अब ये कलियू का अंतीम एपिसोड कहो, या अंत से एक दो पहले एपिसोड होगा, लेकिन जब फाइनल एपिसोड आने पर है, तो उसमें कई सस्पेंस भी होगे, हमारी जीवन को भी हम देखे, तो जीवन में कोई कहानी जैसा लगता नहीं है, जीवन में भी एक दृष्य का संबंद दूसरे दृष्य से नहीं है, लेकिन हर दृष्य का संबंद कोई न जरूर होगा, और इसलिए अगर हमें भी सारे एपिसोड याद होते थे, तो शायद उन बच्चों की तर हम भी यही कहते थे, वह बहुत अच्छा दिखा है, देर वस फुल जस्टिस दम, कर्म के सिद्धान्त ने सही न्याई किया, लेकिन क्योंकि हमें एक भी एपिसोड याद नहीं है, और इसलिए इस जनम में जो कुछ भी होता है, तो हमारे मन में कई प्रशन हो जाते हैं, मेरे साथ ही ऐसा क्यों हो? मैंने तो इस जनम में किसी का कुछ बुरा नहीं किया, फिर मेरे साथ ऐसा क्यों हो रहा है, लेकिन ये फल कोई न कोई एपिसोड के साथ कनेक्टेट तो होगा, इसलिए जीवन के अंदर जब भी कुछ होता है, ये समझ लिया जाए, कि कोई न कोई एपिसोड के साथ उसका संबन्ध है, तब कहा करम की गती अती गुहिया है, पता नहीं, इसलिए मनुश्य जब दुखी होता है, तो अवश्य ये कहता है, मुख से निकलता है, पता नहीं कौन से जनम का करम आज मेरे सामने आया है, कौन से जनम का करम, तब कहा कि हमें कर्म न्याई जरूर करता है हर एक इनसान के साथ न्याई करता ही है और इसलिए कम से कम इस जनम में तो हम संबल जाए कि हम ऐसा कोई कर्म न करें जिसका फल हमें भोगना पड़े तो इसलिए कर्म सिध्धान्थ को अगर देखा जाए तो कर्म सिध्धान्थ हमें यही सिखाता है जो करेगा सो पाएगा जैसा करेगा वैसा पाएगा जितना करेगा उतना पाएगा यह कर्म सिध्धान्थ है अब इस जन्म में मनुष्य जो कर्म कर रहा है उसके हिसाब से ही अपनी destiny fix करता जाता है तब ही कहा जाता है कि destiny is in your hands अपने हाथों में है हाथों में means इन हाथों द्वारा जैसा कर्म का आचलन करेंगे वैसे ही तो हमारी destiny बनेगी तो डेस्टिनी या होनी जिसको कहा जाता है यह कोई भगवान लिख करके नहीं देता है लेकिन हमारे कर्म के माध्यम से हम हर जन्म के लिए अपनी डेस्टिनी को फाइनलाइज करते जाते हैं कई बार कई लोग पूशते हैं क्या दूसरे जनम में ही उसका फल मिलता है या दो-चार जनम बाद मिलता है कैसे मिलता है संसार के अंदर एक किसान जो होता है वो जब बीज बोता है तो सीजन के हिसाब से बीज बोता है और उसको मालूम है कि अगर मैंने मिर्ची का बीज बोया तो तीन महिने में फल मिलेगा अनाज का बीज बोता है छे महिने के बाद पल मिलता है हलो का बीज बोता है साल दो साल के बाद पल मिलना चालू होता है नारियल का बीज बोता है पांच साल दस साल के बाद खल मिलना चालू होता है धरनी वही है, वायू वही है, पानी वही है, लेकिन फिर भी जैसा बीज और उस बीज की इंटेंसिटी जैसी होती है, वैसे ही समय के अनुसार वो फल देता है। ठीक इसी तरह करम भी एक बीज है, और जब करम भी एक बीज है, तो हर करम करते समय, जितनी इंटेंसिटी उस करम के अंदर होती है, माना कोई कर्म करते समय बहुत द्रड़ इच्छा के साथ वो कर्म करते हैं तो उसकी तीवरता बढ़ जाती है तो उसका फल भी बहुत जल्दी मिलता है तो कोई कर्म का फल हमें इसी जन्म में प्राप्त होता है और मालूम पढ़ता है यह मेरे कर्म का फल है इसी तरह कोई कर्म ऐसे होते जिसके इंटेन्सिटी थोड़ी कम होते तो अगले जन्मों में भी प्राप्त होता है संचित रूप में चले जाते हैं और दस साल के बाद भी भल मिल सकता है तो कर्म एक बीज है और उस बीज को जितनी इंटेंसिटी के साथ किया जाता है उस अनुसार वो कर्म का फल हमें प्रदान करता है जीवन में इसलिए कर्म करते समय साउधान होना जरूरी है कई बार ये भी प्रश्न होता है कि मनुष्य जैसा कर्म करता है क्या वो कर्म का फल उसको वैसा ही प्राप्त हो जाता है बहुत सुन्दर एक घटना मुझे याद आती है कि एक बार एक सेठ जी थे और उस सेठ जी के तीन बेटे थे दो बेटों की शादी हो गई थी तीसरे बेटे की शादी होने वाले थी शादी हुई घर में बहु आई अब बहु को पहले दिन ही दोनों बड़ी बहु ने समझा दिया कि हमारे ससूर जी का नियम है कि दान नहीं करना उसको बड़ाश्चरिय लगा क्योंकि जिस परिवार से वह आते थी वहां उसके पिता ने यही सिखा कि बेटे जरूरत मंद को हमेशा दान कर दान नहीं कर उसने सोचा अब जिस घर में आये हैं उस घर का उसूल तो पालन करना ही होंगा कि के नहीं करेंगे अब कुछ दिन बीते महिना दो महिना पूरा हुआ एक दिन छोटी बहु गैलेरी में कपड़ा सुखा रहे थी बड़ा बंगला था बड़ा सेट था तो उपर के माले में वो फस्ट प्लोर पर कपड़े सुखा रहे थी तो नीची एक बिखारी आया और बिखारी ने आवाज लगाई तीन जनम का भूखा हूँ कुछ दे दो चोटी बहु ने ये बात सुनी तो उसने उपर से आवाज दिया उसको जवाब दिया बांसी खाना खा रहे है कल उपवास करें अब नीचे ससुर जी पेपर पड़ रहे थे उसने ये बात सुनी बांस चपा रहे हो और कल उपवास करेंगे क्या बात है कि ईट दिन हमने उसको के लिए और किस दिन उसको उपवस करने के लिए कखा गया बड़ा कुस्टे में आ गया new कि अब उसको इतनी परेशानी हो गई लिए कि बहू को प्ड़ा एन्फ Сам काना मेंने कब बहू को आज बिखारी को कहा कल जा करके तमाज वालों को कहेगी ये तो बड़ी बुरी बात है कि बहु तो हमें बदनाम करके छोड़ेगी बड़ा गुस्ता आया आखर उसने अपने संधी को जाकर कह दिया पोन करके आप अपनी बेटी को ले जाओ हमें ऐसी बहु घर में नहीं चाह है ऐसा क्या हो गया जो संधी जी ऐसा कह रहे है कि बेटी को घर ले जाओ आज का जमाना हो तो बात अलग है कि ले आएं पिता नेकिन उस जमाने की बात थी कि जहां पिता को भी समाज में मूह दिखाना भारी मैसुस हो रहा था और दूसरी और लड़कियां थी कैसे उसकी परिशादी होगी अगर पहली वाली ही वापस आ जाये तो ऐसा क्या हो गया बड़े परिशान आखर सोचा किसी की मदद लेनी चाहिए तो गाओं में पंच की मदद लेने के लिए पहुँचे और कहा के देखो आप सभी तु मेरी लड़की को जानते हो इतनी समझदार है लेकिन पदा नहीं कुछ मिस अंडरस्टैनिंग हुई है और इसलिए समधी जी एकदम गुसे मे आकर कहने लगे कि अपनी बेटी को ले जाओं पंचो ने कहा हम सेट जी से ही पूछ लेते हैं सेट जी को बिलाया गया और पूछा कि भई क्या बात है क्यों आपने ऐसा कहा कि अपनी बेटी को ले जाओं तो कहा कि नहीं नहीं ऐसी बेटी नहीं चाहिए हमको घर में जो हम उसने बांसीक खाना खिलाया किस दीन इसको उपास रखना के लिए कहा था पंचर भी तुने करको है काहा हो यह ईक काम करते हैं अब लड़की को साथ हाथ जोड करके सिर जुगा करके कहा अगर मेरे से कोई गलती हो गई हूँ तो ख्षमा जाती है लेकिन मैंने ये बात इसलिए कही क्योंकि वो भिखारी ने कहा तीन जनम का भूखा हूँ कुछ दे तो का तीन जनम का भूखा वो इसलिए कहा उसने क्योंकि पहले जनम में हो सकता है उसके पास हो या नव हो लेकिन उसने दान ही नहीं किया तो दूसरा जनम भी बिखारी का था अब बिखारी का था तो क्या दान करेगा अब दान ही नहीं किया तो ये जनम तीसरा जनम भी बिखार इसलिए वो कहना चाहता था कि इस जनम में ऐसा कुछ मुझे दो ताकि मैं दान कर सकूँ और अपना आगे का जनम सवार सकूँ लेकिन उसने कहा कि हमारे घर में भी ससूर जी का नियम है दान नहीं करना इसलिए मैंने उसको जवाब दिया कि ये जो तुम देख रहे हो ये पिछले अच्छे कर्मों का फल है तो बासी खाना खा रहे हैं माना पूर्व जनम के अच्छे कर्मों का फल हम इस समय भोग रहे हैं लेकिन इस जनम में हम भी कुछ नहीं कर रहे हैं, तो आगे के जनम में तो हमें भी उपवास ही करना पड़ेगा. इतनी सुन्दर बात जब सुने, ससुर जी को इतना डीप रियलाइजेशन हुआ, कि सच मुझ, क्या मेरे आगे के जनम को मैं यहीं फल भोग करके, पुरा करके चला जाओंगा, और आगे का जनम मेरा अपवास वाला ही होगा. उसी दिन से उसने ये नियम तमाप्त कर दिया, जितना मरशी दान करो अपने आगे के जनम को समार दे जाओ, तो कर्म की गती अतीग हुई है, इस जनम में नहीं तो आगे के जनम में जितनी इंटेंसिटी के साथ किया जाता है, उस हिसाब से प्रापत होना ही है. तो कर्म सिध्धान जो करेगा तो पाएगा, जैसा करेगा वैसा पाएगा, कितना करेगा उतना पाएगा कर्म की गती अती गुई है उसको समझेंगे आने वाले एपिसोड के अंदर आगे के सत्र में हम देखेंगे ये कर्म किस प्रकार के फल और जन्म की प्राप्ति हमें कराती है क्योंकि शास्त्रों के अनुसार कहा गया है कि मनुश्य 84 लाख जनम का फेरा में जाता है और अपने कर्मों का फल भोग का जाता है तो आज यहीं समाप्त करते हैं आगे के सत्र में हम देखेंगे मनुश्य की जन्म और कर्म की कहाने ओम शान्ति तेरे एहसान का बदला चुका याजा नहीं सकता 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 अगर मुझे को न तू मिलता बड़ा मुश्य के गुजारा था तेरी किरणों से रोशन हूँ मैं एक बेजा सितारा था ये जीवन बिन तेरे बाबा गुजारा जा नहीं सकता प्यार एहसान दिया तू ने भुलाया जा नहीं सकता तेरे एहसान का बड़ला चुका याजा नहीं सकता तेरे एहसान का बड़ला चुका याजा नहीं सकता मेरी हर सास परवामा महज अधिकार तेरा है मेरा मुझ में नहीं कुछ भी जो कुछ भी है वो तेरा है तुछे दुनिया की दौलत से तु लाया जा नहीं सकता प्यार एहसा दिया तू ने भुलाया जा नहीं सकता तेरे एहसान का बड़ला चुका याजा नहीं सकता बड़ी पूची तिरी रहमत बड़ी छोटी जुबा मेरी तुझे बाबा समझ पाओं तुझे दाता समझ पाओं वो हस्ती है कहां मेरी तेरी रहमत को शक्तों में सुनाया जा नहीं सकता प्यार एहसा दिया तू ने भुलाया जा नहीं सकता तेरे एहसान का बड़ला चुकाया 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 जा नहीं सकता नाम है तेरा तारण हारा कब तेरा धरशन होगा जिल की प्रतिमा इतनी सुन्दर वो कितना सुन्दर होगा नाम है तेरा तारण हारा कब तेरा धरशन होगा जिल की प्रतिमा इतनी सुन्दर वो कितना सुन्दर होगा वो कितना सुन्दर होगा तुमने तारण होगा प्रे लाखों ब्राणी ये संतों की बाणी है तेरी चमी पर मेरे भगवन ये दुनिया दीवानी है भाव से तेरी पूजर जाओं जीवन में मंगल होगा जिल की प्रतिमा इतनी सुन्दर वो कितना सुन्दर होगा वो कितना सुन्दर होगा नाम है तेरा तारण हारा कब तेरा धरशन होगा जिल की प्रतिमा इतनी सुन्दर वो कितना सुन्दर होगा वो कितना सुन्दर होगा सुरवर मूनिवर जिल के चरण में निषद नशीष जुकाते हैं जो गाते हैं प्रभु की महीमा वो सब कुछ पाजाते हैं वो सब कुछ पाजाते हैं वो सब कुछ पा जाती है अपने कर्ष्ट मिटाने को तेरी चरणों का वंदन होगा जिन की प्रतिवा इतनी सुन्दर वो कितना सुन्दर होगा नाम है तेरा तारण हारा कब तेरा दर्शन होगा जिन की प्रतिवा इतनी सुन्दर वो कितना सुन्दर होगा वो कितना सुन्दर होगा मन की मुरादे लेकर साथ तेरे चरण में आये हैं हम है बालक तेरे चरण में तेरे ही गुण गाते हैं भव से पार उतरने को तेरे गीतों का संगम होगा जिन की प्रतिवा इतनी सुन्दर वो कितना सुन्दर होगा वो कितना सुन्दर होगा नाम है तेरा तारण हारा कब तेरा दर्शन होगा जिन की प्रतिवा इतनी सुन्दर वो कितना सुन्दर होगा वो कितना सुन्दर होगा मुझे नूर बनातर रख लेना मुझे नूर बनाकर रख लेना शिव बाबा तुम अपने नैनों में मुझे नूर बनाकर रख लेना शिव बाबा तुम अपने नैनों में एक मोती बनाकर रख लेना मेरे बाबा तु अपनी माला में मुझे नूर बनाकर रख लेना शिव बाबा तु अपने ने मुझे तेरी मुरली का मैं दिवाना हूँ हुआ तुझ पे पिदा परवाना हूँ हुआ तुझ पे पिदा परवाना हूँ हुआ तुझ पे पिदा परवाना हूँ मुझे नूर बनाकर रख लेना शिव बाबा तु अपने अधरों के मुझे नूर बनाकर रख लेना शिव बाबा तु अपने नैनों हमें दिव्य गुणों से सजाया है हमें दिव्य गुणों से सजाया है मानव से देब बनाया है मानव से देब बनाया है अब नश्णा है ये चलना मुझे को विश्णों के देव घराने में मुझे मुरे बना कर रख लेना शिव बाबा तु अपने नैनों में मैं भला हूँ बुरा हूँ तेरा हूँ मैं भला हूँ बुरा हूँ तेरा हूँ मधुबन में डाले डेरा हूँ मधुबन में डाले डेरा हूँ मुझे फुल समझे कर रख लेना मुझे फुल समझे कर रख लेना शिव बाबा तुम अपनी बगिया में मुझे नूर बना कर रख लेना शिव बाबा तुम अपने नैनों में एक मौती बना कर रख लेना मेरे बाबा तुम अपनी मा लाए मुझे नूर बना कर रख लेना शिव बाबा तुम अपने नैनों में जब आप क्रोध की अगनी में जलते हैं तो उसका दुआ आपकी ही आखों में जाता है क्रोध की अगनी को शीतल विचारों की छीटों द्वारा शांत करें और इस अगनी से स्वयम को वद दूसरों को सुरक्षा प्रदान करें मेरे सिर पर रख दो बाबा अपने ये दोनों हाथ मेरे सिर पर रख दो बाबा अपने ये दोनों हाथ देना हो तो दीजिये जनम जनम का साथ देना हो तो दीजिये जनम जनम का साथ देने वाले शिव बाबा तो धन और दोलत क्या मांगे शिव बाबा से मांगे तो फिर नाम और शान हम क्या मांगे मेरे जीवन में कर दे तू बरदानों की बरशाथ देना हो तो दीजिये जनम जनम का साथ देना हो तो दीजिये जनम जनम का साथ सर्व का तू हितकारी बाबा सब का तू कल्यान करे तुझसा कहा कोई इस जग में जिसको सारे प्यार करे आकर दुनिया में बदले तू सब के ही हालाथ देना हो तो दीजिये जनम जनम का साथ देना हो तो दीजिये जनम जनम का साथ जुलस रहे थे गम की धूप में क्यार किछाया हम्ति किया जीवन की सूनी सी राह में तुमने अपना हाथ दिया होगी क्या इससे बढ़कर दुनिया में कोई सोगार देना हो तो दीजिये जनम जनम का साथ देना हो तो दीजिये जनम जनम का साथ बंधन सारे दुख के मिटा कर मुझको जीवन दान दिया मेरी हर एक सास पे बाबा अब है तेरा नाम लिखा अतिंद्रिय सुख के जूले में जूलू मैं दिन राथ देना हो तो दीजिये जनम जनम का साथ मेरे सिर पर रख दो बाबा अपने ये दोनों हाथ देना हो तो दीजिये जनम जनम का साथ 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 तो प्यार का सागर है तेरी एक बूंद के प्यासे हम लोटा जो दिया तुने चले जाएंगे जहां से हम तु प्यार का सागर है तु प्यार का सागर है तेरी एक बूंद के प्यासे हम तु प्यार का सागर है घायल मन का पागल पंची उड़ने को बेखरार पंख है कूमल आख है धुंदली जाना है सागर पार जाना है सागर पार अब तु ही इसे समझा राह भूले थे कहां से हम तु प्यार का सागर है तेरी एक बूंद के प्यासे हम तु प्यार का सागर है इधर जूमते गाये जिन्दगे उधर है मौत खड़ी कोई क्या जाने कहां है सीमा उलजन आन पड़ी कानों में जरा कह दे कानों में जरा कह दे कि आए कोन दिशा से हम तु प्यार का सागर है तेरी एक बूंद के प्यासे हम तु प्यार का सागर है तु प्यार का सागर है आए तु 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 आए भगवान भगत भर देरे छोली तेरे पार खड़ा हदवान धगत भर देरे जोली तेरा होगा बड़ा पहसान के युग युग तेरी रहे की शान भगत भर देरे जोली तेरे द्वार खड़ा हदवान तेरे सारे धरती देख ले दोला गगन है सारा धीक मांगने आया तेरे दर जगत का पालन हारा रे जगत का पालन हारा मैं आज तेरा मेहमान मैं आज तेरा मेहमान पर रखरे मुझे को जरा पहचान भगत भर देरे जोली तेरे बार खड़ा भगवान भगत भर देरे जोली भगत भर देरे जोली तेरे बार खड़ा भगवान अज खड़ान आज आज गतक भगवान आज जोली ड़ देरे जोली इसकाज आज वे आज बारे देरे दोली आज लुटा देरें सरवस अपना मान ले कहना मेरा मिट जाएगा पल में तेरा जनम जनम का फेरा रे जनम जनम का फेरा तू छोड सकल अभिमान अमर कर लेरे तू अपना दान भगत भर देरे छोली तेरे द्वार खड़ा भगवान प्रणा दाना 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 प्रणा ड्रणा स्वार देरे खड़ा थाट बाट ये महल चोबारे शण भंगुर है सारा थाट बाट ये महल चोबारे शण भंगुर है सारा वारत के ये जूठे बंधन तू ना किसी का प्यारा रे तू ना किसी का प्यारा बस एक सखा तेरा नान पस एक सखा तेरा नान मिला दे तुझ से तेरा भगवान भगत भर देरे चोली तेरे द्वार खडा भगवान भगत भर देरे चोली तेरा होगा बड़ा एहसान तेरा होगा बड़ा एहसान युग युग तेरी रहेगी शान भगत भर देरे चोली भगत भर देरे चोली तेरे बार खडा भगवान भगत भर देरे चोली भगत भर देरे चोली उम्शान्ती आपने देखा होगा ओशन का जो सर्फेस होता है सर्फेस में बहुत सारी लहरे होती है जैसे वो लहरे आती है अपने साथ बहुत सारा जो कच्रा होता है उसको भी लेकर आती है और फिर जैसे लहरे वापस जाती है तो वो कच्रा भी उन लहरों के साथ जाता है इस तरह से सर्फेस पर बहुत सारी लहरे बहुत हलचल होती है लेकिन जितना ही आप उस OCN के BASE में जाएंगे तले में जाएंगे तो आपको बहुत सारे ट्रेशर्ज मिलेंगे और वहाँ बहुत स्थिर्टा भी होती है उसी तरह से जब हम life को surface पर जीते हैं surface पर जीना मीनिंग जो situations जो दिखाई दे रहा है उनी चीजों को देखते हुए जीते हैं तो हमारे मन में भी बहुत हलचल होती है लेकिन जितना ही उन situations में रहते हुए हम deep जाते हैं अपने अंदर की गहराईों में जाते हैं तो हम कहीं न कहीं बहुत stillness को महसूस करेंगे और उस stillness के साथ हमें बहुत सारे treasures जैसे शान्ती, खुशी, शक्ती उन्हें भी हम अनुभव कर सकते हैं तो आज से हम रोज कुछ समय निकाले बाहर की बातों से अपने attention को हटा कर अपने अंदर के उन treasures को अनुभव करने के लिए ओम शान्ती बाबा बाबा मेरा बाबा बाबा शिव बाबा मेरा बाबा शिव भोला भंदारी तेरी प्रीत है न्यारी कल्यान कारी साजन निराकारी शिव भोला भंदारी तेरी प्रीत है न्यारी कल्यान कारी साजन निराकारी शिव भोला भंदारी तेरी प्रीत है न्यारी तू गुणों का है साजर तू ही पत्त पावन है जीवन की नईया का खिवया मेरा साजन है तू गुणों का है साजर तू ही पत्त पावन है जीवन की नईया का खिवया मेरा साजन है दीफ्य द्रिष्ट का दाता स्रिष्ट चर्क का ग्याता मेरी जीवन नईया तोने पार लगा दे शीव भोला बंदारी तेरी प्रीत है नारी कल्यान कार साजन निराकारी शीव भोला बंदारी तेरी प्रीत है नारी शीव भोला बंदारी तेरी प्रीत है नारी बाबा बाबा मेरा बाबा बाबा शीव बाबा मेरा बाबा तू पिता है और शिक्षक तू ही सद्गुरु है पारसना धहर चैता है तू स्रिष्टी का बीज है हां तू पिता है और शिक्षक तू ही सद्गुरु है पारसना धहर चैता है तू स्रिष्टी का बीज है गीता ज्यान का दाता सबका भाग विधाता तेरी गत्मत न्यारी श्री मत भी सबसे प्यारी शिव भोला भंडारी तेरी प्रीत है न्यारी कल्यान कारी साजन निराकारी शिव भोला भंडारी तेरी प्रीत है न्यारी शिल भोला मन्दारे तेरी पीत है नारे मैंने चाहा तुझको जब से मन तेरा हुआ है आके तुझको जीवन मेरा सवर ने लगा है मैंने चाहा तुझको जब से मन तेरा हुआ है आके तुझको जीवन मेरा सवर ने लगा है सर्व सित्रिका दाहा नीठा प्यार शिव भाबा तु सदा ही सुखकारी हम तेरे आभारी शिव भोला मन्दारे तेरी प्रीत है नारे तल्यान कारी साजन निराकारी शिव भोला मन्दारे तेरी प्रीत है नारे। मेरा कोई ना सहारा बिन ते मेरा कोई ना सहारा बिन तेरे मेरा कोई ना सहारा बिन तेरे प्यारे प्यारे शिव बाबा मेरे सहारे दाता शिव बाबा मेरे मेरा कोई ना सहारा बिन तेरे मेरा कोई ना सहारा बिन तेरे शिव बाबा की वैया मेरे मेरा कोई ना सहारा बिन तेरे शिव बाबा की वैया मेरे मेरा कोई ना सहारा बिन तेरे शिव बाबा की वैया मेरे शिव बाबा की वैया मेरे तेरे बिन तेरे तेरे बिना मेरा है कोई यहां प्रभु तुम्हे छोड मैं जाओ कहा मुझे भागए है दर तेरे शिव बाबा की वैया मेरे मेरा कोई ना सहारा बिन तेरे शिव बाबा की वैया मेरे मेरा कोई ना सहारा बिन तेरे शिव बाबा की वैया मेरे मेरे नैना जो कल थे तरस रहे तुझे पाकर प्रेम में बरस रहे अर्मान की ये सब पूरे शिव बाबा की वैया मेरे मेरा कोई ना सहारा बिन तेरे शिव बाबा की वैया मेरे मेरा कोई ना सहारा बिन तेरे शिव बाबा की वैया मेरे मैंने यू तो चोरा सी जनम लिया पर इसी जनम तेरा गोद मिला ये जनम अनमूल है मेरे शिव बाबा की वैया मेरे मेरा कोई ना सहारा बिन तेरे शिव बाबा की वैया मेरे मेरा कोई ना सहारा बिन तेरे शिव बाबा की वैया मेरे तुम जीवन में जब से आए मैंने कितने खुशियां पाए हरे जीवन में रंग सुने हे रे शिव बाबा खिवे या मेरे मेरा कोई न शहारा बिन ते शिव बाबा कि वईया मेरे मेरा कोई न शहारा बिन ते शिव बाबा कि वईया मेरे मैंने सोचा नहीं था कभी भगवन मिलेगा तु मुझे और ये जीवन मिलेगा तु मुझे और ये जीवन तुने की ये उपकार घनेरे शिव बाबा कि वईया मेरे मेरा कोई न सहारा बिन ते शिव बाबा कि वईया मेरे मेरा कोई न सहारा बिन ते रे शिम बाबा की मैया मेरे तुम ही मेरे नयनों के हो तारे तुमने हर संकट को टाले तेरा हाथ जो था में न डूबे शिव बाबा की मैया मेरे मेरा कोई न सहारा बिन ते शिव बाबा की मैया मेरे मेरा कोई न सहारा बिन ते रे शिव बाबा की मैया मेरे सब दोशों के साथ स्विकारतिया कितना मुझे तुमने त्यार दिया कितना मुझे तुमने त्यार दिया तिया वो जो कभी न थे सोचे शिव बाबा की मैया मेरे मेरा कोई न सहारा बिन ते शिव बाबा की मैया मेरे प्यारे प्यारे शिव बाबा की मैया मेरे प्यारे प्यारे शिव बाबा मेरे मेरा कोई न सहारा बिन ते रे शिव बाबा की मैया मेरे मेरा कोई न सहारा बिन ते रे शिव बाबा की मैया मेरे मेरा कोई न सहारा बिन ते रे शिव बाबा की मैया मेरे बाबा, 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 ओ मेरे बाबा, बाबा ओ मेरे बाबा, बाबा, मेरे बाबा, सबके बाबा, प्यारे बाबा, प्यारे बाबा, मीठे बाबा, भोले बाबा मेरे बाबा, सबके बाबा, प्यारे बाबा, प्यारे बाबा, मीखे बाबा, भोले बाबा पन पन करू तुझे यार, मेरे बाबा, रग रग समाया तेरा प्यार मेरे बाबा, बल बल करू तुझे यार, मेरे बाबा, रग रग समाया तेरा प्यार, मेरे बाबा, मेरे बाबा, सबके बाबा, प्यारे बाबा, प्यारे बाबा, मिठे बाबा, भोले बाबा मेरे बाबा, शक्की बाबा, प्यारे बाबा, प्यारे बाबा, मिखे बाबा, भोले बाबा तूने दिया मुझे बुणों का खजाना, कितना सुख देता बाबा तेरा आना तूने दिया मुझे बुणों का खजाना, कितना सुख देता बाबा तेरा आना तूने दिया मुझे स्लिह का खजाना, सच हो गया है मेरा हर सपना अमरित वेले तेरे प्यार का मैं जूला जूलूं, भूले जाओं सारा जहान मेरे बाबा, तू ही तो मेरा हमसफर मेरे बाबा, तेरे संकोई ना फिकर मेरे बाबा, पन पन करू तुझे यार मेरे बाबा, मेरे बाबा, सबके बाबा, प्यारे बाबा प्यारे बाबा, मिठे बाबा, भूले बाबा मेरे बाबा, सब्की मामा, प्यारे बाबा, प्यारे बाबा, पीखे बाबा, भोले बाबा हर तरफ तेरा ही नूर दिखे तेरी आद बिन मेरे दिन है फिके हर तरफ तेरा ही नूर दिखे तेरी आद बिन मेरे दिन है फिके हो मर हम लगाई मुझे तुने मिलके तेरे गुण गाउं बस तु ही तु दिखे मर हम लगाए मुझे तुने मिलके तेरे गुण गाउं बस तु ही तु दिखे तेरे कदमों पे ही सदा मैं कदम रखू गिरने का ना कोई सवा मेरे बाबा बन गए सारे मेरे का मेरे बाबा पल पल करू तुझे यार मेरे बाबा रग रग समाया तेरा प्यार मेरे बाबा सबके बाबा प्यारे बाबा प्यारे बाबा मीठे बाबा भोले बाबा मेरे बाबा सबके बाबा प्यारे बाबा प्यारे बाबा मीठे बाबा भोले बाबा तुही हो माता पिता तुही हो तुही हो बंधु सखा तुही हो तुही हो माता पिता तुही हो तुही हो बंधु सखा तुम्ही हो तुम्ही हो साथी तुम्ही सहारे कोई ना अपना सिवा तुम्हारे तुम्ही हो साथी तुम्ही सहारे कोई ना अपना सिवा तुम्हारे तुम्ही हो नईया तुम्ही हो मर्या तुम्ही हो बंधु सखा तुम्ही हो तुम्ही हो माता पिता तुम्ही हो तुम्ही हो बंधु सखा तुम्ही हो सखा तुमी हो तुमी हो माटा पिता तुमी हो तुमी हो बंदू सखा तुमी हो जो खिल सकेना वो फूल हम है तुमारे चरणों की धूल हम है जो खिल सकेना वो फूल हम है तुमारे चरणों की धूल हम है दया के द्रेश्टी सदा ही रखना तुमी हो बंदू सखा तुमी हो जया की धृष्टी सदा ही रखना तुमी हो बंदू सखा तुमी हो तुमी हो माता विता तुमी हो तुमी हो बंदू सखा तुमी हो तुमी हो माता विता तुमी हो तुमी हो बंदू सखा तुमी हो आपकी फर्माईश हम ना तो गिला करते हैं ना शिक्वा करते हैं आपकी फर्माईश तो एक बहाना है इसी जरीय हम आपसे मिला करते हैं यारे साथियों रूहानी गेतों के सफर का नाम है आपकी फर्माईश और मैं ब्रम्हकुमार सतेश आप सभी का इस बहतरीन सो में आपके मन पसंदीदा सो में आपका स्वाकत करता हूँ इश्वरिय विश्विद्याले के अनेक गीतों को जो जीवन देते हैं जो बहुतों का भागे बनाते हैं जो बहुतों का साव वर्धन करते हैं जो ग्यान वर्धक हैं जो पेरक हैं और जो एक अच्छे उंदा जीवन का निर्मान करते हैं ऐसे रूहानी गीतों को आप फरमाईश करते हैं और हम आपको उस कहानी को बताते हैं कैसे इस गीत को अन्रिमान हुआ, किसने गीत लिखा, किसने गीत को संगीत दिया है और किसने गाया है उसके पीछे की कहानी बताते हैं, अदभुद गीत हैं, ऐसे गीतों का रूहानी सफर है आपकी फर्माईश तो एक बार फिर से आप सबे का आपकी फर्माईश में मैं ब्रह्मा कुमार सतीश हार्दिक स्वागत करता हूँ तो प्यारे साथियों चलते हैं गीत और संगीत के इस रूहानी सफर में सुहावने सफर में पर्थम पड़ाव पर बीके गीता जी करनूल आन्ध प्रदेश से एक बहुत ही प्यारे से उंदा गीत की फर्माईश करते हैं और गीत की बोल हैं तुम्हारी याद बाबा एक अनोखी शक्ति भरती है कि जैसे टिम की माते लोग की फिर से जियों की जक्ति है बड़ा प्यारा सा गीत है अधभूत है और बड़ा इस पर इंस्पिरेशन मिलता है आप सुनिये देखिये और मुस्कुराइए और अपने आपको शक्ति से ताजा कर लीचिए सुनिये तुम्हारी याद बाबा इक अनोखी शक्ति भरती है तुम्हारी याद बाबा इक अनोखी शक्ति भरती है कि जैसे तिम्ति मादिलों की तिर से जोती जलती है तुम्हारी याद बाबा इक अनोखी शक्ति भरती है क्या Chaos कृच्वर्ण प्रभूर्ण की शेय। ऐ जैसे प्रफ्ण dość pad ﷺ खहुत में प्रफली को प्रफलूर्ण ख्याइव, श्माहम। अन्धेरे हों खनेरे पर फलक से रौशनी मिले तुम्हारी एक जलक से बाबा जैसे जिंदगी मिले तसली दिल को देती है ये सारे कश्ट खरती है तुम्हारी आद बाबा एक अनों की शक्ति बरती है तुम्हारी आद तस्तुरी है जिंदगी मिले इसने मन को मेहकाया सही ये बात है कि तुम्हारी है कि तुम्हारी हमने क्या नहीं पाया तभी तो प्रेत अखियों से ये बन सावन बनसती है तुम्हारी आद बाबा एक अनों की शक्ति बरती है तुम्हारी आद अनों की छेटर तुम्हारी ये यादि दंगा जल है जिससे मन के मेल दुलते हैं चेहरों पे चमत आती है खुशी के फूल खिलते हैं ये ही संजीवनी बूटी जो जीवन का दाज करती है तुम्हारी याद बाबाई अलोखी शक्ति भरती है तुम्हारी याद बाबा इक अलोखी शक्ति भरती है कि जैसे टिंती मादि लोखी जैसे टिंती मादि लोखी इस जो दी चलती है तुम्हारी याद बाबा इक अनोखी शक्ति भरती है तुम्हारी याद बाबा इक अनोखी शक्ति भरती है तुम्हारी याद बाबा इक अनोखी शक्ति भरती है कि जैसे टिंती मादि लोखी फिर से जोती जगती है अंधेरे हो घनेरे पर फलक से रोशनी मिले कि जैसे जिन्दगी मिले एक नई जिन्दगी मिले बड़ा अदभुद गीत है ये कस्तूरी है ये जीवन दान देने वाली संजीवनी बूटी है और ये गंगा जल है जो आत्मा को निर्मल बना देती है क्या क्या नहीं है उस परमात्मा की मधुरी सुड़ती में प्यारी साथियों, हम जितना समय मिले उस परमात्मा से अपने मन की तार को जोड ले और क्या क्या अद्भुत्च मतकारिक इसमें उपलब्धियां होती हैं, फायदे हैं, वो आप याद में रह करके देखेंगे कितने बड़े-बड़े संकट होते हैं, परमात्मा का नाम लेते ही हम उस संकट से मुक्त हो जाते हैं इस गेत को गाया है हम सब की पारशुगाई का कविता कृष्ण मूर्थिची ने और इसको संगीत बद्ध किया है हम सब के प्रिय संगीतकार और गायक ब्रम्हकमार ओम व्याष्छी हाजी ओम व्यास जी वही जो भरत व्यास जी के भतीजे लगते हैं बहुत सुंदर सुंदर से आपने गीतों की रचना भी किया है संगीत बद्ध भी किया है मूलताप राजिस्थानी गायक है बहाँ सुन्दर से गीतों की उन्होंने हमारे इसी शुरी विश्विद्याले में उपलब्धिया प्रदान की है तो अद्भुत है और इस गीत को जो मैं लिख रहा था तो ऐसा लगता था कि परमात्मा की याद के अतरिक तोर है क्या स्वासों स्वास उसका सिमरन करें तो जीवन एक नई उर्जा से भर जाता है हम अद्भुत उपलब्धियों से अद्भुत प्राप्तियों से भर जाते हैं उसकी याद वो कस्ट निवारक है निस संदे परमात्मा की मधोरी स्मरती उसके प्रेम में समा देती है और जीवन को प्रेम मैं बना देती है निसकंटक बना देती है नया जीवन प्रदान करती है और परमात्मा से हमको मिला देती है तो प्यारे साथियों, ऐसे से गीतों को सुनिये, देखिये और मुस्कुराते रहिए, शक्तिशाली बन जाई तो साथियों, गीत और संगीत के आगले पड़ाओ पर, बीके सुमनशी, अहमदाबाद गुजराच से, बहुत ही उमदा, बड़े प्यारे से गीत की फर्माईश करती हैं, और गीत के बोल हैं, उपकार तुम्हारा बाबा, किन शब्दों में गाउं, इस दिल ने जो पाया है वो कैसे में समझाएं, बड़ा प्यारा से गीत हैं, सुनिए, फिर इसकी कहानी सुनें दावाद में उपकार तुम्हारा बाबा, किन शब्दों में में गाउं, इस दिल ने जो पाया है वो कैसे में समझाएं, बड़ा बाबा, किन शब्दों में में गाउं, इस दिल ने जो पाया है वो कैसे में समझाएं, उपकार तुम्हारा बाबा मरु भूमि बनी जीवन में हरियानी बन कर आएं मुर्जास इस मन पर, खुशहाली बन कर चाएं तुलना के योग नहीं तुम्हुक्मा किसकी बताओं इस दिल ने जो पाया है वो कैसे में समझाएं, उपकार तुम्हारा बाबा दुर्गं जीवन के रेस्ते पग पग पर कोटे चुगते सीजी शाहिन मानता दानता में थे परते दानता में थे परते पथ सुगम बनाया तुने बस तेरी मही मागाओं इस दिल ने जो पाया है वो कैसे में समझाएं, उपकार तुम्हारा बाबा निश्चिंत बनाया जीवन चिंता हर न सिखाया हर मन की पीडा पीना तुमने हमको सिखाया तुमने हमको सिखाया तुमसे हर बुन को लेकर सबको मैं गुनी बनाओं इस दिल ने जो पाया है वो कैसे मैं समझाओं उपकार तुम्हारा बाबा किन शब्दों में मैं गाओं इस दिल ने जो पाया है वो कैसे मैं समझाओं उपकार तुम्हारा बाबा तो प्यारी साथियों सुना आपने बहुत ही सुन्दर बड़ा उंदा मर मर्शपर्शी गीत जो परमात्मा की प्रेम में समा देता है और आपको बताते हुई हर्श हो रहा है कि हमारी इस गीत और संगीत के इस सफर का ये प्रथम गीत है जिस गीत का निर्मान हुआ था मैं माउन चाबू में आया और तमाम ऐसे अकेजन होते रहे जब गीत बनाने पड़े जब हम मिलकर की गाते रहे हमारी अतियादर्णी दादी प्रकाश मनी जी हम सब को नया जीवन दिये गीत कार की रूप में गायक की रूप में आज उस मुकाम तक पहुँचाया कि अपने उपर भी गर्भ होता है प्यारी साथियों दादी कहा करती थी इस अकेजन पर तुमको गीत गाना है आपको गीत गाना है और हम सब जिनके अंदर कुछ भी नहीं था जब दादी जी ने वो सेवा दी तो सेवा की साथ साथ प्रोशाहित किया और हमारे सब के गीतों को हमारे इस जीवन को एक मुकाम पर पहुंचा है तो मुझे याद है इस गीत का जब निर्मान हुआ तो मुझे भी नहीं पता लगा एक भाई बांबे के आसपी जी आए और उननका सतेश जी आपके पास कुछ गीत हो तो हम अल्बम तयार कराना चाहते हैं आप गीत दीजिए तो मैंने गीत दिया और वो प् गीतों में से एक ही गीत मेरा चैन हुआ और वो चैन भी हो गया है निर्मान भी हो गया है बन भी गया है मुझे कुछ भी नहीं पता था और ओम शांति भोवन अभी नय नय निर्मित हुआ था और ओम शांति भोवन में मैं हॉल में जा रहा था क्लास में जा रहा था और जै इस दिल ने जो पाया है, वो कैसे मैं समझाओं? ये गीत जैसे मेरे कानों में पड़ा, तैसे मैं अवाक रहे गया, अरे ये तो मेरा लिखा हुआ है, ये गीत कब बन गया, इतना अच्छा बन गया है, ये मुझे इसका भान नहीं था, और मेरी खुशियों का पारावार नही किया जा सकता है और प्यारी साथियों आज तक भी नहीं पता लगा कि इस गीत के गाईका कौन है इस गीत के प्रोडिूशर कौन है आज भी ने गीतख को बनवाया जब हमने उनसे पूछा कि भाई हमको जुरुत पढ़ती है ये गीत के गायक का नाम तो बताओ तो उन्होंने कहा कुछ नहीं सतिश भाई आपकी गीत को लेकर के हमने हमारा ये एक मंडली थी गाने वालों का संगीत कारों का मुझे सबका नाम भी नहीं पता है और मैंने कुछ भी इसके उपर कुछ भी खर्च नहीं किया वे नहीं किया केवल उनको बुलाया परमात्मा का संदेश दिया इश्वरी गीतों के बारे में बताया कि आप सबको गाना है उस सब ने निशुल्क भाई से और एक दम निश्वार्द भाव से इस बाबा की गीत को बाबा के चवणों में अरपन किया और आज ये गीत यादगार बन गये हैं और ताज़ू भी होता है अश्यर होता है कि इसने उम्दा गीत होने के बाद ये नहीं पता लगता है कि इसके संगीत कार कौन है और इसके गायक कौन है बड़े अच्छे अच्छे गीत, पूरे अल्बम में एक ही गीत मेरा लिया गया, और मेरा भी अनभव ये रहा कि अच्छे अच्छे गीत डे सारे थे, उनको ना ले करके केवल एक ही गीत लिया गया, कारण क्या था, कि उन दिरों में जब मैं आया, तो हिंदी बड़ी अच् दादी जी कहा करती सती शाओ और इस गीत को गाओ मैं नया नया था और मुझे भी इस गीत की प्रैक्टिस नहीं थी हाला कि मैं कुछ लाइने सुनाता था दादी श्रमा करकी कि दादी हमारी प्रैक्टिस नहीं है लेकिन फिर भी दादी कहती कितना प्यारा सा गीत है मुझे नहीं लगता था कि ये दादी जी को और सबको क्यों इतना अच्छा लगता है। लेकिन कुछ दिन के बाद जब मैंने इसकी नजाकत को देखा, इसकी नफासत को देखा, इसके अंदर जो तरनूम है, जो गाय की देखी, तब लगा कि वाह, दादी जी हमारी कितनी रतन पार्खी थी, वो समझती थी, किस गीत की गरीमा क्या है, उसके अंदर की खोपसूरती क्या है, वो दादी जी बजाय करती थी। तो प्यारी साथियों, अद्भूत गीत, यह हमारी जीवन का प्रथम गीत है, जहां हजारों गीतों का निर्मान हुआ, तो वो पहली भेट आपको प्रस्तुत है, ऐसे गीत को सुनिये और आप भी आनंद से भर जाईए। तो प्यारी साथियों चलते हैं, गीत और संगीत के इस स्वहने सफर में अगले पड़ाव पर, और आप यह सफरते कर रहे हैं मेरी साथ यानि ब्रह्मा कुमार सतेशी के साथ। अगले पड़ाव पर, बिके अंजली जी, आबू रोट से, बहुत ही सुन्दर, बड़े प्यारे से गीत की फरमाईश करती है, और गीत के बोल हैं, दिल का यही है कहना, बाबा पास तुम्हारे रहना, बढ़ा प्यारा सा गीत है, बाबा के दिल के पास रहें, यहीं अंजली का दिल कहता है, सुनिए और मुस्कुराईए और परमात्मा के सानिध्य का अनुभू किशिए। दिल का यही है कहना, बाबा पास तुम्हारे रहें, दिल का यही है कहना, बाबा पास तुम्हारे रहें, आव्यत वतन से योही आके हमसे मिलते रहना, संगम की ये मुलाकाते, बरसाई इस नह बरसाते, दिल का यही है कहना, बाबा पास तुम्हारे रहना, पास तुम्हारे रहना, मुलाद की रहना, बाबा पास तुम्हारे रहना, दिल के लगाना, बाबा रहना, रहना, बाबाबा रहना, हमारे खातिर आप बाबा परमधाम से आए हमारे खातिर आप बाबा परमधाम से आए मीठे मीठे बच्चे कहके मुरली हमें सुनाए प्यार तुम्हारा इतना पाए किस्मत का क्या कहना संगम की ये मुलाकाते बरसा इसने बरसाते दिल का यही है कहना गुबा पास तुम्हारे रहना पास तुम्हारे रहना फ्यल्ड ह्यार किस्टो तुम्हारे श्याओ रहना जैसे यहारे पास तुम्हारे अज्से पुम्हारे बरसा पास तुम्हारे भी इतनाा आए तुम्ही सावन के तुम्ही सा सोचे मन में बात यही है तुम्ही सावन के तुम्ही सा सोचे मन में बात यही है इसके सीवा बाबा मन में और कुछ भी नहीं है लग लगन है ऐसी अब तो पहन गुणों का गहना संगम की ये मुलाकाते बरसा इस नह बरसाते दिल का यही है कहना बाबा पास तुम्हारे रहना बाबा पास तुम्हारे रहना बाबा पास तुम्हारे रहना तो प्यारी साथियों सुना आपने बड़ा प्यारा सा गीत है दिल का यही है कहना बाबा पास तुम्हारे रहना प्यारी साथियों इस गीत के रचनकार हैं हम सब के प्रिये भ्राता रमेश जी मधुवन निवासी हैं हमारी साथ मधुरवानिक गृप में गीत गाया भी करते ह आपमें तमाम गीतों की रचना की है, बहुत अच्छे अच्छे गीतों की रचना की है लेकिन इनको सबसे ज़्यादा साथ दिया है, सहयोग दिया है हम सबके प्रिय भ्राता संगीतकार ब्रह्महक्मार सुधीरपाल जी ने हैं जी हाँ, सुधीर पाल ने अनेकों गीतों को संगीत दिया है इस गीत का भी संगीत उन्होंने दिया है और गाया है सुधीर पाल जी ने, गाया है पूरन जी ने और उनके साथ गाया है सुधैना गाईका जी ये सब प्राया उरिशा के गायक हैं बड़े अद्भूत गायक हैं इन सबने मिलकर इस गीत को एक उचाहिया पजान की हैं आज भी गीत बज़ता है तो मन बाबा के प्यार में खो जाता है फिर दिल का यही है कहना बाबा पास तुम्हारे रहना ऐसे गीत को सुनिए मुस्कु प्राये और आनदी जी तो प्यारे साथियों हमारे इस एपिसोड का अंतिम पढ़ाओ बीके आरब जी तिरुपती आंध्रदेश से बड़े अद्भूत गीत की फरमाइश करते हैं और गीत के बड़े प्यारे से बोल हैं किन शब्दों में आपका धनिवाद करें दिन रात की ये सेवा हम याद करें धनिवाद हिर्देश से दिल से उसका शुक्रिया करें और भाव से भरे रहें बड़ा अद्भूत गीत हैं सुनिये देखिये और फिर बताते हैं इसकी कहानिये किन शब्दों में आपका धनिवाद करें किन शब्दों में आपका धनिवाद करें दिल रात की ये सेवा हम याद करें जिन शब्दों में आपका धनिवाद करें दिल रात की ये सेवा हम याद करें किन शब्दों में आपका धनिवाद करें बेहद का प्यार आपने हमको है दिया हेरा हमें बना कर श्रीम गार है किया श्रीमत से मन्चमन का आवाद हम करें किन शब्दों में आपका धनिवाद करें दिन रात की ये सेवा हम याद करें किन शब्दों में आपका धनिवाद करें किछते हमारे प्यार में अब तक भी आ रहे हूं रत को समाल ते वे वादा निवा रहे हो ऐसे ही प्यार पर जा निसार हम करें किन शब्दों में आपका धनिवाद करें दिन रात की ये सेवा हम याद करें किन शब्दों में आपका धनिवाद करें संगम युग में बाबा आप गर के मिलते रहे न हमने है सोचा आपसा बन करके ही है रहना दिल की यही है आरज प्रभ साथ हम रहें तिन शब्दों में आपका धनिवाद करें दिन रात की ये सेवा हम याद करें किन शब्दों में आपका धनिवाद करें तो प्यारी साथियों सुना अपने बहुत ही सुन्दर गीत कदम कदम पर परमात्मा की देन कानभो करते हुए हिरदे से यही निकलता है कि उसको हम धनिवाद करते रहें सच पुछा जाये तो अध्यात्म का एक सबसे बड़ा आयाम यही है कि हम पल पल अपने शरीर को प्रकृति को अपने साथियों को जिनों ने हमको पाला पूशा जो बड़ा किये और जो हमको इसी योग ही किये सबसे अधिक उस परमात्मा का धनिवाद करते जाए धनिवाद जो करता है वो अहो भाव से भर जाता है वो सुपात्र बन जाता है वो प्रेम का पात्र बन जाता है और धन्यवाद में एक ऐसी क्षमता है जो आपको आरोग प्रजान करता है जो आपको लंबा जीवन देता है और जो आपको एक नया जीवन भी दे देता है तो प्यारे साथियों हमेशा हमारा एक्टिचूड वो ग्रेटिचूड वाला होना चाहिए धन्यवाद करते जाएं और भाव से भरे रहें तो सचमुच आप परमात्मा के प्रेम के सुपात्र बन जाएंगे इस गीत को स्वर्द दिया है हम सब के प्रिये पाशुगायक सुरे स्वाटकर जी ने इस गीत को संगीत बद किया है शाम सदरांगनी जी ने और उनका साथ दिया है ग्रीश वाधवानी जी ने बड़ा अद्भुद गीत बन गया है और मैं उस समय उपस्थित था जब इस गीत की रिकॉर्डिंग हो रही थी प्यारी साथियों मुझे याद है इस गीत की रचना तो तब हुई जब शांति वन में आबू रोड के नीशे यहाँ पर इस परिशर में ये गीत मैंने प्रथम बार हम थे और हमारे साथ हमारे सहगायक बिके मेहंदर जी थी दोनों ने गीत गाया किन शब्दों में आपका धन्यवात करें बाबा धन्यवात की वो स्वर बराबर गूंचते रहे और हम सबका ये सोभागी रहा है कि सामने निराकार परमपिता परमात्मा शिव का दादे गुलजार दादे के तन में अवतरण हुआ है तो शुबाबा और ब्रिम्हा बाबा दोनों बाप और दादा दोनों आत्मा है जब उनके तन में आती हैं तो एक गजब का एक अलग ही नजारा होता है वो हसीन जलवे बिखरते हैं और वातावर्ण में परमात्म आउतरण की वो अनभूती हम सब करते हैं ऐसे क्षणों में इस गीत को निर्मान किया था और आगे चल करके जब इस गीत की रिकॉर्डिंग हुई तो इसको हमने जनल बनाया किन शब्दों में आपका धन्यवाद करें जिन रात की ये सेवा याद करें पड़ा अद्भुद गीत बन गया और मुझे याद है कि जब इस गीत को गा रहे थे तो हमारे श्याम भाई ने जो डारेक्टर है इस गीत के मुझे डारेक्टर उन्होंने कहा कि सुरेश जी याद कीजिए मिया जी को याद कीजिए यानि मुहम्मद रफेजी स्टाइल में आप गाई तो उन्होंने इस स्वर को इस गीत को ऐसा स्वर कि क्या से क्या गीत बन गया सच मुझ कदम कदम पर उस परमात्मा का धन्यवात करते चले इसी में जीवन की सार्थता है तो प्यारे साथियों गीत और संगीत का इतना सुहाना सफर मन तो नहीं करता है कि आपसे विदा लें लेकिन समय समात हो गया है फिर मिलेंगे आपसे अगले एपिसोड में तब तक इजाज़त दीजिए और अपने मन पसंदीदा गीतों को स्क्रीन पर दिये गए वाटस अप नंबर पर हम तक जरूर पहुँचाएंगे हम आपके मन पसंदीदा गीतों को आपके चुनिंदा गीतों को आप तक जरूर पहुँचाएंगे आपको दिखाएंगे आपको बताएंगे और इस गिर्थ की पीछे की पूरी कहानी भी सुनाएंगे तो सुनते रहिए, देखते रहिए, मुस्कुराते रहिए अपना मन पसंदी दाशो आपकी फर्माईश मेरी भी सुन ले अरज मुझे घर बुलाता है भगवाँ है कहा रे तू, है खुदा है कहा रे तू है सुना तू भट के मन को रह दिखाता है मैं भी खोया हूँ मुझे घर बुलाता है भगवाँ है कहा रे तू, है खुदा है कहा रे तू मैं पूचा करूँ या नमाजे परूँ अरगा से करूँ दिन रे ना तो मंदिल मिले ना तो गिरजे मिले तुझे डूडे थके मेरे ने तुझे डूडे थके मेरे ने तुझे डूडे थके मेरे ने जो भी रस में है वो सारी मैं निभाता हूं इन करोडों की तरह मैं सर जुकाता हूं भगवान है कहारे तू है खुदा है कहारे तू ते रहे नांब के तू तेरे चहर गई तुझे पाने की राओं है कई हर राह चला पर तू ना मिला तू क्या चाहे मैं सुझा नहीं तू क्या चाहे मैं सुझा नहीं सुझे बिन समझे जतन करता ही जाता हूँ तेरी जिद सर आँखों पर रखके निभाता हूँ भगवाद है कहां बे तू ऐ खुदा है कहां बे तू भगवाद है कहां बे तू ऐ खुदा है कहां बे तू हुदा है कहां बे तू पिश्वर अपने साथ है दरने की क्या बात है सदा सफलता साथ हमारे सदा सफलता साथ हमारे हाथ में उसके हाथ है पिश्वर अपने साथ है दरने की क्या बात है सदा सफलता साथ हमारे हाथ में उसके हाथ है पिश्वर अपने साथ है दरने की क्या बात है समय से पहले भाग से ज्यादा बोलो किसने पाया है तेरा था जो तुझे मिला है कोई तो छीन न पाया है समय से पहले भाग से ज्यादा बोलो किसने पाया है तेरा था जो तुझे मिला है कोई तो छीन न पाया है जीवन प्रभु सौगात है पिर काहे तिक रात है सदा सपलता साथ हमारे हाथ में उसके हाथ है इश्वर अपने साथ है दरने की क्या बात है जिसके इनाम से कितनों के ही बिगडे काम तो बन जाते जिसकी याद से जनम जनम के कश्ट सभी मिट जाते सामने वो दिन रात है यार की वर साथ है सदा सपलता साथ हमारे हाथ में उसके हाथ है इश्वर अपने साथ है दरने की क्या बात है इश्वर अपने साथ है दरने की क्या बात है इश्वर अपने साथ है दरने की क्या मात है आसरा इस जहां का मिले ना मिले मुझको तेरा सहारा सदा चाहिए चांद तारे फलक पर दिखे ना दिखे मुझको तेरा नजारा सदा चाहिए मुझको तेरा नजारा सदा चाहिए आसरा इस जहां का मिले ना मिले जग में खुशिया है कम और ज्यादा है गम जहां देखो वहां है भरम ही भरम मेरी महफिल की शम्मा जले ना जले मेरे दिल में उजाला तेरा चाहिए कभी अनुराग है कभी वैराग है जहां बसते हैं माली वही बाग है जहां बसते हैं माली वही बाग है मेरी चाहत की दुनिया बसे ना बसे मेरे दिल में बसे रा तेरा चाहिए मेरे दिल में बसे रा तेरा चाहिए मेरी तेर ही है चाहल और ये पथ है विशाल हर कदम पर मुसीबत है तु ही समहाल पैर मेरे धके ये चले ना चले फैर मेरे धके ये चले न चले मेरे दिल को इशारा तेरा चाहिए आसरा इस जहां का मिले ना मिले अपनी सारी आशाएं इश्वर पर छोड़तो तो किसी भी वेक्ती से कोई निराशा नहीं होगी जैसा सोचोगे तुम वैसा बन जाओगे जैसा कर्म होगा वैसा पल पाओगे स्रिष्ट कर्म का अधार है खुद का कर लो दर्शन यही जिवन का सार है जैसा सोचोगे तुम वैसा बन जाओगे जैसा कर्म होगा वैसा पल पाओगे जैसा बन जाओगे मन में हो शुब संकल्प तो जीवन में फिर दुख कैसा जब अंतर में शुब भाव ना तो दिल में सुख सावन जैसा हार कर जो नाहारे जीतूसी की होती है घंगोर अंधेरे में भी जलती जगमदूस की जोती है जैसा देखोगे तुम वैसा बन जाओगे जैसा चाहोगे तुम वैसा बन जाओगे जाओगे तुम वैसा बन जाओगे तुम वैसा बन जाओगे ये सूरज है तो है किरन बादल है तो है पवन प्राण है जैसा बन जाओगे तुम वैसा बन जाओगे तुम वैसा बन जाओगे जाओगे तुम वैसा बन जाओगे तुम वैसा बन जाओगे जैसा कर्म होगा वैसा बन पाओगे स्रिष्ठ कर्म का आधार है खुद का कर लो दर्शन यही जिवन का सार है जैसा सोचोगे तुम वैसा बन जाओगे जैसा कर्म होगा वैसा फल पाओगे जैसा सोचोगे तुम वैसा बन जाओगे जैसा कर्म होगा वैसा पल पाओगे आज हम बात करगे रूटने के आज अगर दुनिया में चारों तरफ देखेगे तो इश्ट देव व्यापक नहीं है परन्तु तो रूठन देव सरव्यापी हो गया है घर में देखेगे तो बच्चे मा से रूठ रहे हैं पति-पत्नी आपस में रूठ रहे हैं सास बहु देखो तो छोटी-छोटी बातों में आपस में रूट रहे हैं, और विचारा बीच में पुरुष, ना इसको कुछ बोल सकता है, उसकी हालत इतनी कराब है, आज हम देखते हैं, तो कहां स्ट्राइक हो रही है, कहां देखो तो नारे बाजी हो रही है, कहां मिलें बंद हो रही है, कहां पर भूख अर्ताल कर रहे हैं, यह सारे रूठन देव जो है, यह उसके पराक्रम है, चारों तरफ हम देखते हैं, कि छोटी-छोटी बातों से एक-दो से रूठ करके मनुश्य दूर जा रहा है, आज बच्चा रूठता है, तो अपना बस्ता पटक देता है, कुछ नहीं कर सकेगा तो तखिये को बैठ करके चड़ी से मारेगा, बोजन नखाते हुए बागते स्कूल में चला जाएगा, चोटे बच्चों से लेके बड़ों तक सब को रूठने की आदत हो गई, और हम देखते हैं, अगर एक व्यक्ती घर में रूठता है, तो बड़ा तनाव पैदा हो जाता है, जो रूठता है, वो भी दुखी होता है, और सामने वाले भी दुखी होते हैं, वो अपने संसकारों को बिगाड़ता है, तो ये जो चारों तरफ डूठने का सामराज जब हम देखते फैल गया है, इसका कारण क्या है? इसका एक कारण है मनुष्य एक दोखे संसकारों को स्वभावों को न जानने के कारण एक दो से असंतुष्ट होते हैं दे अभीमान होने के कारण जितना जितना ये दे अभीमान बढ़ता है उतना उतना छोटी छोटी बातों में अपमान फील होता है और जब अपमान फील होता है तो एक दो से रूट जाते है कभी हम देखते हैं कि गलत फैमिया जो है वो बहुत फैलती है गलत फैमियों के करण एक दो से रूट जाते है कभी देखेगे तो पुरानी बातों को ले करके रूठ जाते हैं तो ये सारा जो रूठने का हम देखते हैं चारों तर्फ एक वातावरन फैला हुआ है घर से ले करके कार खाने तक आफिस तक सब जगह पर हम देखते हैं कि रूठना ही रूठना है रूठन देव के रूठन सरकार के ऐसे कोई करमचारी नहीं होगे जो किसी कोने में नहीं पहुंचे होगे दुनिया के हर कोने में ये पोंच गए हैं सारे दुनिया को रूठा दिया है देश देश से रूठे हुए है वो उससे संतुष्ट नहीं है कि ये हमारे साथ ऐसा बरताव करते हमारी एरिया में आते वो हमारी एरिया में आते आपस में इसमें जगड़ते रहते तो अभी ये जो इतनी बिमारी फैल गई है इस बिमारी को कैसा निकाला जाए तो समझदारी ये हैं अगर समझो हम किसी से संतुष्ट नहीं हैं हमारी आपस में अन्बन हैं तो हमें ही थोड़ा सा जुक करके खुद हो करके उस व्यक्ति के पास जा करके और क्या गलत फैमी हैं क्यों हम आपस से दूर हुए आपस में इस बात को थोड़ा समझना चाहिए और सामने वाले को समझाना चाहिए तो जब हम ही खुद सामने से हो करके जाते हैं तो सामने वाली व्यक्ति को भी अच्छा लगता है और हमारी कोई भी गलत फैमी जो होती है वो भी सहज निकल जाती है दूसरा कोई आकर कि हमको समझावे तो हमारा भी मान नहीं रहता है और सामने वाले व्यक्ति का भी मान नहीं रहता तो इसी लिए कहा जाता है दुनिया जुकती है पर उसको जुकाने वाला चाहिए तो हम खुद ही जुक जाते हैं तो सामने वाला भी जुक जाता है परंतु समझो हमारे में जुकने की शक्ति नहीं है तो हमारा काम ऐसा है हमारा जो शुब चिन तक है उसको बीच में रखके भी हमारे को ये जो कांड है रूठने का कांड इसको हमें समापत जरूर करना चाहिए क्योंकि अगर हम इसको समाप दिन प्रति दिन ये आधत हमारी बढ़ती जाती है, ये संस्कार हमारा खराब होता जाता है और मनुष्यों से रूटते रूटते एक दिन मनुष्य भगवान से भी रूट जाता है अगर उसकी मन पसंद कोई बात नहीं होती है तो भगवान को गाली देने में भी देरी नहीं करता है ये भगवान तूने ते मेरे उपर अन्याय कर दिया तू तो बड़ा निर्दई है तू तो पलाना है तू मेरे पीछे क्यों पड़ा है ऐसी ऐसी बातें करें के सुनके अश्चेरे लगेगा कि जो दया का सागर है जो रहम दिल है जो दुख हरता सुख करता है उसके लिए ये क्या बोल रहा है तो इसी लिए इस रूठने की विमारी से जिसके कारण वातावरन और वाइबरेशन खराब होते हैं और वो जो वाइबरेशन है वो सिरफ मनुष्यों के उपर उसका असर न कि अपना जीवन आए उनीरस हो जाका और कोई भी बात है इसलिए को कोई वाले को अब बात की जारूर्त करने का geht प्रण भगवान की आगे जाके हे बगवान मेरे अवगुन चितपर नहीं धरना अभी भगवान कहता है तो किसी के अवगुन चितपर नहीं धरता हुँ पर आप ज़रा एकाँत में बैठके अपने को यह पाढ़ पका कराईए कि मुझे किसी के और गुन कभी भी चित पर नहीं धरने हैं, आप सामने वाले का गुन देखिए, तो आपको उस्व्यक्ति के लिए प्रेम आएगा, इसलिए आप अपनी गुन ग्राही दृष्टी बनाएए, तो जितना जितना हम गुन ग्राही दृष्टी बनाते हैं, उतना उतना हमें उनक गुन दिखाई पड़ते हैं तो एक दो के साथ प्रेम बढ़ता जाता। तो इसलिए बीजिते का फ्रतुक षङ्चोड पताकता हैं। एक दो का फ्रेम एक प्रेम का जाता है । ऑर लिजिति के दो का सबर स பदे वाइसं और ये छड़ के समय ओम शान्ती ओम शान्ती ओम शान्ती ओम हर रिष्टे का पाकर तुझे से प्यार प्रभू दिलो जान से तेरे शुकर बिसार प्रभू हर रिष्टे का पाकर तुझे से प्यार प्रभू दिलो जान से तेरे शुकर गुजार प्रभू पिता बनकर अपना वारस बनाया है दूल से उठा कंधो पर बिठाया है पिता बनकर अपना वारस बनाया है दूल से उठा कंधो पर बिठाया है दूल से उठा कंधो पर बिठाया है दुनिया के हो भगबान मेरे बाबा प्रभू दिलो जान से तेरे शुकर गुजार प्रभू हर रिष्टे का पाकर तुझ से प्यार प्रभू दिलो जान से तेरे शुकर गुजार प्रभू मा बन कर सदा मेरा माधा चुमा है हर आसू को पोच्छ मुझे सहिलाया है हाँ हर आसू को पोच्छ मुझे सहिलाया है हाँ हर आसू को पोच्छ मुझे सहिलाया है तेरे आचल में पाई इतनी ममता प्रभू मैं तेरा लाल तु मेरी जननी प्रभू हर रिश्टे का पागर तुझसे प्यार प्रभू दिलो जान से तेरे शुकर गुजार प्रभू दोस्त बन कर सुख दुख में मेरे संग रहना कभी न तूटे तेरा मेरा याराना कभी न तूटे तेरा मेरा याराना कभी न तूटे तेरा मेरा याराना तुम ही से खाओ तुम ही संग बैठू प्रभू तेरी दोस्ती पर ये दल कुरुबान प्रभू हर रिश्टे का पागर तुझसे प्यार प्रभू दिलो जान से तेरे शुकर गुजार प्रभू साजन बन कर जीवन की नोर थामी है तेरी रजा में सब मुझको मनसूर है हाँ तेरी रजा भी सब मुझको मनसूर है हाँ तेरी रजा भी सब मुझको मनसूर है तेरी स्वरूप पे मेरा दल आशिक प्रभू अब ये सासे तुझसे ही जलते प्रभू हर रिष्टे का माकर तुझसे प्यार प्रभू दिलो जान से तेरे शुकर गुसार प्रभू दिलो जान से तेरे शुकर गुसार प्रभू दिलो जान से तेरे शुकर गुसार प्रभू शुक्राने गाए दिल घड़ शुक्राने गाए दिल घड़ी घड़ी आपका आपने दिया है मुझे प्यार दो जाहान का अखियों में तेरे मेरे प्यार के साए है अश्कों के मोती तेरी याद में बाहाए है गुण क्यों नगाओं मैं ऐसे महरबान का आपने दिया है मुझे प्यार दो जाहान का आपने दिया है मुझे प्यार दो जाहान का दुनिया की प्रीत को दिल से भूला के खुश हूँ मैं दिल सत्थ गुरु से लगा के लिख दिया दिल पर नाम मैंने आप का आपने दिया है मुझे प्यार दो जाहान का आपने दिया है मुझे प्यार दो जाहान का गुरू तेरा प्यार ही मेरा एमान है उसके साहारे चल रहे मेरे प्राण है रिष्टा हमारा जैसे शमा परवाने का आपने दिया है मुझे प्यार दो जाहान का करता था मन तंग शाम सवेरे अब मैं नहीं वह बस में है मेरे कर दिया खात्मा उस बेइमान का कर दिया खात्मा उस बेइमान का आपने दिया है मुझे प्यार दो जाहान का आपने दिया है मुझे प्यार दो जाहान का दुनिया की प्रीत की ना मुझे को जरूरत है दिल में बस रही तेरी प्यारी सूरत है लब पर लिख दिया नाम मैंने आप का आपने दिया है मुझे प्यार दो जाहान का आपने दिया है मुझे प्यार दो जाहान का शुकरा ने गाए दिल घड़ी घड़ी आपका आपने दिया है मुझे प्यार दो जाहान का आपने दिया है मुझे प्यार दो जाहान का जीवन तुमने दिया है संभालोगे तुम आपने दिया है संभालोगे तुम आशा हमें है विश्वास है अर मुश्किल से विधाता निकालोगे तुम जीवन तुमने दिया है संभालोगे तुम आशा हमें है विश्वास है अर मुश्किल से विधाता निकालोगे तुम जीवन तुमने दिया है संभालोगे तुम जीवन तुमने दिया है विधाता निकालोगे तुम साये में हम आप ही के पले सत कर्म की रोह पर हम चले सारे जहां की भलाई करें हम ना किसी की बुराई करें इस दुनिया के दुखों से बचा लोगे तुम आशा हमें विश्वास है हर मुश्किल से बिधाता निकालोगे तुम जीवन तुम ने दिया है समालोगे तुम हर पल तुम्हारा अगर साथ है फिर हम को डरने की क्या बात है कठनाईयों से नहारेंगे हम तुमकों हमेशा पुकारेंगे हम अपने गले से हमें भी लगा लोगे तुम आशा हमें है विश्वास है हर मुश्किल से बिधाता निकालोगे तुम जीवन तुम ने दिया है समालोगे तुम च्छाया कहीं तो कहीं धूप है है नाम कितने कई रूप है हर शे में तुम हो समाए हुए हम सब तुमारे बलाए हुए हम जो रूठे कभी तो मना लोगे तुम हम जो रूठे कभी तो मना लोगे तुम आशा हमें है निश्वास है हर मुश्किल से विधाता निकालोगे तुम जीवन तुम ने दिया है समालोगे तुम हाँ कर दो, कर दो, कर दो, कर दो. जीवन तुमने दिया है, संभालोगे तुम जीवन तुमने दिया है, संभालोगे तुम आशा हमें है विश्वास है अर मुश्किल से विधाता निकालोगे तुम जीवन तुम ने दिया है समालोगे तुम आशा हमें है विश्वास है अर मुश्किल से विधाता निकालोगे तुम जीवन तुम ने दिया है समालोगे तुम झाल झाल साय में हम आप ही के पलें सत कर्म की रोह पर हम चलें सारे जहां की भलाई करें हम ना किसी की बुराई करें इस दुनिया के दुखों से बचा लोगे तुम आशा हमें है विश्वास है हर मुश्किल से बिधाता निकालो झाल झाल झालो झालो कर दो कर दो तो दश को कमर्शल ब्रेक में जाने से पहले जो हमने आपको बड़ी ख़वर दी थी वो कुछी पलो में आपके टीवी स्क्रिन पर आने वाली है वो बस बोला महा जिसका लाखों लोगों को कई दिनों से नहीं बल्कि कई हफ्तों से इंतिसार था वो मिस्ट्री रेबल वुम के नाम से जाने जाने वाली महिला जिससे अपने साइलेंट प्रोटेस्ट और सीखे चुबते सवालों से पूरे देश को जगजोर के रख दिया है आज अपने प्रोटेस्ट और जिंदीकी से जुड़े हुए कुछ राज हमार साथ शेर करने वाली है आई उससे पहले जिससे वो काफी चर्चा में आ गई है यह देखिए इनके होटों पर लगी हुए काली टेप और आखों में है अजीब सा जुनून आप देख रहे हैं कि इनके हाथों में है प्लेकार्ट जिस पर लिख्यू ही है हमारी संस्कृत इसे जुड़ी हुई कुछ अहम बात है जो न कहते हुए भी हजारों बाते बहुत देना चाहती है कि कोशिश करते हैं वो शक्सियत जिन्होंने इतने सारे संगीन सवाल खड़े कर दिये हैं क्या उन्हें खुद अपने सवालों के जवाब मालूम भी है यह सिर्फ एक पब्लिसिटी स्टंट बनके रह जाएगा आज आपको पहली बार इनका नाम वालूम चलने जा रहा है तो स्वागत कीजिए विदीशा शर्मा विदीशा जी मैं और मेरा चैनल तहे दिल से आपका स्वागत करता है अब यकिन जानी मेरे पास में शब्द नहीं है जिसमें मैं आपके जजबे और प्रयास को समिट सको आपका हर एक सवाल हमारे हिप्पोक्रिट समाज के उपर समाचा है वो समाज जो धर्म और संस्कृती के नाम पर दोहरे मापदन रखता है इसलिए अन्भे बहरे गूंगे बिलीव सिस्टम को जिस तरह से आपने जखजोड के रखा है आपने मेरे प्रयासों को इतनी गहराई से समझने की कोशिश की उसके लिए मैं आपकी बहुत आभारी हूं थैंक यू जी हमने आपके एपर्स की स्टेडी की है और उसे हमारे दर्श को तक पहुंचाना जाते हैं लिकिन अगर गहराई में जाकर स्टेडी की जाए तो जो कि आप से पहले और भी लोग ट्राई कर चुके हैं कोई भी मुमेंट रू करके या उसका हिस्ता बनकर पॉपुलेटी गेंड कर लेते हैं उसके बाद मैंजी खोल देते हैं या किसी पार्टी को जोईं कर लेते हैं बस उसके बाद बाकी की जिंदेगी ऐश औराम के कि आप भी बाकी लोगों की तरह फेक हो गो तकता है इसमें कुछ आपका प्रसलाल यह नो और पुरा देश चाहता है पुरा देश आपको सुन रहा है आप इस बात कर जवाब दे और हम सब को तसली दे तो वाई शुड यूद यू बाइ माइ स्टोरी चलिए मेरा परसनल अजेंडा कुछ भी हो मैं आप से पूछती हूं क्या आपको मेरे प्रोटेस्ट का मकसद सही लगा या गलत बिल्कुल ठीक लगा और इसलिए आज आप हमारे स्टूडियो में हैं बिल्कुल ठीक लगा आपके स्टूडियो में तो मैं आपकी टीर्प बढ़ाने के लिए भी हो सकती हूँ अभी-अभी आपने माइलेज की बात उठाई है तो किसको किस से जादा माइलेज मिल रहा है ये बात मीडिया से बेटर कौन जानता है मुझे आप केवल इतना बताए कि अगर आपको मेरा मकसद ठीक लगा है तो क्या आप मेरा साथ देने के लिए रोट पर खड़े होंगे शायद हाँ लेकिन अगर इसमें कुछ आपका परसनल गेन है तो शायद नहीं क्या आपकी कोई बेहन है जी क्या आपकी कोई बेहन है एक चोटी बेहन है इश्वर ना करे कभी उसका ग्यांग रेप हो जाए और उसे मजबूर होके स्यूसाइट करना पड़े तो तब भी आप ऐसे हाँ या ना के बीच में छुलेंगे जी जाहिर है आपको गुस्सा आप कानून का दर्वाजा खटखटाएंगे और हो सकता है आपको इंसाफ मिल भी जाएं वाइट पॉसिबल मगर उसे सिर्फ आपका परस्नल एजेंडा सॉल्व होगा क्या चंद लोगों को मारने से पाप मर जाता है क्या वो विक्रित और घ्रणित सोच मर जाती है जिसकी वज़े से लोगों के चरित्र का इस हद तक पतन हो रहा है अगर हमें उस सोच को मारना है तो एक सब भी समाज होने के नाते हमें खुद को आइना दिखाना होगा हमें खुद से वो जलते हुए चुपते हुए सवाल पूछने ही होंगे हालात को इस कदर गिराईने के पीछे हम सभी का हाथ है बड़े आसानी से हम ट्रकों के पीछे लिख देते हैं बुरी नजर वाले तेरा मुझ काला लेकिन अगर हम सच में बुरी नजर वालों का मुझ काला करने निकलें तो दुनिया भर का पेंट खतम हो जाएगा लेकिन बुरी नजर वाले कम नहीं होंगे अपनी संस्कृती से जुड़े सबसे एहम सवालों को हम सबसे ज़्यादा नजर अन्दास करते हैं। मैं आपसे पूछती हूँ, क्या ये वही भारत हैं, जहां नारी शक्ति को भगवान का दर्जा दिया हुआ था। जहां नदियों तक को जैसे गंगा, जमना, सरस्वती को मा की तरह पूजा जाता था। जहां बाग, पकरी एक घाट पे पानी पीते थे। जहां अर्जुन को सिर्फ अर्जुन नहीं कुंती पुत्र अर्जुन कहा जाता था। यानि बच्चों को उनकी मा के नाम से जाना जाता था। और अब बंदे मातरम, भारत माता की जै एक पैशन की तरह कहके दूसरे की मा और बेहनों पे किद द्रश्टी रखी जाती है। नवरातों में नौ दिन जैम आता दी कहके क्या हमारा कटवी पूरा हो जाता है। विशे, विकार, मिटाओ तो बस आर्टी तक ही सीमत रहे के है। असल मैं तो मनुष्य जाती मै मूरख खलकामी होने में अब ज़ादा गौरव महसूस करने लगा। आप बताएं, यह हमारा कैसा धर्म है। यह कैसी धर्मिकता है। जो इतने सभ्य और इतने गौरव शाली देश में भी स्त्री जाती को भोग विलास और बास्तना के पात्र से उपर आने ही नहीं दे रहा। करोडों महलाओं की तरह मैं भी इन सवालों से बशती रह। चीर दे में वाली गंदी नजरों और लोगों के नीच इरादों से खुद को बचाने की कोशिश करती रह। लेकिन एक राप, उनी को कुछ और ही मन्सूर था। एक ऐसे दर्द का सामना करना पड़ा, जिसके बाद इंसान दर्द और पीरा से उपर ही उठ जाता है। अई, वानी, कृष्णा, है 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 वहलो, नमस्ते, नमस्ते, प्लीज आप्लीज आए, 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 इनसे मिली हैं यह हमारे बच्पन के दोस्त, विष्णु है, हाई, अक्सर, आम दोनों एक ही साथ पाया जाते हैं, अरे, आप खड़ी कि बढ़ जाए। वाइधबे आप किसी प्रोजेक्ट पे रिसाच कर रही हैं? जी, मैं अग्रिकल्चर की स्टुडेंट हूँ, सस्टेनिबल वाटर रिसोर्स और कैश क्रॉप के उपर पढ़ाई कर रही हूँ, अपने आपको रामनगर की माल के निसों मजी है। धन्यूज़ी है, जी, हाँ अद्धी, हाँ मैं अच्छी से पॉझ गई। व्हाँ से गई। यह लोग भी बहुत अच्छी हैं सब। हाँ देधी, हाँ मैं अपना ध्यान रखूँगी, बाहर का कुछने खाऊँगी, द्राइफूट्स पॉकेट में रखूँगी, रोस्फूट्स खाऊँगी, धेल सारा पानी पीऊँगी, और बिपोर साधिते, बाक्टो दरूब, ठीक है? बाक्टो नाइट, सोजाओ, लाव यू, बाइखूँगी, बाइखूँगी, कोफी, थेंक्यू, कोफी, फोकेस्ट हैं आप, अरे भाई, अगर हमने इतनी पढ़ाई कर ली होती, तो वहाँ जाओं नासा में होते हैं अपना रुटबा वहाँ अच्छा खासा, वह हमारा नासा, मैं तवे, इसको क्या बोलते हैं? वानी एक प्यारी, हस्मुख, जिंदा दिल लड़की थी, मगर कृष्णा और उसके दोस्तों की घटिया मान सिकता ने, उसके दोस्ताना अंदास को कुछ और ही समझ लिया, हमारे हां लड़की के आजाद खयाल होने को प्रोग्रेसिव सोसाइटी की निशानी नहीं, बलकि उसके बजजलन होने का सबूत समझा जाता है, क्याल होने एक बनॉर समझा साधि को विला है, कि मैं अए पित्ती को नहीं हो, अए ज्ञान ऐस बाइठी आप अटियो, अए बैठी आप तम ना, है ज्ञान हस प्लीज आपके ऐख को यक दिनक तो आज आपको लेनी पड़ेगे, बना पैक बना लीजे वन मेरा बद्ध़्धे आप कैसे मना कर सथे लीजे लीजे लिए I don't drink अरे लीजे ना मुझे नहीं पीना एक पैक बस पर मुझे नहीं पीती नियो, thank you एक पैक मैं नहीं पीती दाई का वर डेप पीना तो कुड़ी आग का आwegen आग। झुर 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 आहीं झुर झुर झाक पैस प्रूल प्रूल वहुँआ। है, अब मैरे एक बात बता हो गया? कर दो किसी को बता दो नहीं देगी अब डर काई रुबे है इतना असान नहीं होता लड़की को यह जब बता ना अच्छा एक वाद बता है क्या हम लोग पाली बार कर रहे हैं आग कोई लड़की पहुंची है पुलिस के पास नहीं ना कान लोगर पांच भी गई जाला सुने जान कान ना अज़ा यह बता तेरा बढ़ते के कासा लगा यार वाई था तो जवड़ दासत यार ज़्येर्स लास्ट शेर्स यार चेर्स हर पड़े लिखे नागरिक की तरह हमने भी कानून का दर्वाज़ा खटटाने की कोशिश की लेकिन कानून के रखवालों के वाहियात सवालों और पेशिर्म रवयय ने हमें हमारी नज़रों में गिराना शुरू कर दिया वैसे हुआ कब कितनी बारी आपको बता चुकी, आप क्यों एक बात, बार-बार-बार-बार-बार? अरे, मैडम, उनको बोलने दीजिये, ना. हाँ, बोलिए. वो… उस दिन… मैडम, बोलिए, अमारी पास्ट. वो… उस दिन महाप्त… पेप… अजा, वो सब चुड़िये. कहानी लगती है? अरे, मैडम, उनको बोलने दीजिये, ना. अच्छा, बताए, ये रेप था या भी फिर? नहीं, हमारा बोलने का ये मतलब नहीं है, कि आजकल की लड़की आप पहले तो… आप समझ रहे हैं का बोलो. मैडम आप ये लोगते हैं की अर्णारा बोलो म्हां एक लोगता ये बहुता है? और भी अरे, मैडम आहां पार्टे. केस को रफा रफा किया जा रहा था और साथ ही हमारे लड़ पाने की ताकत को भी आखिरकार छे हफ्तों से चल रही जिल्लत और बदनामी वाली लड़ाई को वानी ने अपने छे फुट के दुपटे से हमेशा के लिए खतम कर दिया और नहीं सा जा रहा था देटी जिन्दगी और मौट से उपर उड़ गई थी यहना आपको तिल-तिल करके मरते वे नहीं देख पा रही थी जिन्दा लाज बनती जा रही थी आप लेकि मुझे आपसे तेहे सारी हिम्मत और शक्ति की उनीद है अचले कही दिनों से लग रहा है कि पुरी इंसानियत को जग जोड़ने के लिए यह चोटी-मोटी कैंडल नहीं एक महायग्य होनी की जरुवत है और वो महायग्य शाद मेरी ही आउती से शुरू अचले के लिए अचले के लिए अगवान आपको हिम्मत दे सहरी बरे आपको होनी रानी!!! रानी!!! हाँ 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 पूरिज़े.. कुछ णायवे... कुछ गोलीस, wife... I love you. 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 तो इसका मतलब लगवगा आप पूरी तरह से टूट रुखे थी, आपके जीवन में कुछ नहीं बचा था, तो फिर कैसे मतलब आपने? इश्वर अपने संदेश को जन जन तक पहुचाने के लिए सही पात्र चुनता है, मेरा तूट जाना कहीं न कहीं मेरी परीक्षा थी, क्योंकि उसके बाद मुझे इश्वर के अवतार से रूबरू होना था, इश्वर का अवतार? आपका मानना है कि इश्वर का कोई स्वरूप इस धर्ती पर है, भगवा ने जैसा कि गीता में कहा है कि जब-जब धर्ती पर पाप बढ़ेगा, जब-जब धर्म की हानी होगी, वो पुने अवतार लेंगी, तो क्या वो अवतारित हो चुके हैं? और अगर हो चुके हैं, क्या ये जरूरी है कि इश्वर को अवतार लेने के लिए हर बार महभारत जैसा महाविनाश कराना पड़े है, या मर्यादाओं को पुनर स्थापित करने के लिए सीता माता का हरन और रावन जैसे दाक्षिसों का अबत करना पड़े है, आज की लग में तो सीता हरन और द्र मोर पर हो रहा है, त्रौपदी का चीर बढ़ाने के लिए लाखों कृष्ण भी कंद बढ़ जाएं, कदम कदम पर काम विकार के आग में धदक रहे है ये रावन अबलाओं की शिकार की ताक में बैठें, इससे बड़ी क्लानी और पाप का बोज क्या हो सकता है धर्दी पर निकने सब हुआ काप, और कैसे? देखे, साधारन मनुष्य को सूक्ष्मों बातें आसानी से समझ में नहीं है इसलिए इश्वर को भी जब अफ्तरित होना पड़ता है तो यहीं माटी की स्थूल देह के रूप में आना पड़ता है और इस यूग में गीता में वर्नित अपना वचन दिभाते हुए निराकार शिव ने प्रजा पिता भ्रम्मा जी के शरीर को अपना वाहन चुना है और उन्ही का दिव्य प्रकाश इस पतित और विकारों से भरे भारत को एक पुन्य और श्रेश्ट भारत में बदल रहे और मैंने इस अवतार की महीमा को समझा जब कुछी दिनों पहले एक दिव्य विभूती ने मेरा हाँ थामा और मुझे पास ही के एक प्रम्मा कुमारी स्ध्यान केंद्र ले गे हैं तुम्हारी कहानी बेहत पीड़ा पहुंचाने वाली लेकिन ये कोई अलग अनोखी अनहोनी नहीं है पापों के बोच से दवी जारी इस धर्ती पर अब नित्य ही घोर से घोर दुशकरम होने लगे हैं शायद तुम्हारी भेहन ने अपने आखरी संदेश में सही कहा था कि इस दुख को सेहन कर अपनी सारी शक्तियों को समेटो अपनी पूरी शक्ति को समेटो और मानवता को उस उमीद की किरन का परीजे करवाओ जो सबके अंधकरन को फिर से शुद्धी की ओर ले जा सकते पर कहां से चुटाओं इतनी शक्ति लड़ना तो दूर अब जीने की एक च्छा ही नहीं बची मौत जादा भैते लगती है जिनकी से मृत्यू तो वैसे भी तै ही है जीवन एक संग्योग हो सकता है पर मृत्यू तो अटल सत्य है ही और इस अटल सत्य को तो भगवान के अवतार भी नहीं न कारते वो भी नश्वर शरीर धारन करके ही इस लोप में आते हैं कितने आश्चर्या की बात है कि मारने और मरने के तरीके तो सभी जानते हैं पर जीने का सही तरीका कोई सीखना ही नहीं चाहता स्वैम को समाप्त करके तुम विशय, विकार और पाप में लिप्ट इस संसार के आगे आत्मसमर्पन कर डालोगी इससे बहतर ये होगा कि तुम अपने संपूर्ण व्यक्तित्व का रुपांतरन करो हातों में सत्य की मशाल लेकर काम, ख्रोध, लोग, मोह और अहंकार की घ्रिनित विकृतियों में दबी मानवता की चेतना को सज़क करो प्रजापिता, ब्रह्मा जी, हर कदम पर तुम्हारे साथ खड़े नजराएंगे तुम स्रिष्टी के ग्याता हो, वर्दानों के दाता हो हम तुम को पाकर पाएं हम तुम को पाकर पाएं गति सद गति उपहार महिमा अप्रम्पार, तेरी महिमा अप्रम्पार महिमा अप्रम्पार, तेरी महिमा अप्रम्पार मेरे परम्पेता परमात्मा जीवन अचानक इतना सरल, इतना सहज हो जाएगा, मैंने कभी कलपना भी नहीं की थी यहां पर रहकर तुमने काफी सारी बाते अनुभाव की होंगी किन्तु इस सात्विक और पवित्र जीवन शैली का जो सबसे अध्भुत प्रभाव होता है वो होता है मनुष्य की मानसिक्ता पर जीवन में जिन वस्तुओं को हम कीमती मानकर चल रहे थे, वो हमें तुच्छी सी लगने लगती है और जो चीजें हम मुफत की समझ कर चल रहे थे उनको हम दरकिनार कर देते हैं, नजर अंदा intentions कर देते हैं जब तक हमें इस बात का पता नहीं चलता, कि दरसल वो इश्वर की दी हुई अन्मोल शक्तियां हैं, और इश्वर की दी हुई उन अन्मोल शक्तियों और साधनों का हम सही आदर करना सीख जाते हैं। बरसों से चलते आ रहे हैं गलत संसकारों को, बहुत एक वा सामाजिक मापदंडों को हम अपना आदर्श बना कर भेर चाल में बस चलते आ रहे हैं। तो उपकृष्ट तर के विचार कहां से अपना स्थान बना पाएंगे। जीवन में लर्णिंग से भी ज्यादा महत्वत अनलर्न करने का है। ध्यान और योगबल के द्वारा विकारों और इंद्रियों की गुलामी वाले संसकारों की परते खुरच-खुरच कर निकाल फेकनी हैं। लेकिन विलासिता और इंद्रियों की तुष्टी करण में दूबा हुआ मनुश्य। अपने अंत समय तक भी अपनी प्रवृत्यों और संसकारों में जीवन की किरण को ढूंता रहता है। जिसके सामने ज्ञान और पवित्रता का विशाल सूर्य चमत रहा होता है, वो अज्ञानता में डूबा भौतिक और देहिक सुखों के तिम्ति माते तारे को प्रकाश समझता रहता है। ज्ञान के इस सूर्य की तपिश ही पाप और विकारों के संसकारों को जला कर हर मनुश्य को प्रजापिता ब्रह्मा के आशीश का सुपात्र बना सपता है। बस आवश्यकता है निस्वार्थ भाव से इस रौष्णी को स्रिष्टी के कोने-कोने तक पहुंचाने की। प्रम्मा कुमारी समुचे विश्व में एक मात्र पत्पदर्शक संस्था है। जहां परमात्मा निर्बल अबला नारियों को योगबल के माध्यम से सशक्त सबला बना रहे हैं। और उनके द्वारा आगे लाखों मनुष्यों को स्रेष्ट आचरन और देवताई वुरों से भर रहे हैं। मौत के गहरे भयानक अंधेरे से निकाल कर सत्य और मानफ्ता की मशाल थामे रखने का जजबा केवल प्रजा पिता भ्रह्मा जी के शक्तिपात का चमत्तार है। लेकिन ऐसी और भी बहुत सारी संस्ताएं हैं जो मनुष्य के मन में भगवान के प्रति भय पैदा कर रही है। लेकिन फिर ये संस्ता ऐसा क्या नया काम कर रही है। पहली बात तो यहां धर्म नहीं अध्यात्म और मानफ्ता सिखाई जाती है। यहां इश्वर से डराया नहीं जाता है। इश्वर से साक्षात्कार कराया जाता है। तकि अगर धर्म पे टिकी सोच काम आती, तो आज सारी दुनिया बारूत के धेर पे नहीं भैकि होती। और मैं आपकी जानकारी के लिए बता दू कि मेरी बहन के साथ दुशकर्म करने वाले लोगों के नाम पृष्णा, विश्णू और सूर्य थे और गाओं का नाम राम नगर फिर भी खोर अधर्म हुआ न उन दुश्टों ने तो अपने नाम की भी लाज नहीं रखी क्योंकि धर्म से उनका संबंध उतना ही था चितना कि धर्म के नाम पर लड़ने वालों का शांती, प्रेम और स्वर्ग से होता है स्वर्ग और नर्ग सुना सबने हैं लेकिन देखा किसी ने ने वैसे ही धर्म का नाम रटवा तो सब को दिया जाता है लेकिन उसका पालन कोई नहीं करना चाहता है तो मतलब कुछ गंभीर घटित होने वाला है अगर मैं इस बात पर यकीन करूँ कि भगवान ने गीता के बचन के अनुसार अगर प्रजापिता भ्रमा जी के रूप में अवतार लेकर अपना संदेश दे दिया है तो मुझे इस बात पर यकीन करना पड़ेगा कि विश्व में बड़े इस तर पर कुछ महा परिवर्तन होने वाला है क्योंकि प्रलह के बाद में ही नए स्वर्णिम यूग की शुरुवात होती है आपकी चिंता बिल्कुल सही है श्रिष्टी ये प्रलह के दुआर पे ही खड़ी है आप सोची ना जब एक चार साल की बच्ची और असी साल की विद्ध महिला के साथ दुष्कल्म हो रहा है तो ये प्रलह का ही संकेत है पर भगवान इतने निष्ठोर नहीं हो सकते कि प्रमाणु यूदिया किसी प्रकार की घोर विपदा डाल का संपून मानव जाती को ही नष्ठ कर देख नहीं मैं नहीं मात्रा आप से ये किसने कहा कि हर प्रलह में समुची मानव जाती के नष्ठ होने की आवशकता है जीवित रहना तो हम सभी का जन सिद्ध दिखा लें लेकिन पुन्य आत्मा ही प्रलह के भवसागर को पार कर पाती है पाप आत्माओं का उसमें डूप के मरना निष्ठ है अभी भी मानव जाती के पास अपसर है कि वो अपने अपने कर्मों को भगवान शिफ के माध्यम से सजा पिता भ्रम्मा के तिर्जे तेज की अग्मी में तपा के सदाचार के रहा पे चलते हुए विशे और विकार के अधंग जाल को काट टाल देवत्यों के पुन्यमाग पर चलना इतना भी कटिंग नहीं और ये बिलकुल भी जरूरी नहीं कि स्वैम के रूपांतरण के लिए हर किसी को एरी जितनी बड़ी किमत चुकानी पुरे इस तिव्वी चेतना से भरी जीवन शैली को नास्तित तु सौथ दीचे फिर देखें एक स्वार्णिम कल हम सभी का स्वागत कर रहें मनुष्य जाती के लिए अंतिम अवसर है यदि अब भी हम भोग विलास और विशय विकारों के जाल से बाहर नहीं निकल पाए बहुतिक सुखों की लालसा वाले संस्कारों को नहीं काट पाए तो आने वाले स्वार्णिम यूग के द्वार हमारे लिए सदा सदा के लिए बंध हो जाएंगे इसे उमीद भरे पॉजिटिव नोट के साथ में आप लोगों पर छोड़ते हुए ये बुलेटें यही पर समापत होता है अपने अंदर जहां की और चिंतन कीजी ओम शांति झौम्शंटियो आन बाले संदर लिए फिसको सो झौम्शंटियो I'm a peaceful soul Aum Shanti Aum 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 रचा है स्रिष्टी को जिस प्रभूने वही ये स्रिष्टी चला रहे है रचा है स्रिष्टी को जिस प्रभूने वही ये स्रिष्टी चला रहे है जो पेड हमने लगाया पहले उसी का फल हम अब पा रहे है रचा है स्रिष्टी को जिस प्रभूने वही ये स्रिष्टी चला रहे है रचा है स्रिष्टी को जिस प्रभूने वही ये स्रिष्टी चला रहे है पिसी धरा से शरीर पाएं पिसी धरा में फिर सब समाएं है सत्य नियम यही धरा का है सत्य नियम यही धरा का इक आ रहे है रचा है स्रिष्टी को जिस प्रभूने वही ये स्रिष्टी चला रहे है रचा है स्रिष्टी को जिस प्रभूने वही ये स्रिष्टी चला रहे है जिनों ने भेजा जगत में जाना तकर दियां लोट के फिर से आना जिनों ने भेजा जगत में जाना तै कर दियां लोट के फिर से आना जो भेजने वाले है यहां पे वही फिर वापस बुला रहे है रचा है सृष्टी को जिस प्रभूने वही ये सृष्टी चला रहे है बठे हैं जो धान की बालियों में समाए मेहंदी की लालियों में हर डाल हर पत्ते में समाकर घुलरंग भी रंगे खिला रहे है रचा है सृष्टी को जिस प्रभूने वही ये सृष्टी चला रहे है रचा है सृष्टी को जिस प्रभूने वही ये सृष्टी चला रहे है प्रभूने वही ये ये सृष्टी चला रहे है आओ, सीखे राजयों जो मुक्त करे हरे रो तोन और मन को कड़ के है नहीं लड़ को दनाए फाई कि नमस्कार ओम शान्ती फिटन फाइन में आप सब का स्वागत है दोस्तों जैसे कि अब जानते ही हैं कि हमारे फिटन फाइन के प्रोग्राम के हर एक एपिसोड में हम ऐसे कोई ने कोई समस्या लेके बात करते हैं जो कि रोज मर्रा की जीवन में हमारे लिए बड़ी-बड़ी समस्या प्यादा करती हैं आज ऐसे ही एक समस्या को लेके हम बात करेंगे जिसका नाम है माईग्रेन आम तोर पे इसको हम सरदर्द भी कह सकते हैं लेकिन माईग्रेन की जो समस्या है वो कब होती है किनों को होती ह और कैसे हम उससे रिलिफ पास सकते हैं, पर्मनेंटली हो यह टेम्पररी, उसके समाधान क्या है, आज हम उनी बातों को लेके चर्चा करेंगे, और हमीशा की तर आज भी हमारे साथ स्टूडियो में है, Dr. Satish Gupta जी, आप रिनाउट कार्डियोलोजिस्ट के साथ-साथ मेटब 喔, कॉलेके, जो की यह ऐसे प्रचस क्या है, जी कुछ छूरू हो जाए? और जिसको एक बां मैडरन की प्रचस की प्रोब्लम् हो जाए, बहुत ही मुशकिल है उससे रिलिफ पाना, तो इसकी मोले वज्जह क्या है, रूटकास क्या है माइग रिन प्रोड राड द इसमें, तो इस लिए आधा आद्地 रफी तरफ मेरं करो तर्काड़ आधे-जाची पल्सेटिंग रृबिंग मोते हुता है इंस यह ँसक्ता भी जाता है फ्रेंटर कौम Ji बन्यों आदे हम उसकता है। बवस्काक जो वरिए के पहले कुछ फंसा क्वल ही तो सकती है उसे हम प्रोड्रोम कहते हैं एक दिन पहले दो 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 दिन पहले बिश्री हो सकते हैं ज़रूरी सब को हो जिसमें मतलब यूशली एक तरह का feeling जैसे पहले से feeling होना कुछ ऐसे constipation हो जाना या उसको पहले से हांतों में मुवमें कुछ पेट में अजीब सी feeling आना या headache अलग type आना feeling होना यूशली का प्रीड के पहले हो में में ज्यादा होता है 3 times more common in the females जब यह पेरिएट आने का समय होता है जब शुरू अचुड़ा होता है दस साल की लिए पचास साल की उमर तक किसी टाइम में वह सकता है ऐसे तो बच्चों को भी नोट किया गया पचास के बाद भी नोट किया गया बट बिस अच्छी होती है तो यह है एकदम इनकापिसेट पाद प्रोडरोम होता है कुछ दिन पहले दो एक यह दो घंटे पहले और और मतले कुछ विजूल सिम्टम्स होते हैं ब्रेन के करेंशन के सिंटम्स होते हैं और इसे फ्लैशेज उफ लाइट आना या ऐसा फीन होना के अंदर से डिखना बंद हो जाए या कुछ अलग सी अर इसे समर्स अरक जो से सिंसेशन आनिशरी हो जाए और असात ने जो है आपको साथ में जो है जो है अने, संसेटीव तो नाइट और सौन्ट में यहिड जरावि लाइट तो लाइट कि नहीं होते है तो फोटो फोबिय है जैसे आपको में लाइट छुब इजराविय सकते हैं भी तो नॉर्मल लाइफ में जो हमें हेटेक होता है उसको हम थे करगे तो भॉट सारे है ना अथेंशन है कि लॉस्टर है थे इन चाहिते हैं जब से और किसे हैं कि यह थे क्रिकल होता है तो फिर अटेक होता है, पहले प्रोड्रोम होता है, एक दिन दो दिन पहले, फिर एक घंटे पहले और जिसे कहते है, उस तरे की विश्यूल फ्लेशिज वगर अचानक से शुरू होने बाला कोई दर्द है या? कई बार मुस्ली तो कई बार 30-40% के इसमें इससे प्रोड्रोम होगा, बाकि 60-70% कुछ भी नहीं होता है, अचानक से दर्द हो जाता है, एक हंटा पाले मैं अपता है, यह हो जाता है, और जाता है और जाता है, ब्रें से राइस करते हैं विश्यूल फिलिंग होती है, या क्र जाता है, और जाता है आदम तोक मैन नहीं आटएक सबस्क्राइड डाइस को जिलिए मासिश्यूल फिलिंग होना माद ममादेत चार गंटा लाौता है, दूश्यूच्टे 4 hours last करता है और 4 hours के बाद जो है यह खतम जाता है कि निदू कभी-कभी ऐसा दो-तीन दिन दिन भी लास्ट कर सकता है एक महिने में एक या दू अपिसोड भी आ सकते हैं और कई बार एक महिने में कई अपिसोड पांचेए दस एपिसोड भी हो सकते हैं और कुछी बार स manufacturersational को और साल में घू बार आता है इसा भी होता है तो इसनी में का झाल से है इसा कि इसके बाद नहीं है कि पोश अटेक पीरिडाटी है इसको होता है एक दिन के लास्ट बाउट वन डे रेंट की फिलिंग आती है यह सिम्टम्स है इसके मतलब इसके बीछे के रिजन कहा है बाई समय अच्छानक से किसी वैक्ती के साथ हो सकता है या फिर कई बार जैनेटिकली कोई-कोई बीमारी आती है या फिर इसके पीछे मतलब रिसमें प भर ऐसा नहीं कि बाई आती है अच्छान कहता है इसके कई सारे कारण हो सकते है इसके स्ट्रेस अगर आपका नेजर बहुत सेंसितिव और इमोशनल है अगर आप यह ताइप आपर सेना है हमेशा जर्ण है प्रिशर प्रिशामने रहते हैं तैप आई परसंन दर्प्रिषर ऐसे इसटर्वा पूराना पूराना होके टारामीन नाम और और तैइरामीन कैमिकल होता है जिसे किसी कुछ MSG जिने में MSG होता है, मोनो सोडियम गलोटरमेट होता जाता मात्रा में, जिसे केक पेस्टरीज हैं जिन में और कुछ भी जिसे आजकल पिजा है, बर्गर है, इस तरह के जो फूड्स हैं, तो जिन में मतर हैं, मतर होती ना पीस, जिन में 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 जिन मे प्रिसिकल एक्टिविटी की हो बहुत दौर लगाई हो या बहुत गुच शिक्ति विटीविटी की हो कोई भी इंटेंस अक्टिविटी उसके बाद भी अटेक आ सकता है यह क्या एक psychological disorder भी है माना जैसे की sound and light जैसे हम tolerate नहीं कर सकते है ऐसे कोई चीज देख लिए उसके वेज़े सद्राद हो सकता है यह ऐसा है flashing light जैसे हो, बहुत sure हो, बहुत sound हो flashing lights हो psychological एक तरह के है तो nervous disorder ही, brain का disorder है, इसमें पहले तो समझते थे कि इसमें जो हमारी brain की जो vessels, blood vessels, वो उनका disorder है पर यह बाद में पतलागा उसका disorder नहीं है basically, यह brain की अपनी ही मतलब जो transmitters होते ना, जो neurons होते है brain के उसमें आपस में बीच में impulse conduct करने के लिए वो आगे फ़र भीजने के लिए उसका disorder है, especially serotonin जो एक neurotransmitter है उसकी वज़े से यह दूसरा एक chemical है, जिसकी वज़े से calcitonin related, एक पाट एक factor होता है, वो उसकी वज़े से यह ऐसा होता है जो करने के लिए अधिक्ता होने से यह यह फिर कम ज़ादा होने से उसके फिर यह उससे फिर नारे brain में blood vessels में भी changes होते है, तो आपर चले जाते है यह ब्लड वसल्ड डायलेट हो जाते हैं उसकी वज़े से फिर यह माइगर होता है यह कईवर क्या जादा कान में लगा के हम ब्लुटूथ हो उसे जादा में जादा कान में लगा के हम ब्लुटूथ हो उसे जादा में जादा कान में लगा के हम ब्लुटूथ हो उसे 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 ब् अभी बिश्टरबिंट माइस से निकलती है कोई भीМы बोड आखिस ये क्ल ये कोई ना कोई ऐसा दोगारा मैं आखिसूमर होता है और अम आगर वाविचा मुँजिए आछी मुद ये dib counterpart जो होता है ये norगारे इस प्रस्तोय शर्लिडेंशर द्र hemm और अर पोस्ट अटेक के बाद फोड़ी सिम्टम एक दन तक चलते हैं और एक कॉमन माइगरे उसमें इसम्टम नहीं होता है सिदा अटेक होता है बस सिदा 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 साथ में मत अटेक, दर्द होगा, वर्मिटिंग, नौजिया वर्मिटिंग, 80% केसे नौजिया आता है 50% केसे वर्मिटिंग भी हो जाती है थे फिल्स फ्लैशिव लाइट, इंटल्बनेंस तो लाइट, sound, वससे वह से बाद तो कि लिट हो जाना, तो कि तो एक दोने का का Department क được सो जाना. लिपलास पीफसे का खैफेन पलेध बाहुझे कर दोने कि इस यह वाया। कि समानी के शुलाव कि से किया एक झूरत कर दें को पहलag मितली झाएं। कि भीलास कर टिफु का है जाएं। चाय में भी कैफीन होती है, इसमें तूमच ऑफ कैफीन होती है, चाय काफी, कैफीन कैफीन can also be the treatment है, किसी कैफीन नहीं लेता है उसको अधर से दर्थ हुआ, तो कैफीन के साथ हम परासिटरमल देते हम तो दर्थ कम भी हो जाता है, बट कैफीन यूशली ओवर चाय मालोडी कैफीन देटरा काम करता है, कैफीन अगटेटर आता है, श्कॉछ हमें इस देटरीटरिक भढ़ती है, और मैंद सतिक्साली को नोठ्डीरच है, अ ऩर्धरल्स दर्च है, या तो kul.. में परियर से पहले, मेंस्टोर फिर्द आते हैं इस दौरान यद लो मिनोपॉज जब आती है मुन्हाइब पहले या मीनोपॉज की टाइंग, इसके ठेक्स बढ़ जाते है क्योंकि हर्मोली चिंजेस इंपर्टन है, इस्टोजन चिंजेस होते हैं जाए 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 जा एक्तित करें, ताहिम पर सो जाने, ताहिम पर उट जाये, ताहिम परता अट सेल्स्फ का Baba整ाव पॉसले का आप्स कि तैम सलूशन? पॉसलेकली दिखने में बहु क्टीजम होते है Mehrpie, जिए हो फॉप貌 होते हैं लोके एन जो फहली जो जो उपन अउपन संस लें जैसे बहर करना होता है और अपने मन की वाते हैं तो सिंस्नरिशन लेयर होजिए जो फॉट प्रेशर अच्नर होगा बीडिकर हो जएगा कसशा हो इसे अफना μου बन्हें जो बातों कहाना MSG जिन के अंधर होता है जनने से फूट से काफीन वाले फूट सारे है केक पेस्ट्रीज है ना पीज मतर है और सब कुछ लोगो फूल को भी अगरा से भी तखलीफ हो सकती है चॉकलेट्स खाते है कई लोग तूमच चॉकलेट्स उनको भी हो सकता है पीस अधर गयान होने से भी माइक्रिन हो सकता है गाता है गजर गया हो सकती है गया है गया कस चारीट के चंतर यार्ट के system normal है आप खुली हवा मेरे रहते हैं मारेक अच्छा हेल्दी लिफस्टाल is the best method to get rid of it मैं खुली है बहते हैं अच्छ्मा पहनते हैं स्पैज्एर कभक ट Size M है टी नियुरियर के ओपने रह ना कि इती है रहे हो टो है light avoid too much of sounds, ventilation, daily sonically ventilation, अच्छा, और अगर prevention के लिए कुछ ऐसे, जैसे अगर आपकी anxiety nature है, आप sensitive है, emotional है, तो low dose, हम लोग beta blocker use करते हैं, अच्छा, और कुछ ऐसी medicines है, जो कुछ, विच आपल तो relax your brain, brain, brain vessels, तो हम देते हैं, कुछ ऐसी medicines है, कुछ से तो कुछ medicines है, जो pain को relieve करती है, जो सुमा-Tripton है, Triptans नाम की medicines होती है, पर overdose उनकी भी लेनी चाहिए है, अच्छा माइगरेन को ठीक करने के लिए, दवाया लेना, दवाया है, दवाया है, तो होती है, बदब दवाया तो लेनी होती है, अच्छा मेनी के तीन महीन का कोर्स होता है, बद, if you do not change your lifestyle, आप जिनने का धंग नहीं बदलते है, तो आपका अपका ओधरन ठीक नहीं होता है, मैं हमशा हमेशा है, अपने जो पेशेंट्स होते हैं, वह आपने माइंड को मैंच करो, बीश्र्स फ्री, मैंनेज यार तमी, गट हेल्थ, पेट ठीक रहे, खाना पिना, गैस ना बने, असीड ना बने, ताइम पर उसको ताइम पर खाना करो, और तीसरा, अवाइड सेटन फूड्स, मैं तरफ सेटन फूड्स अवाइड करो, चौथा, हैव गूड स्लीप, पॉपल टाइम, तो ये इसको माइड नहीं है, टेंदेंसी पेरेंट को थी, तो बच्चों को नहीं होगा, अगर आपको है, तो आपका जल्दी ठीक हो जाएगा, और अगर आप प्रोन है, होने के, सब्सक्राण से भी प्रोन है, जह फैमिली के वज़े से या दरवाइस, तो भी आप इसको मैनेज करेंगे, सब्सक्राण से, राइट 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 गाओड बिफोर य गो तो बेड, अपना सबकॉंशे मैंड को लाइट बनाओ, हल्का बनाओ, मैंड की थार्ट स्पीड कम करो, और रू प्राक्टिस मैंडेशन अरली मौनिंग, प्लैन यर दे, प्लैन यर प्रियर्टी प्रियिस, तुमच ओफ रश्टी तुछ अंचल को प्रेशरियन यही जा जा हिक वह प्रफिक्शब को लग तो यह उत्ट करतें तो यह जब तो मजग मैमट रिखें, एप लेडर होCommौन उजह को इस आउन टुमूलने यह posição एषट गो झालक सकते हैं पैट्कैट्स एपना मैंड इस लिए में उदाखी में था करते हैं इस प्रैक्समे चाहिए यह फिर मिरेपस्त पर मैगरेन पेशिंस साथ मिं देग만 थाट है और शिंप्तिमनेट्प्ट्स तर्व मार्य अगर रुछ करते हैं और सिंप्रमाटी टीमें समय तौ कि लाइस्टाइल को ठीक करेंगे तो अब करेंगे कभी दर्द की तबाइले लिजिए कुछ ऐसी मेडिसें से बीट-ब्लॉकर्स ले सकते हैं फॉर लॉक्त आपके अपकी अन्जाइटी एजेंट्स होते हैं कि आपके अन्जाइटी कम करें चिंता कम करें जी लेकिन के इसत इसे हम मुक्तिलाफ कर सकते तो आजके लिए इतना ही आपको बहुत बर्श्क्रिया थैनकिए तो सुना दोस्तों आपने की he नाइग्रेन की समस्या क्या होती है, कब होती है और कैसे हम इससे रिलिफ पास सकते हैं, अगर हम अपने लाइपस्टाइल को सुधारते हैं, अपने फूद हाबिट्स को बदलते हैं, और साथ ही साथ, जब बहुत सारी ऐसी बाते हो जाएं, जिसको सोच सोच के हम अंदर घु हो जाएगा, इन ही बातों के साथ यहीं पीजासत दीजिए, नमस्कार और शांती. मुझे मेरी आपात नहीं, ये है गृपा मेरे बाबा की, मुझे में कोई ऐसी बात नहीं. जा तू भी वही, जा जा जिस दर पर सब की बिगड़ी बनती है. देख तेरी तकदीर बनाना, उनके लिए बड़ी बात नहीं. जब मौझ पे आई वो लहरे, कतरे को समंदर की, कर डाला. कतरे को समंदर कर डाला. जब मौझ पे आई वो लहरे, कतरे को समंदर कर डाला. ये उनकी रीत पुरानी है, खाली देखा उसे भर डाला. काली देखा उसे भर डाला. ये चमक ये दमक फुलवन मा महक, सब कुछ सरकार तुम्हें से है. इतला के पवन, चुमे सया के चरण, बगियन मा बहार तुम्हें से है. बगियन मा बहार तुम्हें से है. मेरे सुख दुख की रखते हो खबर, मेरे सर पर साया तुम्हारा है. मेरे सुख दुख की रखते हो खबर, मेरे सर पर साया तुम्हारा है. मेरी नईया के खेवन हार तुम्ही, मेरा बेडा पार तुम्हें से है. सब कुछ सरकार तुम्हें से है. मैं तो भूल गई कुछ भी कहना, तोरी प्रीत में रोवत है नैना. मैं तो भूल गई कुछ भी कहना, तोरी प्रीत में रोवत है नैना. रग रग में बसी है प्रीत तोरी, अखियन में कुमार तुम्ही से है. सब कुछ सरकार तुम्हें से है. मेरा दिल लेलो, मेरे जा लेलो, मेरा तन लेलो, मेरा मन लेलो, मेरा दिल लेलो, मेरे जा लेलो, मेरा तन लेलो, मेरा मन लेलो. मेरे इश्ग को मिसबत है तुम्हें से, जीवन श्रुम्हार तुम्हें से है. सब कुछ सरकार तुम्हें से है. मैं तो भूल गई सब सुख चैना, मोरे जब से लड़े तुम संगनेना, मैं तो भूल गई सब सुख चैना, मोरे जब से लड़े तुम संगनेना, मेरी नस नस में है प्रीत तोरी, मेरी नस नस में है प्रीत तोरी, मेरा सब आधार तुम्हें से है. सब कुछ सरकार तुम्हें से है. मेरा कोई नहीं है दुनिया में, मेरा तौल करार तुम्हें से है. मेरा कोई नहीं है दुनिया में, मेरा तौल करार तुम्हें से है. मैं कहां जाकर सौदा बेचूं, मैं कहां जाकर सौदा बेचूं, मेरा सब व्यापार तुम्हें से है सब तुछ सरकार तुम्हें से है सत्गुरु मैं तेरी पतंग बाबा मैं तेरी पतंग हवा विच उड़ दी जावांगी साइया डोर हत्थो छट्डिना मैं कट्टी जावांगी सत्गुरु मैं तेरी पतंग बाबा मैं तेरी पतंग बड़ मुश्किल देनाल मिलया मैनू तेरा दवार आए साइया तेरा दवार आए मैनू इकको तेरा आसरा नल तेरा सहार आए घुन तेरे ही भरोसे साइया तेरे ही भरोसे हवा विच उड़ दी जावांगी साइया दोर हत्थो छट्टी ना मैं कट्टी जावांगी सत्गुरु मैं तेरी पतंग बाबा मैं तेरी पतंग मैं न चरणा कमला न आलो मैंनू दूर हटाएना साइया दूर हटाएना अन चरणा कमला न आलो मैंनू दूर हटाएना साइया दूर हटाएना इस चूटे जगते अंदर मेरा पेचा लाएना साइया पेचा लाएना जे कट गई ता सदगुरु फिर मैं लुटती जावांगी साईयां दोर हत्थो छट दिना मैं कटती जावांगी सदगुरु मैं तेरी बतंग बाबा मैं तेरी बतंग अज मलिया बुहावा के मैं तेरे दवार दास आयाँ तेरे दवार दा हत रख दे इक वारी तू मेरे सिरते प्यार दास आयाँ भिर जनम मरन दे गेडे तू मैं बच दी जावांगी हवा विच उडदी जावांगी साईयां दोर हत्थो छट दिना मैं कटती जावांगी सत गुरु मैं तेरी पतंग हवा विच उडदी जावांगी साईयां दोर हत्थो छट दिना मैं कटती जावांगी सत गुरु मैं तेरी पतंग हवा विच उडदी जावांगी साईयां दोर हत्थो छट दिना मैं कटती जावांगी सत गुरु मैं तेरी पतंग बाबा मैं तेरी पतंग सत गुरु मैं तेरी पतंग बाबा मैं तेरी पतंग सारी दुनिया जोंदे जिसको वो खुदा वो खुदा मुझे मिल गया सारी दुनिया जोंदे जिसको वो खुदा वो खुदा मुझे मिल गया खुद आकर वारिस बनाकर मेरा बाबा बंगला सारी दुनिया जोंदे जिसको वो खुदा वो खुदा मुझे मिल गया सारी दुनिया जोंदे जिसको वो खुदा वो खुदा मुझे मिल गया मैं खुदा का लाट लवन कर घम से द्यारा हो गया एक पल में पल बाबा का और बाबा बीरा हो गया नैनों से उसकी नैन मिल आकर नैनों में में हो गया नैनों में अपने उसे समा कर प्रीम श्रू बरस गया नैनों से दिल में बसा कर दिल आशिक हो गया सारी दुनिया जोड़े जिसको वो खुदा वो खुदा मुझे मिल गया सारी दुनिया धोड़े जिसको वो खुदा वो खुदा मुझे मिल गया सारी दुनिया जोड़े जिसको वो खुदा करके जीवन मीठा हो गया मीठी मसकान को दिख करके लाखों दुख मैं भूल गया मीठे से आचल में जाकर सकता खजाना पा गया सारी दुनिया धोड़े जिसको वो खुदा वो खुदा मुझे मिल गया सारी दुनिया धोड़े जिसको वो खुदा वो खुदा मुझे मिल गया मैं खुदा का लाग लबन कर घम से द्यारा हो गया एक पल में पैर बाबा का और बाबा पेरा हो गया हाथा में उसका हाथ पाकर परम सहारा मिल गया मोहवाया के रंग बोला कर बाबा के रंग में रंग गया दिल अपना उसके नाम कर दिल अपना उसके नाम कर के मदूर में मैं बढ़ गया सारी दुनिया धोने जिसको वो खुदा वो खुदा मुझे मिल गया सारी दुनिया धोने जिसको वो खुदा वो खुदा मुझे मिल गया वो खुदा मुझे मिल गया वो खुदा वो खुदा वो खुदा आम नमा शिवाया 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 उता, शिवाया छौन शिवाया कर दो जै जैस शिवाया शिवाया जै जै शीव संहो जय जय शिव शंभो महादेव शंभो हर हर महादेव शंभो महादेव शंभो शिव शिव महादेव शंभो महादेव शंभो हर हर महादेव शंभो महादेव शंभो जय जय शिव शंभो जय जय शिव शंभो जय जय शिव शंभो महादेव शंभो महादेव शंभो हर हर महादेव शंभो महादेव शंभो शिव शिव महादेव शंभो महादेव शंभो जय जय शिव शंभो जय जय शिव शंभो जय जय शिव शंभो जय जय शिव शंभो जय शंभो जय शंभो समस्भा जय शंभो जय शंभो महादेव शंभो महाद में शंभो जिव शंभो कर दो क्या लेके आया बंदा क्या लेके जाएगा क्या लेके जाएगा दो दिन की जिन्दगी है दो दिन का मेला क्या लेके आया बंदा क्या लेके जाएगा दो दिन की जिन्दगी है दो दिन का मेला दो दिन की जिन्दगी है दो दिन का मेला इस जगत सराए में मुसाफिर रहना दो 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 क्यों विर्था करे गुमान मुरख इस धन और जो बन का बंद मुठिया या जग में खाली हाथ जाएगा दो दिन की जिन्दगी है दो दिन का मेला क्या लेके आया बंदा क्या लेके जाएगा क्या लेके जाएगा दो दिन की जिन्दगी है दो दिन का मेला दो दिन की जिन्दगी है दो दिन का मेला वो कहां गए बलवान तीन बर धर तीप तो लणिया जार येडी पड़ती धाक नहीं कोई सामें बोलणिया निर्भे दो लणिया वे तो गयार यकेला दो दिन की जिन्दगी है दो दिन का मेला क्या लेके या या बंदा क्या लेके जाएगा क्या लेके जाएगा दो दिन की जिन्दगी है दो दिन का मेला दो दिन की जिन्दगी है दो दिन का मेला नहीं छोड सका कोई माया गिनी गिनाईने गड की लारी नीव छोड ग्या चिनी चिनाईने चिनी रे चिनाई रह गए गया है अकेला दो दिन की जिन्दगी है दो दिन का मेला क्या लेके आया बंदा क्या लेके जाएगा क्या लेके जाएगा दो दिन की जिन्दगी है दो दिन का मेला दो दिन की जिन्दगी है दो दिन का मेला इस काया का है भाग भाग बिन पाया ने दो दिन्दगी है दो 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 मेला इस काया काहे भाग भाग बिन पाया नहीं जाता सर्मा बिना नसीब तोड़ फल खाया नहीं जाता सर्मा बिना नसीब तोड़ फल खाया नहीं जाता भवसागर से तरले बंदे हरी गुण गाईले दो दिन की जिन्दगी है दो दिन का मेला क्या लेके आया बंदा क्या लेके जाएगा दो दिन की जिन्दगी है दो दिन का मेला दो दिन की जिन्दगी है दो दिन का मेला दो दिन की जिन्दगी है दो दिन का मेला जिन्दगी की राह में कहीं खो गया है इंसान मन्जल मिल जाएगी जरा खुद को तो पहचान हौसलों को कर बुलन पूरे होंगे अर्मान उचे हो विचार, मुश्किलों में हो मुस्कान राज योग के राज को जान, जिन्दगी बने आसान जिन्दगी बने आसान, जिन्दगी बने आसान नमश्कार, ओम शान्ति, आपका हमारे इश्यो जिन्दगी बने आसान में स्वागत है दोस्तों बहुत सारी ऐसी situations हमारी life में आती हैं जिसमें हम समझ नहीं पाते हमें आगे क्या step लेना है एक ये question आजाता है दिमाग में what next हमारा जो mental ability है सोचने की वो आगे काम ही नहीं कर पाती हम चाहे जितना भी positivity या कुछ भी हम सोच लें हम आगे सोच नहीं बाते कुछ ऐसी situations हमारी life में आ जाती तो आईए इन्ही situations पे चच्छा करते हैं हमारे साथ हैं Dr. Avdeesh Sharma जी जो की 35 years से psychiatry practice कर रहे हैं इनों ने एक spirituality और mental health के combination से बहुत लोगों को heal किया है So sir, very very warm welcome to this show Thank you very much I think हमारी ये जो situations हैं जिन में हम बहुत जादा परिशान हो जाते हैं या हम बहुत जादा upset हो जाते हैं उनी में से एक किसी situation को आज हम देखते हैं कि हम कैसे handle कर सकते हैं Let's have a glimpse of it through this video clip आज जब जीवन शेली महंगी होती जा रही है इसके साथ ही रोज मर्रा के लिए आम expenditure, खर्चे भी आपकी कमाई से चल रहा हो और तब आपको job loss से गुजरना पड़ जाए तो सच में ये एक चिंता का विशे बन जाता है जी हाँ दोस्तों Job loss एक बहुत ही व्यापक समस्या है जिसके कारण चाहे जो भी हो परंतु बहुत संख्या में लोग अकसर महत्वपूर्ण मोड पर अपनी नौकरी गवाँ बैखते हैं सब के लिए पहली प्रात्मिक्ता job security बन गई है लेकिन जब और कोई source नहीं बचा है नौकरी चली गई है कमाई का जरिया नहीं रहा है तो ऐसे हालात में positive attitude रखना मुश्किल ही नहीं बलकि ना मुनकिम से हो जाता है जैसे कि हमने अभी situation में देखा कि कुछ ये जो जॉब की चीज़ है I think आज की date में सभी लोग mostly people are working and जब ये लोग office जाते हैं हम कभी नहीं सोचते we never anticipate कि आज मैं job के बिना घर आऊँगा we always go and you know we have a plan कि अच्छा आज what next after work आज हम यहां जाएंगे आज मैं बच्चों को लेके कहीं चला जाऊँगा आज मैं फ्रेंस के साथ कहीं जाऊँगा लेकिन हम कभी यह anticipate नहीं करते कि आज जब मैं वापस आऊँगा I will be jobless right so ऐसी जो एक situation है जिसके अंदर एकदम से sudden event कि हमें कुछ समझ नहीं आता आगे life एकदम ब्लांक लगने लग जाती है उस time पे और हम सोचते हैं कि अच्छा अगर यह जौब चलेगी तो अब तो मेरा करियरी खतम हो गया है और एक black spot लग गया है life को so इस situation में आप क्या advice करते हैं हमारे दर्शकों के लिए कि अगर एक sudden ऐसा event हमारी life में आकर हो जाए तो हमें ऐसे क्या behavior रखना चाहिए या thinking हमें कैसी रखनी चाहिए to handle this kind of a situation जो आपनी situation कहीं कि sudden loss हाँ जी आम तोर पे sudden loss होते नहीं है build up होते है कही न कहीं कुछ ठीक नहीं चल रहा आप खुछ नहीं है और अगनाईजेशन आप से खुछ नहीं है उसके आपको कहीं अगई संकेत मिलते रहते हैं हमें उनको या तो पढ़ने का तरीका नहीं आता यह हम उने नजल अंदाज कर दे रहते हैं उनको बैक बर्नर पे डाल देते हैं जब चीजें एकठी होती रहती है तो उसके बाद एक दिन किसी दिन जो वस्थिती आती है जब पानी सर से उपन निकल जाता है और शायद और्गनाजेशन आपको कहते है कि हमारे को आपकी जूरत नहीं है कई बार कुछ और्गनाजेशन है जो क्रैसिस से गुजर रही होती है और जो वो क्रैसिस से गुजर रही होती है तो जिसको cost cutting कहते हैं, जिसके कारेंट से उनको लगता है कि हमें इतने लोगों की जरूरत नहीं है, काम कम हो गया है, यह हमें और efficiently अपने आपको चलाने की जरूरत है, तो कुछ लोगों को यह कह दिया जाता है, लेकिन अगर हम इसी को एक और parallel event में देखें, जैसा आपने कह आज शाम को जोब नहीं है, जो जोब तो अपने आपको यह सोचके कि मैं कुछ और करना चाहता हूं, जब आगर उसके बाद शाम को जोब नहीं है, लेकिन क्योंकि यह event उसकी मर्जी से हुआ, यह planned event था, इसलिए उसको लगता है कि हाँ यह अच्छा है, और अगर unplanned हुआ किसी और की मर्जी से हुआ, तो लगता है कि यह गलात है, यहाँ पे भी interpretation में फरका जाता है, यह फरक जरूर है कि कई बार जब हम resign करते हैं, तो हम खुश नहीं होते, इसलिए resign करते हैं, यह हमारे मन में कोई और चीज होती है, जिसे हम pursue करना चाहते हैं, और उसके लिए plan क का I think game है कि जब मैंने resign दिया तो मैंने planning करी हुई है, एक backup plan है कि maybe I have another job in hand or you know I will do pursue something else, post this, यह फिर जब हम unplanned की बात करें तो मेरे पार शायर कुछ आगे सोचने के लिए हम blank हो जाते हैं क्योंकि वह मारी मर्जी से I think event नहीं हुआ, मर्जी से नहीं हुआ, लेकिन चोभी स्थ अब उस्थिती में हम चल नहीं सकेंगे, बल्कुल, हाँ जी, अगर मैंने resign भी किया, तो भी मैंने चल सकूंगा क्योंकि मुझे वह जगा पसंद नहीं है, या वो काम मुझे पसंद नहीं है, मैं कुछ और करना चाहता हुआ, और अगर उन्होंने मुझे resign करने को कहा, तब अब ही मैं उस्थिती मेंने नहीं चल सकता हुआ क्योंकि अब मैं उन्हें पसंद नहीं है, या वो मुझे अफोर्ड नहीं कर सकते, तो there is a mismatch, अब इस mismatch को हम यह ते इंटर्पेट करते हैं, कि यह मेरी जिंदगी की सबसे बड़ी जरूरत थी, और यहां पी जरूरत सिर् मैं is not good enough, तो यह जो सौमान में कमी आ जाती है, वो कई बार लोगों को जाधा तंग करते हैं, प्लस हम में से हर कोई एक रूटीन के बंधक बन जाते हैं, सुभे से आपने सब कुछ पैक किया, आज के आठ खंटे आपके यह प्लान है, आपके यह करेंगे, जो पे मिलेगी और अनफॉचनेटली आज के समय में जुड़ी हुई चीजे हैं, कि जैसे ही लोगों को जॉब मिलती है, तो वो आने वाली पूरी जिंदगी को प्लान कर लेते हैं, लोन ले लेते हैं, एमाई शुरू हो जाती है, घर, बचो को कहां पढ़ाएंगे, तो यह एक तरह से उन वो हमें जरूर दंग करेंगे, इसके बाद भी एक नेगोसेशन हो सकती है, नेगोसेशन चाहें, इमीजेटली ना हो, लेकि नेगोसेशन हो सकती है, कि आप चाहते हैं कि मैं यह काम ना करूँ आपके साथ, क्योंकि मैं गुड़ अनाफ नहीं हूँ, तो ओवेसली औरगना करेंगे, कि साब आप जाये, जो मर्जी कीजेए, हमें उससे कोई फरक नहीं है, लेकिन अगर उनको लगता है कि उनकी वज़े से ऐसा हुआ, और आप अच्छे एंप्लॉई हैं, तो वो कई बार फसिलिटेट करते हैं, दूसरी औरगनाजेशन में आपका जाना, कई बार दूसरे लोगों से बात भी करते हैं कि वेरी गुड इंप्लॉई, लेकिन किसी कारणों से हमें उसको हम रख नहीं पा रहे हैं, तो क्या आप चाहेंगे कि आप उनकी मदद लें, कई बार I have also seen कि ये जो पीरिट हैं दो तीन महीने के, और ये डिपेंड करते हैं कि हमारी उ में लिपेंड कर रहे हैं, लेकिन कुछ माइन नहीं चाहते हैं, बस हम सोच खुछ और रहे हैं और आगे चल कुछ और रहा हैं ऑर लोग आए बात कर रहे हैं, लेकिन ये इन अन्वाल। mentally with your you know heart in that job so i think that is also one of the so this is an opportunity that this thing doesn't work with you for many years right if it works then slowly your efficiency will decrease or it will start to be irritable or you will always say that i give money for this job and that's why i'm going a time for reflection stepping back stepping back here is forced stepping back when we want to step back then we can do it myself if i don't believe in this job i don't believe in this job this is a job but you leave it alone absolutely yes yes that's true it's true it's true it's true so what will happen in that state or if you get very sick then you won't do it so what will happen in that state or your family what will happen in that state so we don't have to face that and that's why if there is a job loss then we don't have to face that because it is too traumatic right so if stepping back we can see that there are more because one thing is for sure because one thing is for sure but the experience now is that if you do a good job so that people can understand how to deal with support so if we don't talk or open up we don't have to take anything because it is just a situation that we need to communicate too in life so people don't care about yourself acceptance is a very big thing yeah because you keep feeling that it wasn't my fault it wasn't my fault and although some people know who's going to work that was their fault otherwise otherwise 10 months you only have to leave the job anyway if you didn't have to be wrong if you didn't have to be wrong then you can also give a feedback that you can give a feedback right that you can change yourself maybe you are very irritable maybe you have taken for granted in your job that it is my fault so you start becoming very easy about things you don't increase your skills because you feel like that I am so many years then there will not be anything so this is the opportunity to take feedback from yourself to yourself what are the things and the time changes when you start your job then you will need something else and your skills will be something else if your job is lost 10 years then you will need something else for them you can find a new IAM and I have seen a lot of people who come to counseling and their first reaction is trauma second reaction reflection if they go to that third is that they talk to them with family or friends and then they start looking for alternatives and then they are starting to match that in those alternatives and what they want to do and where is the best fit and then they want to pursue that then it becomes like a second innings then it becomes like a second innings because they find that they become saturated and bored those people who are broken and don't think about what to do versus those people who understand opportunities first is to understand that there are something that there are something else that there are also it has also that you have not seen that in that time perhaps they will see six months later दूसरा, यह एक बहुत बड़े ड्रामा का हिस्सा है, हमारी जिंदगी जो है, वो एक तरह से उसमें हमारी कुछ फ्रीविल तो है, लेकिन साथ ही साथ हम दूसरे लोगों से, वर्ल्ड से, एकोनॉमिक से, जो उस समय में महौल चल रहा है, उस से जुड़े हुए हैं, और उस में मेरी पहचान क्या है, और वो पहचान भी समय के साथ साथ बदलनी है, जैसे कि एक पिक्चर के अंदर, एक व्यक्ति का रोल शुरू में अलग होगा, फिर राज़े के बाद में कुछ और हो जाता है, तो उसको एक ड्रामा का हिस्सा अगर हम समझ सके, क्या आपका पर्पस नहीं हो सकता, वो सिरफ पर्सनल पर्पस हो सकता, तो वो एक प्रोसेस है जो कि स्पुरिचालिटी अगें हमें सिखाती है, साथी साथ कुछ सौफटर स्किल्स, जैसे कम्यूनिकेशन का आपने कहा, उसी के साथ साथ जो और स्किल्स हैं मेरी, जो कि आम तोर पे कई छीज बदलती है, लॉस होता है, उस समय हमें सोचना जो है, जो हमें जबरी हो ज़री बहुत ज़री हो चाता है, और सोचने के साथ साथ पिर हम अपने आपको चेंज भी कर सकते हैं, तो in a way, this is the technique called check and change, check and change, so you keep checking के मेरे में क्या क्या चीजे थी जो आजके सामें में एक दम values, जो की सीखनी शुरूर ही है, बच्पन से हो तो बहुत अच्छा है, and that is the value of contentment, that is the value of living within your means, कि आपको आज कोई मौका मिला, आपने किसी तरहें के future के लिए, किसी तरहें के परिवार की मदद के लिए, किसी तरहें से जिसमें कि आपको जब सकती है, कुछ चीजों को बचायके नहीं, conserving of your own energy, conserving of whatever resources you have, is a very important thing, कि जितना आता है उतना spend हो जाता है, जितना आतना spend हो जाता है, in terms of money also, in terms of energy also, हम जितनी energy accumulate करते हैं अपने अंदर, even if it is to spend our day उस energy को भी हम उतना exhaust कर देते हैं हम उसको conserve नहीं करेंगे हम in fact अपने साथ communication नहीं कर पाते हमारा एक बहुत favorite mode of communication हो रखा है phone तो आप कहीं भी जाएंगे चाहिए वो सड़क्रॉस कर रहे हैं मेट्रो में जा रहे हैं कहीं भी जा रहे हैं that phone I think takes away 80% of your energy and we have stopped communicating with ourselves and in fact मने चीज़ और देखी है जब अपनी फैमली के साथ भी बैठे हैं जाए आप बहुत करते हैं कि में पस फैमली टाइम नहीं है मैं पस फैमली टाइम नहीं हैं मैं पनी फैमली के साथ ताइमने पाते हैं I think WhatsApp या कोई नहीं कोई ऐसे जो टूल है हमारे कम्मुनिकेशन की in social media वो चलते हैं वहां पे जो information है information level तक अटग गया जब तक वो information में मुझे किस चीज की जरूरत है उसमें चेंज नहीं करेंगे तो अपने अपर अप्लाइ नहीं करेंगे तो विज्डम नहीं होगी हमारे पस कई तरह की बहुत अच्छी-च्छी quotations or informations कई जगाँ आठी जारी है लेकिन हम अप्लाइ जब करने पर आते हैं तो I think that communication, homework is missing a lot of information is coming in but that homework which is for ourself your own time I think that is missing in our life जो कि हमें एक्सेप्टेंस पलाता है उसी situation पर अगर हम आते हैं कई जब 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 लॉस होता है और आपका इमीजेटली कोई और प्लान नहीं बन पा रहा है कुछ समय है time lag उस time lag में आप बैठके जो जो जिन्दगी की चीज़ें जो चूटी होई थी कई बार लोगों की के लिए आपने कुछ शुबातें की लेगिन वो आगे नहीं बड़ी वो चूटा हुआ है कई बार उनके जो फाइनसें वो बिखरी होते हैं तो यह समय हो जाता है एक तरह से अगर हम उस चीज़ को समेट कर और फिर next step क्या है वहां पर तो चीज़ें बहुत जरूरी हो जाती हैं और उसके लिए अगर हमेशा एक प्लान बना के यह चले कि अगर मुझे कल जॉब को छोड़ना पड़े या चुट गई तो क्या मैं एगले तीन से चे महीने बेसिक जो रिक्वार्मेंट है उनको पूरा कर सकता हूं तो अभी जो हम यूथ की जो मैं सिच्वेशन देखती हूं आज की ताइम में अगर हमारी जॉब लगती है हम बहुत एक्साइटर हो जाते हैं अब सालरी आने वाली है और यूग अन वी सार्ट प्लानिंग चाहे हम अर्ण सिर्फ 5,000 करते हैं लेकिन प्लान हम 20,000 कर लेते हैं to spend that amount so I think ये जागरता या आप कह सकते हैं इनलाइटमेंट ना यूथ क्योंकि ये फंक्शनिंग हमारी शुरू से हूनी बहुत जरूरी है ताकि when in a later stage of life we have that conditioning we have to save so it's a very good point कि अगर हम conservative वाले thought process से चलें कि आज अगर मैं जॉब करने भी जा रहा हूं I have sufficient funds for my next three to six months it's a very good strategy also to manage our own financial status for the next few months as well अगर बच्पन में पहले एक कोई बोक्स वा करता है जिसमें कि आप एक कोई चाहे रोस बोगनी उसमें डाल देजे और वो धीरे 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 चाहे कुछ रुपे बने but that showed you the power of accumulating for necessities necessities, right जो आपने बात की कि ज्यादा प्लान करना शुरू करते थे और हमारे पास आता काम है उसका reason कई हद तक ये भी है कि दूसरे क्या कर रहे है कि उसने फोन कौन सा लिया अब कौन सी जगा पर आप शाम को खाना खाने जा रहे है उसमें कितना spend हुआ आपकी dress जो है वो designer है so वो जो चीजे है उसमें आपकी अपनी शम्ताएं क्या है उसको हम भूल जाते हैं लेकिन वो जो एक race चलनी शुरू हो जाती है showing to your peers and showing to other people वो जो है वो तंग करती है तो जब भी किसी तरह का loss होता है चाहे वो job का हो चाहे आपकी position का हो वो हमेशा तंग तभी करता है अगर आपके पास backups and buffers नहीं है अगर आप उसे just a job जिसमें कि आपको जब तक मज़ा आता है आप चले उससे आपकी कुछ जरूरत है पूरी होई और आपको identity मिली लेकिन वो आपकी सिर्फ only identity नहीं है अगर आपकी identity और तरीके से भी है कि आप अच्छा parent है आप एक अच्छे बेटे या बेटी है और उस वजह से आपको लोग पसंद करते हैं rather than कि आप इस company में so and so है तो फिर वो इतना ज्यादा बड़ा आपको लॉस नहीं महसूस होगा and that's why it is important कई पार ये भी होता है कि जब लोगों की जॉब एक्तम लॉस होती है they suddenly start feeling कि मुझे अगले चार दिन में कुछ मिल जाए ताकि रिप्लेस्मेंट हो जाए they don't see it as the reason कि क्यों ऐसा हुआ और क्या इसमें मुझे कुछ और नई सीख मिल सकती है जिसकी वज़े से मैं किसी नए माकाम पे पहुँच सकता हूँ या कोई और नई डारेक्शन जिन्दगी के ले सकता हूँ या अपनी जो और अंदर से जॉलंत जरूरतें थी माइंड की या सौल की वो पुरी कर सकता हूँ तो उसके लिए शुरू से ही क्योंकि अगर आप उस स्थिती में मेडिटेट करना शुरू करेंगे तो आप नहीं कर पाएंगे उस टाइम पे नहीं हो पाता क्योंकि इतना प्रेशर फिल होता है और बहुत सरी वो जो what next वाला question है it really troubles you because then you feel कि अच्छा अभी तो ये छोड़ देते हैं पहले job डूण लेते हैं अभी ये छोड़ देते हैं पहले job का कुछ आगे देख लेते हैं so I think एक ये हमारी जो identification है that we start identifying ourself with that job that our whole identity is with that job so I think एक एक बहुत troublesome factor है when we forget कि हमारे और भी कितने रोल्स हैं जो हम ने भाहर हैं लाइफ में and which define us लाइब हम जब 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 को और रोल्स में सुखी ना होने की वज़ए से रप्लेस करने की कोशिश करते ये भी एक पॉइंट है काई बार, especially for women अगर उनको लगता है कि घर में उनकी कोई इंटिटी नहीं है तो वो बहार इंटिटी अगर बनाने की कोशिश करते है और मैंने विमन की इसले बात की क्योंकि रिलेटिवली कंपेर तो में ये एक रीसें फिनोमना है हमारे समाज में जितनी उनको रही सही एक स्टैंडिग होनी जाहिए वो नहीं है तो वहां पे कई बार उनका जो भाहर कर रोल है वो इंपॉर्टण हो जाता है तो उस समय उनके लिए वो रोल जो है वो जादे इंपॉर्टं होता है than just the money कुछ देर के लिए घर से बाहर निकल कर और लोगों के लिए मिलना, वो उनके लिए इंपोर्टन हो राता है, then just the money, position becomes very important, ताकि वो ये दिखा सकें कि मैं सिर्फ एक घर की गरेनी या बहू या मा नहीं हूं, मेरे में और भी कुछ पतिवाय है, लेकिन अगर कोई व्यक्ति उ और उस शम्ता से काम कर रहा है, तो उसको और ना कोई चॉप कभी ना कभी जरूर मिल जाएगी, तो अच्छे लोगों के सब को जरूरत होती है, और अगर ऐसा कोई बात होती भी है, तो बहुत जल्द ही उनको कोई और पॉसिबिलिटी जरूर मिल जाएगी, कई भार घर मे बैठे बैठे भी पीपल के वर्क फॉम हो, तो आज के समय में उसा पॉसिबिलिटीज हैं, लेकिन अगर हम काम रहें, अपने आप पे इंटरूर्टेड रहें, अपने कमियों को सेट करके चेंज करने की कोशिश करें, और उसके लिए अध्यात्म प्रिंसिपल और मेडिट करें कि कहां हमने गलती करें या कहां हम बैठ कर सकते थे, यह हो सकते हमारी गलती नहीं भी थी, हम आगे बपरचुनिटीज को देख सकते हैं, लेकिन उसके ले हमें पहले अपने अंदर बहुत जादा स्ट्रेंथ लानी पड़ीजी तकि हम स्टेबिलिटी के साथ सोच तो हमारी काफी एफेक्ट होचा जाती है, विलक्र, थांक्यू सो मुच सार थी, लाएधा बहुत सारी हमें इसोर प्ड़ीजी थी, यह हमें हैं लाप करें गी तो लिव ए बेटर अंद एप्यर लाइए, तो हमें हमें हैं लाइवेड करें के। तो लेट के लिएं हमें हताश नहीं होना, हो सकता है कि life has different opportunity or a better opportunity for us ahead. So, अगर आपके पास ऐसी और भी कोई situations हैं, कुछ ऐसी चीजें हैं, जो आपको problem देती हैं life में या आप mentally नहीं समझ पाते कि क्या हमें आगे बोलना है, क्या करना है, आप प्लीज हमें लिखिये, हम अपना बैस देंगे कि हम आपकी help कर सके. Thank you so much. Om Shanti. तुम्हे सौप कर सब चिंता फिकर तुम्हे सौप कर सब चिंता फिकर देह दुमियां से हम हो गए बेखबर. किवाईया, मेरी नईया, तेरे हवाले, तेरे हवाले. चले हम उधर, चले तुम्हे घर, दुनियां से हम हो गए बेखबर. किवाईया, मेरी नईया, तेरे हवाले, तेरे हवाले. में सौप कर सब चिंता फिकर देह दुनियां से हम हो गए बेखबर. किवाईया, मेरी नईया, तेरे हम हो गए बेखबर. सोचने से भी पहले, बन जाते काम मेरे करने से पहले. सोचने से पहले, बन जाते काम मेरे करने से पहले. ऐ खुदा दोस्त तारिफ क्या मैं करूँ. ए खुदा दोस्त तारिफ क्या मैं करूँ. ये सब है तेरी खुबियों का सर. किवईया, मेरे नईया, तेरे हवाले, तेरे हवाले. चले हम उधर, ले चले तुम जिधर, देह दुनिया से हम हो गए, बेखबर. पलक से भी उपर तेरी है वो बस्ति, ए शान आदम वो उची है हस्ति. पलक से भी उपर तेरी है वो बस्ति, ए शान आदम वो उची है हस्ति. ए शान आदम वो उची है हस्ति. तेरी नजरे हिनायत है मुझ पे करम, तेरी नजरे हिनायत है मुझ पे करम. तुने अपना बनाया किया रुक किधर. कि वैया मेरी नजरे तेरे हवाले, तेरे हवाले. तुम्हे सौप कर, सब चिंता फिकर, देह दुनिया से हम हो गए है बेखबर, हो गए है बेखबर, हो गए है बेखबर. कि वैया मेरी नजरे बेखबर, हो गए है बेखबर. कि मुझे को नजर आ, तु ही मुझे को नजर आए, है मन में यही भगवन, प्यारी सी आशाए. कि मुझे को नजर आए, है मन में यही भगवन, प्यारी सी आशाए. कि मुझे को नजर आए. कि मुझे को नजर आए. कि मुझे को नजर आए, तु सबसे मुल्लवान है. नहीं चाहे, खुशिया जन्नत की. खुशियों का तु ही जहान है, तुझे पाकर पूरे हुई, मेरी सारी इच्छाए. है मन में यही भगवन, प्यारी सी आशाए. मैं तुझे को नजर आए, तु ही मुझे को नजर आए. है मन में यही भगवन, प्यारी सी आशाए. मैं तुझे को नजर आए. मैं तुझे को नजर आए. मैं तुझे का प्रभु दिल ने किया हैसास है. तु बल तु ही निश्चै मेरा, तु ही तो विश्वास है. देती जो मुझे ताकत है तेरी शिक्षाए. है मन में यही भगवन, प्यारी सी आशाए. मैं तुझे को नजर आए. है मन में यही भगवन, प्यारी सी आशाए. मैं तुझे को नजर आए. कि तना गहरा सेह है दिल तेरी मही मालिकरता है. इतना गहरा सेह है दिल तेरी महिमा लिकता है नेरों में बसे हो तुम ऐसे नहीं तेरे सिवा कोई दिखता है तु क्यान सूर मुझ पर तावन किरने बरसाए है मन में यही भगवन प्यारी सी आशाए मैं तु ही मुझ को नजर्ड़ तु ही मुझ को नजर्ड़ है अजन में यही भगवन प्यारी सी आशाएं प्यारी सी आशाएं प्यारी सी आशाएं एक तुम ही हो जो मुझे से नहोते खसा एक तुम ही हो जो मुझे से नहोते खसा